नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आज आप लोगों की maths की क्लास है और maths में दोस्तों नया चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है, simple interest यानी साधारण ब्याज। और साधारण ब्याज का दोस्तों ये क्लास वन है, ठीक है। हाँ, पहला क्लास है, इसमें हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट बताएंगे, साधारण ब्याज होता क्या है, साधारण ब्याज निकालते कैसे हैं, साधारण ब्याज के लिए फॉर्मूला कौन सा यूज करते हैं और बिना फॉर्मूले के भी आप साधारण ब्याज के प्रश्नों को कैसे सॉल्व करेंगे। तो सब कुछ बातें होंगी इसमें और सारे इंपॉर्टेंट हम लोग क्वेश्चन भी देखेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करते हैं। तो आप सभी स्टूडेंट पहले तो हेडिंग डाल लीजिएगा आप लोग, क्या, simple interest यानी कि साधारण ब्याज। ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट नोट करेंगे, simple interest यानी कि साधारण ब्याज। साधारण ब्याज क्या होता है, देखिएगा साधारण ब्याज क्या होता है। पहले देखिए साधारण ब्याज के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए पहले आपको समझना पड़ेगा साधारण ब्याज में कौन-कौन से टर्म यूज होते हैं, कौन-कौन से शब्द यूज होते हैं और उनका मतलब क्या होता है, ठीक है। चलिए थोड़ा सा पहले आप लोग लिखेंगे। देखिए साधारण ब्याज मतलब simple interest, जिसे दोस्तों हम लोग एसआई बोलते हैं। शॉर्ट में अगर हमें बोलना हो तो एसआई, कहने का मतलब है सिंपल का एस और इंटरेस्ट का आई मिलके क्या होगा, एस आई, मतलब इसे हम कह सकते हैं simple interest. क्या बोलेंगे, simple interest, simple interest. हाँ, नोट आप सभी स्टूडेंट कर लेंगे, simple interest इसका मतलब होगा साधारण ब्याज, ठीक है। क्या होगा, साधारण, साधारण ब्याज, ठीक है। हाँ, ये आप सभी स्टूडेंट नोट करेंगे, साधारण ब्याज, ठीक है। उसके बाद से इसमें एक यूज होता है शब्द प्रिंसिपल। देखिएगा एक शब्द इसमें यूज होता है प्रिंसिपल। प्रिंसिपल को पी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, प्रिंसिपल को पी से, तो P R I N C P L E, ठीक है, हाँ sorry P A L, principal. ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, प्रिंसिपल। प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है, प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है, मूलधन। प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है, मूलधन, मूलधन। प्रिंसिपल का मतलब होता है मूलधन, ठीक है। उसके बाद से इसमें एक और टर्म यूज होता है, एक और शब्द यूज होता है रेट, जिसको आर से प्रदर्शित करते हैं, तो R A T E, rate. Rate का मतलब होता है दर, रेट का मतलब होता है दर। ये आप लोगों को अभी नोट करना है, ये सारी चीजें नोट करिएगा तभी समझ में आएगा। मूलधन क्या होता है, साधारण ब्याज क्या होता है, दर क्या होता है, अभी सब कुछ बताएंगे। पहले ये सब आप लोग नोट करिएगा। अगर हमें simple interest साधारण ब्याज लिखना हो तो हम डायरेक्ट ये simple interest इतना बड़ा नहीं लिखेंगे, हम लिखेंगे एसआई। प्रिंसिपल लिखना हो, मूलधन लिखना हो तो हम पी से प्रदर्शित कर देंगे, ठीक है। रेट लिखना हो, दर लिखना हो तो आर से प्रदर्शित करेंगे, ठीक है, आर से प्रदर्शित करेंगे। ये आप लोग सीखिए, ठीक है। उसके बाद से होता है दोस्तों एक और इसमें टाइम। टाइम को दोस्तों टी से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, T I M E, time. Time का मतलब होता है समय, अगर कहीं पे समय दिया हो दो साल, चार साल, पांच साल, छह महीने, तो उसको हम टी से प्रदर्शित करेंगे, ठीक है। उसे हम किससे प्रदर्शित करेंगे? टी से प्रदर्शित करेंगे, ठीक है। ठीक है, चलिए आगे देखिएगा। उसके बाद से एक और इसमें शब्द यूज होता है अमाउंट, जिसको ए से प्रदर्शित करते हैं। देखिएगा M O U N T, amount. Amount का मतलब क्या होता है? अमाउंट का मतलब होता है मिश्र धन। क्या होता है? अमाउंट का मतलब होता है मिश्र धन। क्या होता है? मिश्र धन। ध्यान दीजिएगा, अमाउंट का मतलब होता है मिश्र धन। मिश्र धन क्या होता है अभी हम आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। हाँ, पहले आप लोग क्या करिए, ये जो शब्द लिखे हैं ये आप लोग लिखिएगा। हाँ, नोट्स आप लोग बनाए होंगे उम्मीद करते हैं सभी, आप सभी स्टूडेंट के पास कॉपी अपनी होंगी, मैथ्स की होंगी एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से। तो उसमें देखिएगा simple interest हेडिंग डाल के लिखिएगा, simple interest मतलब साधारण ब्याज, प्रिंसिपल को पी से प्रदर्शित करते हैं मतलब होता है मूलधन, रेट को आर से प्रदर्शित करते हैं इसका मतलब होता है दर, टाइम को टी से प्रदर्शित करते हैं इसका मतलब समय, और अमाउंट को दोस्तों ए से प्रदर्शित करते हैं इसका मतलब होता है मिश्रधन, ठीक है। हाँ, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट इसको नोट कर लिए होंगे ये सारी चीजें, ठीक है। हाँ, देखिए मिश्र धन क्या होता है? मिश्र धन दोस्तों, हाँ, जो अमाउंट होता है वो साधारण ब्याज और मूलधन को जोड़ दिया जाता है तो हो जाता है मिश्र धन। तो यहां पे लिखिएगा आप सभी स्टूडेंट, जो अमाउंट होता है, जो अमाउंट होता है मतलब मिश्र धन होता है, वो simple interest और प्रिंसिपल को ऐड करके होता है। क्या? Simple interest S I, S I plus क्या होता है? एस आई प्लस प्रिंसिपल, यानी कि मूलधन, यानी कि मिश्रधन आपको निकालना होगा। तो आप बोलेंगे, ध्यान दीजिएगा, अमाउंट यहां पे लिख देते हैं, हिंदी में भी, हिंदी में भी लिख देते हैं। हाँ, मिश्रधन क्या होता है, मिश्रधन में क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, साधारण ब्याज यहां पे लिख देते हैं, साधारण और ये ब्याज, साधारण ब्याज प्लस मूलधन, साधारण ब्याज प्लस मूलधन, यानी कि साधारण ब्याज यानी simple interest और प्रिंसिपल को ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, मिश्रधन हो जाएगा। ये आप सभी स्टूडेंट नोट कर लेंगे, ठीक है। हाँ, आप सभी स्टूडेंट इसे क्या करेंगे, नोट करेंगे, यानी कि अमाउंट जो होता है वो एसआई प्लस प्रिंसिपल होता है, ठीक है। हाँ, ये जो होगा मिश्रधन ये होगा, ठीक है, बहुत अच्छे। हाँ, मूलधन प्लस साधारण ब्याज, मूलधन प्लस साधारण ब्याज बराबर मिश्रधन, एकदम सही है। हाँ, देखिए क्वेश्चन के लिए तौर पे अगर हम माने, अगर प्रिंसिपल सौ रुपए है, ठीक है, हाँ प्रिंसिपल मान लीजिए सौ रुपए है, मूलधन सौ रुपए है और रेट ऑफ इंटरेस्ट दे दे, रेट ऑफ इंटरेस्ट देखिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट कुछ भी मान लीजिए दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, कुछ भी मान लीजिए। अगर rate of percent, rate of interest जो है आर यानी कि दर, दर बीस परसेंट है और समय दोस्तों अगर एक साल है, ठीक है, अगर समय एक साल है, ठीक है, तो जो इस पे एसआई होगा, जो साधारण ब्याज होगा, देखिएगा जो simple interest होगा, जो एसआई होगा, ध्यान दीजिएगा वो एसआई कितना होगा, अगर देखिए बीस परसेंट है एक साल के, तो मतलब एक ही बार करना है आपको सौ का बीस परसेंट, तो सौ का बीस परसेंट क्या होगा, सौ का बीस परसेंट क्या होगा? बीस रुपए। तो जो एसआई होगा वो होगा बीस रुपए। जो एसआई होगा वो क्या होगा? बीस रुपए। अब एसआई समझ में आ गया। अगर हम लोगों से पूछे अमाउंट क्या होगा, मिश्रधन क्या होगा, अमाउंट अगर पूछ ले मिश्रधन क्या होगा, मिश्रधन में क्या होता है? साधारण ब्याज यानी कि Simple Interest और प्रिंसिपल दोनों जुड़ते हैं। देखिएगा अमाउंट अगर पूछे तो 100 और 20 जुड़ेगा, यानी कि 100 प्लस 20 जुड़ जाएगा तो क्या होगा? 120 होगा, ठीक है। हाँ, अभी हम आप लोगों को फॉर्मूला भी बताएंगे, सब कुछ बताएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग जितना ये सब समझा रहे हैं अच्छे से समझ रहे होंगे। हम आप लोगों को बताते हैं साधारण ब्याज के लिए एक छोटा सा फॉर्मूला होता है। आप सभी स्टूडेंट नोट करेंगे साधारण ब्याज, ध्यान दीजिएगा, नोट करेंगे साधारण ब्याज। साधारण ब्याज के लिए एक फॉर्मूला होता है। साधारण ब्याज, साधारण ब्याज का फॉर्मूला होता है मूलधन गुने धन दर गुणे समय बटा सौ। क्या होता है? देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, मूलधन, हाँ मूलधन, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, हाँ मूलधन गुणे दर गुणे समय, समय और बटा का क्या होता है? सौ। ये किसके लिए फॉर्मूला होता है? आपको साधारण ब्याज निकालना हो तो आप क्या करेंगे, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। अभी हम आप लोगों को बताएंगे, फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग पहले क्या करिएगा, नोट जरूर करिएगा, ठीक है। तो साधारण ब्याज को अगर हम शॉर्ट में लिखे तो Simple Interest एसआई बराबर मूलधन का मतलब प्रिंसिपल गुने रेट ऑफ इंटरेस्ट की जगह पे आर और समय को टी से प्रदर्शित करेंगे टाइम बटा में सौ, यानी कि एसआई बराबर P into R into T upon hundred. या आप इसको बोल सकते हैं ऐसे ना लिख के, आप डायरेक्ट इसको कह सकते हैं एसआई बराबर P R T, P R T upon hundred, ठीक है। हाँ, P into R into T ऐसे ही है। हाँ, तो साधारण ब्याज बराबर क्या होता है? मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा का सौ, ठीक है। तो एसआई कभी भी निकालना हो तो आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर लेंगे, ठीक है। हाँ, एसआई कभी भी निकालना हो तो आप ये वाला फॉर्मूला क्या करेंगे, यूज करेंगे। इतना तो समझ गए हैं। अब देखिए, अभी हम आप लोगों को एक और तरीका बता रहे हैं। अगर इसमें कुछ भी पूछे, अगर आपसे प्रिंसिपल पूछ ले तो क्या बोलेंगे, प्रिंसिपल पूछ ले, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर पूछ ले, टी पूछ ले, आपको अलग अलग फॉर्मूला भी बना सकते हैं इससे, या आप चाहे तो इसी पे रख के कुछ भी निकाल सकते हैं। अगर इसमें आप लोगों से मान लीजिए प्रिंसिपल पूछ रहा है, पी पूछ रहा है, पी बराबर क्या होगा, तो ये सौ भाग में है, इधर आएगा गुना में हो जाएगा, यानी कि S I into hundred upon ये आर और टी क्या है, उधर गुने में है, नीचे आएंगे तो भाग में हो जाएंगे। तो प्रिंसिपल पूछेगा तो S I into hundred upon R T हो जाएगा। हाँ, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, प्रिंसिपल बराबर S I into hundred upon R T, ऐसे भी लिख सकते हैं आप लोग। हाँ देखिएगा, एस आई, देखिए प्रिंसिपल पूछे, देखिएगा इसे आप लोग नोट करिएगा, अगर प्रिंसिपल पूछे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, प्रिंसिपल पूछे तो S I into hundred upon R T, तो बराबर की इधर या उधर कैसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। हाँ, अगर आप लोगों से देखिए एक और बता रहे, ये तो हो गया principal. Rate of interest R पूछे, आर पूछे तो आर इधर रहेगा और ये सौ ऊपर जाएगा, यानी कि एस आई गुने सौ और बटा का, ध्यान दीजिएगा इसमें आर पूछ रहा है और पी और टी बच रहा है, तो पी और टी क्या हो जाएंगे, इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा बटा पी टी, यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछे, आर पूछे तो S I into hundred upon P T. अगर आप लोगों से क्या पूछे, टाइम पूछे, टाइम, तो टाइम अगर इधर है तो ध्यान दीजिएगा एस आई सौ भाग में है, इधर जाएगा गुना में होगा, ध्यान दीजिएगा, तो S I into hundred, S I into hundred बटा का क्या होगा, ध्यान दीजिए टी है बटा पी आर, बटा क्या हो जाएगा पी आर, यानी कि प्रिंसिपल इंटू रेट। देखिए हाँ, आप इसको इधर भी लिख सकते हैं, इधर भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ भी पूछे बता सकते हैं, किससे बताएंगे, ये जो बेस फॉर्मूला है, ये जो बेस फॉर्मूला है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ, आपको ये तीनों याद करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी पूछे आप इसमें रख के निकाल सकते हैं, ठीक है। हाँ हाँ, पश्चांतर करके फॉर्मूला निकाल लेंगे। बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे आप सब स्टूडेंट। देखिए या एसआई, देखिए एसआई, ध्यान दीजिए, एक और फॉर्मूला आप लोग याद रखिएगा। ये तो देखिए, ये तो क्या है, ये बेसिक चीजें हैं, ये बेसिक चीजें हैं, ये तो आप सबको पता है, ये तो आप सबको पता है। चलिए आगे चलते हैं, अभी और क्लियर होगा। देखिएगा एसआई बराबर, ध्यान दीजिएगा, एसआई बराबर पी आर टी अपान हंड्रेड, ये बेस फॉर्मूला है, इससे आप कुछ भी कर सकते हैं। और एक और होता है एसआई बराबर, ध्यान दीजिएगा, एसआई बराबर एक होता है आरटी परसेंट, इसे भी नोट करिएगा, एसआई बराबर आरटी परसेंट। अभी हम आपको बताएंगे आरटी परसेंट क्या होता है, ये टी है, ठीक है। एसआई बराबर आरटी परसेंट, हाँ, simple interest डायरेक्ट आपको निकालना हो तो आरटी परसेंट मतलब मान लीजिए सौ रुपए है, दस परसेंट की दर से तीन वर्ष का, हाँ ध्यान दीजिए सौ रुपए है, प्रिंसिपल सौ रुपए है, ध्यान दीजिएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट है, टाइम अगर आपके पास दिया है तीन वर्ष, ठीक है, हाँ, और एसआई पूछ रहा है, एसआई simple interest पूछ रहा है कि क्या होगा, तो एसआई बराबर क्या होता है, पीआरटी अपन हंड्रेड, एसआई बराबर, तो या आप कर सकते हैं आरटी परसेंट, आर और टी का गुना कर देंगे, यानी कि सौ का आप तीस परसेंट निकाल सकते हैं। देखिए कैसे, यानी कि एसआई पूछ रहा है, यहां पे थोड़ा सा आप सभी स्टूडेंट समझेंगे, ये चीज समझ लेंगे तो आसान हो जाएगा। एसआई बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल सौ गुने आर दिया हुआ है दोस्तों दस परसेंट, आर क्या दिया हुआ है? टेन परसेंट दिया हुआ है ना, टेन परसेंट टाइम दिया हुआ है तीन वर्ष बटा का सौ, ठीक है। देखिए कितना आएगा, अभी आप लोग समझेंगे। ये देखिए सौ से सौ कटेगा, सौ से सौ कटेगा, दस तिहाई क्या होगा तीस, एसआई क्या आ गया तीस रुपए आया। या आप एसआई बराबर क्या कर सकते हैं, आरटी परसेंट भी कर सकते हैं। ये तो हम यहां पे लिखे, अब इसे देखिएगा एसआई बराबर आप क्या कर सकते हैं, direct RT percent. RT percent का मतलब दस गुने तीस, दस गुने तीन, दस गुने तीन का मतलब क्या होगा तीस परसेंट। डायरेक्ट निकाल सकते हैं। कोई भी, हाँ कोई भी मूलधन हो आप क्या कर सकते हैं, प्रिंसिपल का तीस परसेंट मतलब सौ का तीस परसेंट, तीस परसेंट मतलब तीस बटा का सौ, सौ से सौ कैंसिल आएगा क्या तीस रुपए। समझ रहे हैं? हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही। ये चीज आपको याद रखना है, एसआई बराबर आरटी परसेंट, ठीक है, एसआई बराबर आरटी परसेंट, ये आप लोग नोट करिएगा, इतना आप लोग उम्मीद करते हैं नोट कर लिए होंगे, ठीक है। हाँ तो एसआई बराबर आरटी परसेंट में कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप डायरेक्ट एसआई निकालना हो तो आर और टी का गुना कर देंगे, आर और टी का गुना करेंगे। और ध्यान रखिएगा आप सभी स्टूडेंट, अगर अमाउंट, ध्यान दीजिए सॉरी, अगर प्रिंसिपल सौ रुपए है, प्रिंसिपल यानी मूलधन सौ रुपए है, और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आर है, ध्यान दीजिए, अगर आर जो है अगर दस परसेंट है, ध्यान दीजिए दस परसेंट है, तो इसमें देखिएगा simple interest में क्या होता है आप सभी स्टूडेंट समझेंगे। जो पहला वर्ष एसआई होगा, पहला वर्ष वो क्या होगा दस रुपए होगा, ध्यान दीजिएगा वो क्या होगा दस रुपए। दूसरा वर्ष भी क्या होगा वो भी दस रुपए ही होगा। तीसरा वर्ष भी क्या होगा, ध्यान दीजिएगा तीसरा वर्ष वो भी क्या होगा, तीसरा वर्ष यहां पे देखिए तीसरा वर्ष भी क्या होगा दस रुपए ही होगा। चौथा वर्ष की बात करें तो भी क्या होगा दस रुपए ही होगा। यानी simple interest में ध्यान दीजिएगा, simple interest में जो ब्याज होता है, हाँ साधारण ब्याज के प्रश्न आप कभी भी सॉल्व करेंगे, जो ब्याज होगा वो प्रति वर्ष उतना ही बढ़ेगा, ठीक है। हाँ मूलधन अगर सौ रुपए है और रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट है तो प्रति वर्ष दस दस रुपए ही मिलेगा, ठीक है। ये आप लोग थोड़ा सा समझिएगा, ये अगर समझ जाएंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। हाँ एसआई बराबर आरटी परसेंट ये तो समझ गए। एक और याद रखिएगा, अगर आपको अमाउंट बताना हो तो अमाउंट क्या होता है, अमाउंट क्या होता है principal plus SI, principal plus SI. ये हम अभी आप लोगों को बताएं। मिश्र धन क्या होता है, मूलधन प्लस ब्याज यानी कि simple interest. ये होता है आपका क्या, हाँ ये आपका क्या होता है, अमाउंट होता है, ये होता है। और यहां पे आप सभी स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, जो प्रिंसिपल होता है वो हमेशा अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, वो हमेशा क्या होता है हंड्रेड परसेंट होता है। और एसआई क्या होता है, आरटी परसेंट बोल सकते हैं, एसआई की जगह आरटी परसेंट बोल सकते हैं, ठीक है।
अमाउंट बराबर प्रिंसिपल प्लस एसआई, ये तो आपको पता ही है। एसआई बराबर पीआरटी अपन हंड्रेड या एसआई बराबर आरटी परसेंट बोल सकते हैं। एसआई का मतलब simple interest, आर का मतलब रेट, टी का मतलब टाइम, ठीक है। हाँ, ये चीज आप लोग थोड़ा सा सीखेंगे, अभी समझ में आप लोगों को आने लगेगा। और ये चीज समझ में आ रहा है कि नहीं? अगर सौ रुपए प्रिंसिपल है, अगर सौ रुपए, ध्यान दीजिएगा, अगर सौ रुपए प्रिंसिपल है और दर दस परसेंट है तो सौ का दस परसेंट क्या होगा? दस रुपए। तो अगर तीन वर्ष के लिए दिया जा रहा है तो आप तीन गुने दस, तीस परसेंट डायरेक्ट निकाल देंगे, मतलब तीस रुपए। या तीन वर्ष के लिए दस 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 करेंगे, जोड़ेंगे तो भी क्या होगा? तीस रुपए होगा, ठीक है। हाँ, समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे। चलिए अभी देखिए, अभी हम आप लोगों को क्वेश्चन कराएंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। हाँ, ये सब सारी चीजें आप लोगों को सीखना है। चलिए क्वेश्चन के तरफ चलते हैं, क्वेश्चन के तरफ चलेंगे, ठीक है। हाँ, साधारण ब्याज, ध्यान दीजिएगा, साधारण ब्याज अगर हमें सिर्फ एसआई निकालना हो, यहां पे देख लीजिएगा, अगर हमें सिर्फ एसआई निकालना हो, अगर यहां पे एक और चीज नोट कर लीजिएगा, एसआई simple interest बताना हो, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, simple interest इधर है तो यानी कि अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, अमाउंट में से प्रिंसिपल घटा देंगे, यानी कि ए माइनस पी, ठीक है, एसआई बराबर हो जाएगा। यानी कि इसको हम बोल सकते हैं साधारण ब्याज, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज बराबर क्या होगा, अमाउंट मतलब मिश्र धन, हाँ मिश्र धन माइनस मूलधन, मिश्र धन, हाँ देखिए हिंदी में भी लिख दे रहे हैं, आप लोगों को समझ में आना चाहिए, मिश्र धन माइनस मूलधन, ठीक है। हाँ, इसकी जगह पे आप इसे भी लिख लेंगे, साधारण ब्याज बराबर क्या होगा, मिश्र धन में से मूलधन घटा देंगे तो डायरेक्ट साधारण ब्याज आ जाएगा, ठीक है। या देखिए मिश्र धन बराबर अगर निकालना हो तो मिश्र धन, देखिए मिश्र धन तो यहाँ पे आप लोगों को बताया ही है, ध्यान दीजिएगा, मूलधन प्लस साधारण ब्याज, ठीक है। अभी हम आप लोग क्वेश्चन करा ले, लेकिन ये बेसिक जो चीज है इसे आप लोग याद रखिएगा। Simple interest यानी कि जो एसआई होता है, जो एसआई होता है, जो simple interest होता है, उसमें हमेशा ध्यान रखिएगा जो ब्याज होगा प्रतिवर्ष समान होगा, ठीक है। हाँ, कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होता है, ब्याज पे भी ब्याज लगता है। क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन देखेंगे तो अभी बहुत अच्छे तरीके से क्लियर होगा। जैसे पहला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और समझने का प्रयास करेंगे। देखिएगा, पांच सौ रुपए का तीन वर्ष में दस परसेंट की दर से साधारण ब्याज तथा मिश्रधन ज्ञात करें। देखिए इसमें पूछा क्या है, simple interest और मिश्रधन, यानी कि अमाउंट निकालना है। कहने का मतलब है इसमें दिया क्या है दोस्तों, पांच सौ रुपए दिया है, मतलब जो मूलधन है प्रिंसिपल, ध्यान दीजिएगा प्रिंसिपल, इसको हम लिख देते हैं मूलधन, ध्यान दीजिए प्रिंसिपल मतलब कि मूलधन, हाँ हिंदी में भी लिख दे रहे हैं, प्रिंसिपल मतलब कि मूलधन दिया हुआ है कितना, पांच सौ रुपए, पांच सौ रुपए दिया हुआ है। उसके बाद से टाइम दिया हुआ है टी, ध्यान दीजिएगा टाइम का मतलब टी, टी का मतलब क्या होगा, समय। समय कितना दिया हुआ है, तीन वर्ष, समय दिया हुआ है तीन वर्ष। Rate of interest R, R का मतलब दिया हुआ है दर, दर दिया हुआ है कितना, टेन परसेंट, ठीक है। साधारण ब्याज ध्यान दीजिएगा एस आई, एस आई का मतलब होता है simple interest, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज ध्यान दीजिएगा क्या, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज हम लोगों से पूछ रहा है। और मिश्र धन, मिश्र धन का मतलब होता है अमाउंट, ठीक है, हाँ क्या, मिश्र धन, मिश्र धन, मिश्र धन पूछ रहा है, ठीक है, हाँ ये चीज समझ रहे हैं ना। तो यहां पे हिंदी में लिख दिए हैं, ठीक है, हिंदी में भी लिख दिए ताकि आप लोग समझ सके। तो देखिए साधारण ब्याज के लिए एक फॉर्मूला होता है एसआई बराबर, एसआई बराबर क्या होता है, P R T upon hundred, ये होता है simple interest का फॉर्मूला, ध्यान दीजिएगा। तो आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं एसआई। प्रिंसिपल क्या दिया हुआ है दोस्तों, देखिएगा पांच सौ रुपए दिया हुआ है। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या दिया हुआ है, टेन परसेंट दिया हुआ है। टाइम क्या है, तीन वर्ष है, और बटा क्या करना है, सौ। तो इससे क्या आएगा, प्रिंस, इससे क्या आएगा, simple interest यानी साधारण ब्याज आएगा। तो देखिए दो जीरो है यहां पे, देखिएगा कुछ नहीं करना है, एक जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये जीरो, ठीक है, पचास दिया ही डेढ़ सौ मतलब कि एक सौ पचास रुपए। ये क्या आया है दोस्तों, एस आई आया है, यानी कि जो simple interest होगा वो क्या होगा, एस आई। हाँ simple interest मतलब एस आई, एस आई क्या आ गया, एक सौ पचास रुपए, ये आ गया। और हम लोगों से पूछा है मिश्रधन, तो ये जो मिश्रधन होता है ये क्या होता है, ये देखिएगा मिश्रधन अभी आप लोगों को समझना है, मूलधन प्लस ब्याज, यही तो होता है। मिश्रधन क्या होता है, अमाउंट प्लस, हाँ देखिए सॉरी, अमाउंट क्या होता है, simple interest प्लस प्रिंसिपल, या कह सकते हैं प्रिंसिपल प्लस एसआई, यही तो होता है प्रिंसिपल प्लस एसआई, यही होता है। तो यहां पे अमाउंट बराबर क्या हो जाएगा, यानी कि प्रिंसिपल प्लस एसआई, ध्यान दीजिए। तो प्रिंसिपल क्या है, पांच सौ रुपए है, और simple interest हम लोगों को कितना मिला, एक सौ पचास, तो ये कितना हो जाएगा, छह सौ पचास। क्या होगा, छह सौ पचास रुपए। हाँ अमाउंट कितना हो जाएगा, छह सौ पचास रुपए। हाँ अभी तरीका बताएंगे, पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है, एकदम सही। हाँ अमाउंट कितना होगा, अमाउंट कितना होगा, छह सौ पचास, ठीक है। हाँ तो यहां पे लिख देते हैं अमाउंट, अमाउंट कितना होगा, छह सौ पचास। अमाउंट का मतलब क्या होता है, मिश्रधन मतलब क्या, मूलधन और ब्याज जोड़ दीजिए। मूलधन दिया हुआ है पांच सौ रुपए, ब्याज आया डेढ़ सौ रुपए। तो पांच सौ डेढ़ सौ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, छह सौ पचास होगा। बताए इतना समझ में आ रहा है कि नहीं? ये तो रहा क्या बेसिक तरीका, ये क्या रहा बेसिक तरीका, मतलब मेथड वन। अब दूसरा देखिएगा, मेथड टू देखिए। मेथड टू में क्या करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। मेथड टू में अभी हम आप लोगों को बताए हैं एसआई बराबर आरटी परसेंट, ये बताए हैं तरीका आप लोगों को। डायरेक्ट आरटी परसेंट का मतलब आर दोस्तों दिया है दस और टी तीन, यानी डायरेक्ट बोल सकते हैं जो एसआई होगा वो ध्यान दीजिएगा, जो प्रिंसिपल का कितना होगा, आरटी मतलब तीस परसेंट, डायरेक्ट बोलेंगे तीस परसेंट। तीस परसेंट कहने का मतलब है पांच सौ का तीस परसेंट निकालिए। देखिएगा पांच सौ का तीस परसेंट मतलब पांच सौ गुने तीस बटा का सौ, दो जीरो से दो जीरो, पांच तीन पंद्रह, एक सौ पचास, एक सौ पचास रुपए। देखिए हाँ बेसिक से बता रहे हैं, देखिए यहाँ पे जो भी आपकी क्लासेस चल रही हैं एकदम बेसिक से चल रही हैं, जीरो लेवल से चल रही हैं और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है और आपको हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन दिलाने के लिए क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, ये सारी चीजें आप लोग सीखिए। हाँ अमाउंट निकालना हो, अभी हम आप लोगों को बताएं, अमाउंट निकालना हो तो अमाउंट बराबर क्या होता है, यहीं पे देखिएगा, अमाउंट बराबर क्या होता है, अमाउंट बराबर क्या होता है, P plus S I यानी प्रिंसिपल प्लस एस आई, यही तो होता है। अमाउंट बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एस आई, यही तो होता है। हाँ अमाउंट निकालना हो तो अमाउंट बराबर क्या होता है, P plus S I. देखिए प्रिंसिपल अपने आप में क्या होता है, हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है। ये प्रिंसिपल क्या होगा, हंड्रेड परसेंट होगा और एस आई कितना हो रहा है, तीस परसेंट, तो प्लस तीस परसेंट, तो मिलके ये क्या हो जाएगा, एक सौ तीस परसेंट। क्या होगा, एक सौ तीस परसेंट। हाँ मतलब कि सौ परसेंट बराबर पांच सौ, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, यानी कि आप पांच सौ का क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट एक सौ तीस परसेंट निकाल देंगे। क्या पांच सौ का एक सौ तीस परसेंट निकालेंगे तो तेरह पच्चे पैंसठ, छह सौ पचास रुपए। हाँ ये अमाउंट आ जाएगा छह सौ पचास रुपए। हाँ यहां से आप सभी स्टूडेंट देखिए, यहां से थोड़ा सा हम साइड कर देते हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट इसका नोट कर सके, ठीक है। हाँ ये चीज अलग है, ठीक है, इधर वाला अलग है। देखिए अमाउंट निकालना हो, अब देखिए क्वेश्चन में कुछ नहीं है, क्वेश्चन में कुछ नहीं है। देखिएगा साधारण ब्याज बताना है दस परसेंट की दर से, ध्यान दीजिए दस परसेंट की दर से मतलब प्रति वर्ष दस परसेंट दिया जा रहा है तो तीन वर्ष में कितना हो जाएगा, तीस परसेंट, यानी पांच सौ का तीस परसेंट निकालेंगे आप डायरेक्ट तो पांच सौ का तीस परसेंट एक सौ पचास रुपए, ठीक है। हाँ अब हम लोगों को बताना है, अगर मिश्रधन बताना है तो क्या करेंगे, मिश्रधन बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एसआई। प्रिंसिपल हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है, सौ परसेंट पांच सौ है तो तीस परसेंट और जुड़ जाएगा तो क्या होगा, एक सौ तीस परसेंट। मतलब ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, ये फॉर्मूला भी आपको लगाने की जरूरत नहीं है।
हाँ तीस कैसे आया बता रहे। देखिए दस परसेंट की दर से तीन वर्ष में, एक वर्ष दस परसेंट, दूसरे वर्ष भी दस परसेंट, तीसरे वर्ष भी दस परसेंट, यानी टोटल कितने हो गए तीन वर्ष में तीस परसेंट। तो डायरेक्ट पांच सौ का तीस परसेंट निकालेंगे, समझिएगा करना क्या है, पांच सौ का तीस परसेंट, तीस परसेंट मतलब तीस बटा का सौ और पचास तिहाई डेढ़ सौ, एक सौ पचास रुपए ये क्या हो जाएगा simple interest. ये क्या आ गया, एसआई निकाले हैं, ठीक है। अगर हमें निकालना हो क्या अमाउंट, मिश्रधन निकालना हो तो ये देखिएगा अमाउंट बराबर क्या होता है, अमाउंट बराबर क्या होता है प्रिंसिपल प्लस एसआई, यही तो होता है प्रिंसिपल। और प्रिंसिपल हमेशा अपने आप में हंड्रेड परसेंट और एसआई आरटी परसेंट, यानी दस गुने तीस परसेंट, यानी कि दस गुने तीन मतलब कि तीस परसेंट। तो ये मिलके क्या हो जाएगा बताइएगा, एक सौ तीस परसेंट, मतलब पांच सौ का क्या करेंगे एक सौ तीस परसेंट निकाल देंगे, ठीक है। हाँ पांच सौ का एक सौ तीस परसेंट निकालेंगे, तेरह पच्चे पैंसठ और ये जीरो, छह सौ पचास रुपए। कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, हाँ कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है। ये देखिए, ये तो बस हम आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं। आप डायरेक्ट क्या करेंगे, दस तिहाई तीस, दस परसेंट की दर से, यानी प्रति वर्ष दस परसेंट दिया जा रहा है, तो तीन वर्ष में क्या होगा, दस दस बीस, दस तीस, तीन बार करेंगे तो तीस परसेंट, पांच सौ का तीस परसेंट निकालिए simple interest, पांच सौ का एक सौ तीस परसेंट निकाल दीजिए, अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। हाँ टेन परसेंट आप पांच सौ का निकालेंगे तो एक वर्ष का होगा, टेन परसेंट अगर पांच सौ का निकालेंगे तो पचास रुपए एक वर्ष, अब उतना ही मिलेगा क्योंकि साधारण ब्याज है। तीन वर्ष पचास पचास मिले तो कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ हो जाएगा, सही है, हाँ एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और अच्छे से क्लियर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए और अच्छे से क्लियर होगा, देखिएगा धीरे धीरे समझेंगे, सारी चीजें क्लियर होगा, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखेंगे, ठीक है। हाँ छह परसेंट प्रति वर्ष की दर से पांच वर्ष में आठ हजार रुपए का साधारण ब्याज तथा मिश्रधन क्या होगा। देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट हम लोगों के पास दिया हुआ है सिक्स परसेंट, ठीक है। हाँ ध्यान दीजिएगा, पांच, देखिए छह परसेंट प्रति वर्ष की दर से पांच वर्ष, यहां पे टाइम भी दिया हुआ है पांच वर्ष, और यहां पे आठ हजार रुपए प्रिंसिपल भी दिया हुआ है, कितना, आठ हजार रुपए। देखिए प्रिंसिपल भी दिया और पूछ क्या रहा है, साधारण ब्याज यानी कि simple interest पूछ रहा है, और मिश्र धन मतलब कि अमाउंट पूछ रहा है। अमाउंट क्या होता है, अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस एसआई, यही होता है ना, और ये पूछ रहा है तो प्रिंसिपल तो दिया हुआ है, एसआई निकालेंगे जोड़ देंगे तो अमाउंट आ जाएगा, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है। एसआई, एसआई बराबर क्या होता है, फॉर्मूला से करें तो P R T upon hundred ये होता है, बताए तो इसका। चलिए हाँ देखिए यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं करना है, सिंपल क्वेश्चन है, अभी हम आपको शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे। तो एसआई बराबर प्रिंसिपल क्या है, आठ हजार रुपए है, ध्यान दीजिएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, आर क्या है, सिक्स परसेंट है, टाइम क्या है, पांच वर्ष है, और बटा क्या होगा, सौ। तो ये क्या आएगा, एसआई आएगा, ये एसआई simple interest आएगा, ठीक है। कुछ नहीं करना है, दो जीरो है, दो जीरो से दो जीरो कटा लीजिए। देखिए छह पांच छह के तीस और तीन बटे चौबीस, आंसर क्या होगा, चौबीस सौ।
हाँ ध्यान दीजिएगा, आंसर क्या होगा? 2400। जो simple interest होगा, जो एसआई होगा, वो क्या होगा? 2400। अब एसआई 2400 आ गया है, एसआई 2400, अमाउंट क्या होता है, यानी कि मिश्र धन पूछ रहा है, अमाउंट मतलब मिश्र धन। ध्यान दीजिए, ये जो मिश्र धन है इसी को बोलते हैं अमाउंट, इसी को बोलते हैं अमाउंट, ठीक है, यानी कि ए, तो इसको ए से प्रदर्शित करते हैं। ए बराबर क्या होता है? प्रिंसिपल प्लस एसआई, यही तो होता है। हाँ, तो कुछ नहीं करना है, तो ए बराबर क्या होगा? प्रिंसिपल हम लोगों के पास है आठ हजार, आठ हजार, और एसआई भी आ गया है कितना? 2400, यानी 2400। तो ए बराबर मिलके क्या होगा? आठ दो दस, दस हजार चार सौ। हाँ, क्या होगा? दस हजार चार सौ। तो ये आपका आंसर होगा। ये तो आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे एसआई क्या होता है, अमाउंट क्या होता है। देखिए अमाउंट में ज्यादा कुछ नहीं करना है, अमाउंट में ज्यादा कुछ नहीं करना है। अब एक और तरीका हम आप लोगों को बताए हैं, एसआई बराबर आरटी परसेंट। देखिए अब आप दूसरा तरीका आप लोग देखेंगे, हाँ दूसरा तरीका देखेंगे क्या होता है, मेथड टू। मेथड टू देखिए, एसआई, एसआई बराबर क्या होता है, अभी हम आप लोगों को बताएँ आरटी परसेंट, मतलब आर क्या है, आर क्या है छह और टी क्या है पांच, यानी कि छह गुने पांच परसेंट का मतलब, हाँ छह गुने पांच परसेंट का मतलब तीस परसेंट। आप क्या करेंगे, आठ हजार का तीस परसेंट निकालेंगे। क्या आठ हजार का, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, किसका, आठ हजार का तीस परसेंट, तीस परसेंट मतलब तीस बटा का सौ, हाँ तीन बटे चौबीस, चौबीस सौ रुपए। ये क्या आया, चौबीस सौ रुपए। ये आ गया क्या, एसआई। एसआई क्या आ गया, ध्यान दीजिएगा, एसआई क्या आया है, हाँ एसआई क्या आया है, चौबीस सौ रुपए, ठीक है। हाँ एसआई चौबीस सौ आ गया। अभी हम आप लोगों को बताएँ अमाउंट बराबर क्या होता है, प्रिंसिपल प्लस एसआई। और प्रिंसिपल ध्यान दीजिए, प्रिंसिपल हमेशा क्या होता है, ये प्रिंसिपल हमेशा हंड्रेड परसेंट होता है और एसआई आरटी परसेंट। कहने का मतलब है सिंपल तरीका, देखिए छह परसेंट प्रति वर्ष है पांच वर्ष, तो छह पच्चे तीस परसेंट। डायरेक्ट एसआई निकालना है तो इसका तीस परसेंट निकालेंगे। ये आरटी परसेंट बस हम समझा रहे हैं, लेकिन कर यही रहे हैं, छह परसेंट प्रति वर्ष है और पांच वर्ष है तो छह पच्चे तीस परसेंट, यानी डायरेक्ट आठ हजार का तीस परसेंट निकालेंगे, simple interest आ जाएगा। अगर मिश्र धन पूछ रहा है तो मिश्र धन बराबर क्या होता है, पी प्लस एस आई, यानी कि मूलधन और एसआई जोड़ते हैं तो जो simple interest है वो तीस परसेंट है और मूलधन हंड्रेड परसेंट। डायरेक्ट आप कितना निकाल सकते हैं, पांच छह के तीस, एक सौ तीस परसेंट, किसका, आठ हजार का। तो अमाउंट अगर निकालना हो तो प्रिंसिपल प्लस एसआई होता है, यही तो होता है, और प्रिंसिपल हंड्रेड परसेंट होता है और एसआई दोस्तों तीस परसेंट है, यही तो है। तो कुल मिला के एक सौ तीस परसेंट, यानी कि आठ हजार का एक सौ तीस परसेंट, ठीक है, एक सौ तीस परसेंट निकालेंगे। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तेरह बटे एक सौ चार, एक सौ चार और ये दो जीरो, यानी कि दस हजार चार सौ।
चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। दस हजार चार सौ। अब यही आप लोगों को थोड़ा सा समझना है। अगर आप लोग ये चीज समझ रहे हैं सेकंड वाला मेथड, तो पेन उठाने की जरूरत नहीं। Simple interest निकालना है तो छह परसेंट दर है और कितना वर्ष है, पांच वर्ष, तो छह पच्चीस तीस परसेंट, यानी कि आठ हजार का डायरेक्ट बोलेंगे तीस परसेंट, तीस परसेंट मतलब तीस बटा का सौ, तीन बटे चौबीस सौ, चौबीस सौ क्या आ गया, ये एस आई आ गया। और आपसे मिश्र धन पूछ रहा है तो छह पच्चीस तीस हो रहा है, तीस परसेंट ब्याज और हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल मतलब एक सौ तीस परसेंट, यानी कि आठ हजार का आप क्या करेंगे एक सौ तीस परसेंट, एक सौ तीस परसेंट का मतलब एक सौ तीस बटा का सौ, ठीक है। हाँ, तो तेरह बटे एक सौ चार और दो जीरो यानी कि दस हजार चार सौ। ये देखिए ये simple interest और ये आपका अमाउंट यानी कि मिश्र धन। ज्यादा कुछ नहीं करना है, बस इतना ही करना है, आंसर आ जाएगा। हाँ, प्रॉफिट एंड लॉस आप लोग पढ़े हैं, परसेंटेज पढ़े हैं, तो ये चीज आप लोग सीख रहे होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, अगला देखिएगा, अगला देखेंगे क्वेश्चन और अच्छे से क्लियर होगा। हाँ, धीरे धीरे क्लियर होता जाएगा और बहुत अच्छे से समझेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा। हाँ, क्वेश्चन नंबर थ्री भी क्या है, इंपॉर्टेंट टाइप का है, अच्छे से देखेंगे। आठ वर्षों में सात परसेंट वार्षिक दर से एक राशि पर छप्पन सौ रुपए का साधारण ब्याज प्राप्त होता है, यह धनराशि कितनी है? क्वेश्चन को समझिए पहले, क्वेश्चन में बोल क्या रहा है, क्वेश्चन में बोल क्या रहा है पहले आप लोग ये देखेंगे। क्या बोल रहा है, आठ वर्षों में सात परसेंट वार्षिक दर से एक राशि पर छप्पन सौ रुपए का साधारण ब्याज प्राप्त होता है। मतलब जो simple interest है, जो साधारण ब्याज है, वो कितना है, छप्पन सौ रुपए है। और पूछ रहा है यह धनराशि कितनी है, मतलब प्रिंसिपल पूछ रहा है। क्या हम लोगों से पूछ रहा है, प्रिंसिपल कितना है ये पूछ रहा है। अब ये टाइम दोस्तों दिया हुआ है आठ वर्ष और रेट ऑफ इंटरेस्ट देखिए आर दिया हुआ है क्या, सेवन परसेंट, और एस आई भी दिया हुआ है। एस आई कितना दिया हुआ है दोस्तों, पांच हजार छह सौ, छप्पन सौ रुपए एस आई भी दिया हुआ है। हम लोगों से धनराशि पूछ रहा है, तो ध्यान दीजिएगा प्रिंसिपल के लिए आपको अलग फॉर्मूला नहीं लगाना है। आप डायरेक्ट बोलेंगे एस आई बराबर, एस आई बराबर P R T upon hundred, इसी पे आप करेंगे, ठीक है। हाँ, या आप चाहे तो प्रिंसिपल बराबर पी बराबर, अभी हम आप लोगों को बताए थे S I into hundred, S I into hundred upon R T, ये भी फॉर्मूला आप लगा सकते हैं, लेकिन आपको ये नहीं लगाना, इसी पे रखेंगे और आप पक्षांतर करेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसका आंसर दीजिए तो बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ, कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं और सही आंसर दे रहे हैं, क्या बात है, सीख गए हैं आप लोग। अब सीख जाएंगे, धीरे धीरे पढ़ेंगे, सीखेंगे, सीख जाएंगे। तो देखिए एस आई दिया हुआ है कितना, पांच हजार छह सौ, पांच हजार छह सौ यानी कि छप्पन सौ। प्रिंसिपल हम लोगों को बताना है। रेट ऑफ इंटरेस्ट आर देखिए दिया हुआ है सात परसेंट, हाँ, और टाइम देखिए दिया हुआ है आठ वर्ष, और यहां पे बटा में क्या होगा सौ, ठीक है। हाँ, तो आप पक्षांतर कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, हाँ पक्षांतर कर सकते हैं। देखिएगा पक्षांतर कर सकते हैं, ऊपर ऊपर कटा लीजिए, ये भी हो सकता है। आठ सत्ते छप्पन, छप्पन छप्पन कट जाएगा एक बार में, सौ गुने सौ दस हजार, बहुत अच्छे, ऐसे भी कर सकते हैं। या आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना है तो आप देखिए यहाँ पे ये छप्पन गुने सौ, ध्यान दीजिएगा, सॉरी ये छप्पन सौ है, छप्पन सौ है, ये नीचे भाग में ऊपर आएगा तो गुना में हो जाएगा, ठीक है, और ये सात गुने आठ गुने में है तो नीचे आएगा भाग में हो जाएगा, सात गुने आठ बराबर ये पी बच जाएगा, यही तो होगा। तो कुछ नहीं करना है, देखिएगा आठ सत्ते आठ सत्ते छप्पन, सात सौ, सात एकम सात सौ, सौ गुने सौ दस हजार, यानी कि पी बराबर क्या हो जाएगा, पी बराबर क्या हो जाएगा दस हजार। जो प्रिंसिपल होगा वो क्या होगा दस हजार। बताए समझ में आप लोगों को आया कि नहीं? हाँ देखिए एक और चीज हम अभी हम आप लोगों को बताए थे क्या, देखिएगा दूसरा जो मेथड टू बताए थे, मेथड टू हम आप लोगों को बताए थे एस आई बराबर आर टी परसेंट, ये अभी बताए थे हम आप लोगों को। हाँ तो देखिएगा एस आई simple interest जो है वो क्या है पांच हजार छह सौ है, पांच हजार छह सौ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट सात और टाइम आठ, तो सात अट्ठे सात अट्ठे क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा सात गुने आठ परसेंट मतलब कि छप्पन परसेंट, अगर छप्पन परसेंट बराबर छप्पन सौ तो हंड्रेड परसेंट मतलब कि प्रिंसिपल, ध्यान दीजिएगा यहां पे दिया हुआ है छप्पन परसेंट बराबर छप्पन सौ, तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट मतलब कि प्रिंसिपल, यही तो होता है। तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, ध्यान दीजिएगा छप्पन सौ बटा का छप्पन और गुने क्या होगा सौ, तो छप्पन एकम छप्पन, सौ बार में कटेगा, सौ गुने सौ दस हजार। आप ऐसे भी कर सकते हैं, आप ऐसे भी कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। नोट करिए आप सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट नोट जरूर करिए। देखिए समझ में आएगा, सभी स्टूडेंट को समझ में आएगा जब आप समझने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। यहां पे देखेंगे आर है सात परसेंट टाइम, आठ सत्ते छप्पन, सात बटे छप्पन, छप्पन परसेंट किसके बराबर है छप्पन सौ के, तो हंड्रेड परसेंट यानी प्रिंसिपल दस हजार। एकदम सही, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। चलिए कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन देखते हैं। अब उम्मीद करते हैं ये जो फॉर्मूला है इंपॉर्टेंट है, आप इस पे निकाल सकते हैं कोई भी क्वेश्चन, ठीक है। हाँ तो इसे आप लोग याद रखिएगा, एस आई बराबर P R T upon hundred यानी principal into rate into time upon hundred, ये आप लोग याद रखिएगा। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखेंगे question number four. Question number four देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ध्यान से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है एक निश्चित धनराशि पर दस परसेंट प्रति वर्ष का दर से, ध्यान दीजिएगा, छह माह का साधारण ब्याज सौ रुपए है, मूलधन क्या है? क्या पूछा है? मूलधन। मूलधन मतलब प्रिंसिपल आप लोगों को बताना है और निश्चित धनराशि पर ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट। हाँ यही जो निश्चित धनराशि है यही बताना है। दस परसेंट प्रति वर्ष की दर से रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है टेन परसेंट दिया हुआ है और टाइम क्या है, ध्यान दीजिएगा टाइम क्या है छह माह है, और इसमें जो फॉर्मूले में पी आर टी अपॉन हंड्रेड लिखते हैं वो वर्ष होता है, ठीक है, वो क्या होता है वर्ष में। तो यहां पे छह माह का मतलब क्या होता है एक बटा का दो वर्ष, आधा वर्ष, छह महीना का मतलब आधा वर्ष, यही चीज समझना है।
देखिए महीना कोई भी हो, छह महीना हो तो बारह से भाग कर देंगे तो वर्ष आ जाएगा, तो छह कम छह, छह दूना के बारह, यानी कि वन बाई टू ईयर, ठीक है। हाँ तीन महीना हो तो बारह से भाग करेंगे, एक बटा का चार, यानी कि ये हो जाएगा एक बटा का चार वर्ष, यानी चार वर्ष में एक भाग, ठीक है। हाँ एक वर्ष में दो भाग, दो भाग करेंगे मतलब छह महीना। ये चीज समझना है आप लोगों को, ठीक है। अगर ये समझ रहे हैं चीजें तो आपके लिए आसान है, ठीक है। हाँ छह महीना, नौ महीना, तीन महीना कुछ भी दे, दो महीना, एक महीना कुछ भी दे तो आप उसको वर्ष में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक वर्ष में बारह माह होते हैं तो बारह से भाग कर देना है। कभी भी पूछे, अगर नौ महीना बोले तो बारह से भाग करेंगे, तीन तरीके नौ, तीन चौको बारह, यानी कि तीन बटा का चार, ठीक है। हाँ चार भाग में तीन भाग, नौ महीना होगा, ठीक है। हाँ अगर बोले दो महीने का तो दो बटा का बारह, एक बटा का छह, समझ रहे हैं ना। हाँ ये चीज आप लोगों को समझना है। चलिए ये समझ गए तो कुछ नहीं करना। अब देखिए एस I, S I बराबर, ध्यान दीजिएगा, हाँ यहाँ पे एस आई भी दिया हुआ है, simple interest दिया हुआ है, साधारण ब्याज क्या है, सौ रुपए है, साधारण ब्याज क्या है, सौ रुपए भी दिया। एस आई बराबर क्या होगा, P R T upon hundred, ये होगा, ये बेस फॉर्मूला है, आपको पता होना चाहिए। एस आई सौ रुपए दिया हुआ है, ठीक है। अब देखिए प्रिंसिपल हम लोगों को बताना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर दोस्तों टेन परसेंट दिया हुआ है, देखिए आर टेन, और टाइम क्या है वन बाई टू, यानी कि एक बटा का दो, और बटा क्या होगा सौ। अब ये बटा में दो है तो ये गुने में है, ठीक है। हाँ इसको प्लस प्लस में नहीं करना है, गुना में, ठीक है, ऐसे कर लेंगे तो अब आपके लिए एकदम आसान हो गया, कुछ नहीं करना है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, आपके सामने तुरंत आंसर आएगा। ये देखिए बटा का दो है तो दो पच्चे दस, और पांच से कटेगा पांच दुना के दस बीस, और बीस गुने सौ होगा दो हजार, यानी कि पी बराबर क्या हो जाएगा दो हजार। प्रिंसिपल जो होगा वो दो हजार होगा, और यही क्या होगा आंसर होगा। चलिए बहुत अच्छे, जितने स्टूडेंट दो हजार आंसर दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। कुछ स्टूडेंट हाँ सर आप बहुत फास्ट पढ़ा रहे हैं, फास्ट नहीं पढ़ा रहे, एकदम स्लो पढ़ा रहे हैं। देखिए ना कितना आसान है, एकदम धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं। देखिए कुछ नहीं करना है, या आप ऐसे भी कर सकते हैं, एस आई बराबर आर टी परसेंट, एस आई बराबर आर टी परसेंट। अब आर की जगह पे क्या है दोस्तों टेन परसेंट, और टी की जगह पे one by two, one by two का मतलब ये हो जाएगा फाइव, यानी कि फाइव परसेंट, यही तो होगा। हाँ ये, और एस आई दोस्तों दिया है क्या सौ रुपए, एस आई क्या दिया हुआ है सौ रुपए, तो सौ बराबर फाइव परसेंट, यानी कि पांच परसेंट बराबर अगर सौ रुपए है और प्रिंसिपल पूछ रहे हैं मतलब hundred percent, hundred percent principal होता है, तो सौ बटा का पांच और गुने क्या होगा सौ, यानी कि पांच से कटेगा बीस, और बीस गुने सौ का मतलब क्या हो जाएगा दो हजार। ऐसे भी आप कर सकती हैं, हाँ ऐसे भी कर सकते हैं। छह माह है मतलब आधा वर्ष, यानी कि दस का पांच परसेंट हो जाएगा।
देखिए एस आई बराबर P R T upon hundred, बस लिखे हैं, कुछ नहीं किए, कटा लिए हैं। इतना तो आप लोगों को आता ही होगा, आप लोग परसेंटेज पढ़े हैं, प्रॉफिट एंड लॉस पढ़े हैं, डिस्काउंट पढ़े हैं, जब इतना सब कुछ सीख चुके हैं तो ये तो आपके लिए बहुत आसान है। उम्मीद करते हैं आप ये भी सीख गए होंगे। हाँ आ गया, हाँ आ गया, बहुत अच्छे, आएगा, सब कुछ आएगा, मन लगा के पढ़िए, सीखिए, प्रयास करिए, सब कुछ सीखेंगे। सर आप इतनी स्पीड में क्यों पढ़ाते हैं, जैसे कि आपको कहीं जाना है? कहीं नहीं जाना है, सिंपल पढ़ा रहे, एकदम आसान, एकदम धीरे धीरे जाना है। दूसरी क्लास लेना, दूसरी क्लास कोई नहीं लेना है। पहले ये देखिए समझ में आ रहा है कि नहीं, जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक नेक्स्ट नहीं। समझ में आ रहा है? हाँ देखिए जिनको थोड़ा बहुत कम समझ में आ रहा है इस क्लास को एक बार और देखेंगे, धीरे धीरे ध्यान से देखेंगे, सब कुछ समझ में आएगा। ठीक है, मैक्सिमम स्टूडेंट समझ रहे हैं, एक दो स्टूडेंट को प्रॉब्लम हो रही है तो प्रॉब्लम किसी को भी नहीं होगी। देखिए फॉर्मूला याद है, एस आई बराबर P R T upon hundred, और यहाँ पे सब कुछ लिख दिए, सब रखना है, पी बराबर दो हजार रुपए आ जाएगा, बस यही तो है। और ये आपका क्या है, ये आपका मेथड टू है, एस आई बराबर आर टी परसेंट, एस आई बराबर आर टी परसेंट, आर देखिए एस आई सौ रुपए साधारण ब्याज देखिए सौ रुपए दिया हुआ है, आर की जगह रेट ऑफ इंटरेस्ट टेन परसेंट है, टी की जगह टाइम आधा वर्ष है, तो ये दस गुने एक बटा दो परसेंट का मतलब क्या होगा, हाँ दो से पच्चीस दस यानी कि पांच परसेंट, पांच परसेंट अगर सौ है तो हंड्रेड परसेंट मतलब प्रिंसिपल हंड्रेड परसेंट क्या होगा, दो हजार हो जाएगा। ठीक है, चलिए समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे। चलिए एक और क्वेश्चन देख लीजिए और अच्छे से क्लियर होगा। आइए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। ठीक है, हाँ अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है, साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर से छह सौ रुपए पर पांच वर्ष का साधारण ब्याज एक सौ बीस रुपए हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, यहां पे आप लोगों को यह देखना है, यहां पे थोड़ा सा आप लोगों को समझना है अच्छे से। साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर से छह सौ रुपए पर, ध्यान दीजिए, पांच वर्ष का साधारण ब्याज एक सौ बीस रुपए होगा। अब देखिए साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर से, यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट हम लोगों से पूछ रहा है, और प्रिंसिपल दोस्तों दिया हुआ है कितना, छह सौ रुपए, और टाइम दोस्तों टाइम दिया हुआ है कितना, पांच वर्ष, और साधारण ब्याज बोल रहा है एस आई दिया हुआ है कितना, एक सौ बीस रुपए। देखिए ये सारी चीजें गिवन है, मतलब दी हुई है, ये सारी चीजें दी हुई हैं, आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है, तो आप तो बता ही सकते हैं। हाँ जब सब कुछ दिया हुआ है तो ये तो बता ही सकते हैं, इसमें करना क्या है। फॉर्मूला याद है आप सभी स्टूडेंट को, एसआई यानी कि साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। कहने का मतलब है एसआई बराबर पी आर टी अपान हंड्रेड। ये फॉर्मूला आप लोगों को अगर पता है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं। इसी फॉर्मूले पे रखेंगे, एसआई की जगह पे 120।
प्रिंसिपल छह सौ रुपए, पी की जगह पे छह सौ रुपए गुने rate of interest R, R हमें बताना है तो आर लिख दिए, गुने टाइम टी, टाइम टी पांच वर्ष दिया हुआ है और बटा का सौ। बस इतना ही तो करना है। अब बताइए इसमें कहां हम फास्ट चल रहे हैं, कहां आपको नहीं समझ में आ रहा है। ये फॉर्मूला है, ये सारी चीजें दी हुई है। इसमें देखिए ना, छह सौ रुपए दिया हुआ है, पांच वर्ष दिया हुआ है, साधारण वर्ष दिया हुआ है। पूछ क्या रहा है, साधारण ब्याज की किस वार्षिक दर से, वही तो पूछ रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट दर पूछ रहा है आर। अब तो निकाल ही सकते हैं, कुछ कुछ भी फास्ट नहीं है, एकदम स्लो चल रहे हैं। अब देखिए कुछ नहीं करना है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अब छह से कटाएंगे, छह दुना के बारह बीस, और पांच से कटेगा पांच चौक को बीस, उधर बचा आर इधर बचा चार, यानी कि आर बराबर चार, यानी कि आर बराबर फोर। तो ये रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो बोलेंगे चार परसेंट, बोलेंगे क्या चार परसेंट, और यही क्या होगा, आंसर होगा। बता, चलिए समझ में आप लोगों को आ गया है।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? आज आप लोगों की दोस्तों जो क्लास है साधारण ब्याज यानी simple interest का क्लास टू है, ठीक है। हम आप लोगों को दोस्तों बताना चाहेंगे simple interest में यानी साधारण ब्याज में एक क्लास आप लोगों की हो चुकी है, ये क्लास नंबर सेकंड है, ठीक है। पहला क्लास अगर अभी तक आप लोग नहीं देखे हैं तो पिछला क्लास आप लोग सभी स्टूडेंट जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि पिछला क्लास में हम सारे बेसिक कॉन्सेप्ट कवर किए हैं और बेसिक कॉन्सेप्ट हम सारे चीज बताए हैं कि simple interest होता क्या है, simple interest के लिए फॉर्मूला क्या लगाते हैं, simple interest को बिना फॉर्मूले के कैसे सॉल्व किए करते हैं, ये सारी चीजें हाँ पिछले क्लास में बताए। तो पिछला क्लास उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट उसका रिवीजन और प्रैक्टिस करके आए होंगे। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। पहला देखिएगा आज की क्लास का दोस्तों क्वेश्चन नंबर पहला यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्स। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर वन से लेके फाइव तक, क्वेश्चन नंबर वन से लेके फाइव तक पिछले पार्ट में हम करा चुके हैं, ठीक है। पिछला पार्ट आप लोग जरूर देखिएगा अगर नहीं देखे हैं तो। पहला देख लेंगे यानी कि पार्ट नंबर वन देख लेंगे, क्लास नंबर वन देख लेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी ये सब प्रश्नों को समझने में। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हम आप लोगों को बताना चाहेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग अच्छे से समझेंगे। देखिएगा एकदम, देखिए जो भी आपकी क्लास चल रही है एकदम बेसिक से चल रही है, जीरो लेवल से चल रही है और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है, तो खूब अच्छे से पढ़ना है, समझते हुए चलना है। चलिए क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है कोई धन तीन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दस वर्ष में छह सौ पचास हो जाती है, वह धन ज्ञात कीजिए। क्या बोल रहा है क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है कोई धन तीन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दस वर्ष में छह सौ पचास हो जाता है, वह धन ज्ञात कीजिए। वह धन क्या है यानी प्रिंसिपल बताना है।
बताए। देखिए सिंपल तरीका है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। इसमें क्या क्या चीजें दिया हुआ है देखिएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर दिया हुआ है तीन परसेंट, ठीक है, हाँ आर दिया हुआ है तीन परसेंट और टाइम देखेंगे दिया हुआ है दस वर्ष, कितना, दस वर्ष, और यहां पे 650 हो जाता है, प्रिंसिपल नहीं अमाउंट हो जाता है। क्या अमाउंट जो होता है वो 650 हो रहा है। और पूछ गया रहा हम लोगों से वह धन ज्ञात कीजिए, धन मतलब, धन मतलब प्रिंसिपल, प्रिंसिपल आप लोगों को बताना है, हाँ प्रिंसिपल बताना है। तो अमाउंट में क्या क्या होता है दोस्तों, प्रिंसिपल प्लस एसआई होता है। तो आपको ज्यादा कुछ इसमें करने की जरूरत नहीं है, इसमें ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप चाहें तो बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिएगा आप चाहें तो बिना पेन उठाए भी सॉल्व कर सकते हैं, सिंपल तरीका बता रहे हैं, फॉर्मूला लगाने की कोई जरूरत नहीं है। देखिए तीन परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दस वर्ष में, यानी कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा अगर आप डायरेक्ट देखें तो दस वर्ष में तीन परसेंट यानी तीन गुने दस क्या होगा, तीस परसेंट। और यहां पे हम आप लोगों को बताना चाहेंगे अमाउंट में होता क्या है, देखिए ध्यान दीजिएगा, अमाउंट में होता क्या है, अमाउंट में प्रिंसिपल प्लस एसआई, अमाउंट बराबर होता क्या है, प्रिंसिपल प्लस एसआई। यहां पे देखिएगा प्रिंसिपल प्लस एसआई होता है और प्रिंसिपल जो होता है हमेशा क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, और जो एसआई होता है simple interest वो होता है आरटी परसेंट, यानी जो simple interest है तीन गुने दस यानी कि तीस परसेंट। ये जो simple interest है वो क्या है, तीस परसेंट है, ये प्लस में। तो अगर इसको हम जोड़े और ये अमाउंट दोस्तों हम लोगों के पास दिया हुआ है कितना, छह सौ पचास। ध्यान दीजिए कुछ नहीं करना है, तो सौ परसेंट और तीस परसेंट, सौ परसेंट और तीस परसेंट जोड़ेंगे तो एक सौ तीस परसेंट बराबर क्या होगा, छह सौ पचास। सिंपल है, कुछ नहीं करना है। ऐसे देखिए एक सौ तीस परसेंट बराबर क्या होगा, छह सौ पचास। तो हम लोगों को बताना क्या है, प्रिंसिपल बताना है, प्रिंसिपल कितना है, यानी हंड्रेड परसेंट का मान। तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट मतलब प्रिंसिपल यानी कि जो धनराशि है वो निकलेगा, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट बराबर होगा छह सौ पचास बटा का एक सौ तीस और गुने क्या होगा सौ, ठीक है। तो तेरह पच्चे क्या होता है, पैंसठ, पांच बार में कटा, पांच गुने सौ करेंगे तो क्या होगा, पांच सौ रुपए। जो प्रिंसिपल आपका होगा, ध्यान दीजिए प्रिंसिपल हमेशा क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। क्या होता है, हंड्रेड परसेंट, यही होगा प्रिंसिपल जो होगा वो आपका पांच सौ रुपए होगा और यही क्या होगा, आंसर होगा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे कि पांच सौ कैसे आया। बहुत अच्छे, वेरी गुड। बस आप लोगों को पता होना चाहिए अमाउंट में क्या होता है, प्रिंसिपल और एसआई होता है। अमाउंट यानी कि मिश्र धन, मिश्र धन में क्या होता है, मूलधन और ब्याज को जोड़ के जो होता है वो होता है मिश्रधन। यानी ये जो छह सौ पचास रुपए है इसमें प्रिंसिपल भी है और एसआई भी है।
हाँ तो इसमें कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है, आप चाहते तो डायरेक्ट कर सकते थे। कैसे? देखिए दस तिहाई तीस परसेंट, तीस परसेंट तो ब्याज हो गया और हंड्रेड परसेंट प्रिंसिपल, यानी कि एक सौ तीस परसेंट किसके बराबर है दोस्तों? अमाउंट के, यानी छह सौ पचास के, यही तो किए। तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या हो जाएगा? छह सौ पचास बटा का एक सौ तीस और गुने क्या सौ, तो तेरह पच्चे पैंसठ और पांच गुने सौ करेंगे तो पांच सौ। हंड्रेड परसेंट मतलब प्रिंसिपल क्या होगा? पांच सौ हो जाएगा। बस इतना ही करना है इस क्वेश्चन में। हाँ, ऐसे क्वेश्चन आए तो सिंपल है, बस आप लोगों को पता होना चाहिए अमाउंट में क्या क्या होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखेंगे और अच्छे से क्लियर होगा। हाँ, अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number seven. Question number seven हम आपको बता दें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। देखिएगा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है, एक निश्चित दर पर किसी विशेष राशि के लिए चार वर्ष और आठ वर्ष के लिए साधारण ब्याजों का अनुपात ज्ञात कीजिए। क्या पूछ रहे हैं? साधारण ब्याज के लिए, हाँ साधारण ब्याजों का अनुपात ज्ञात कीजिए। जो साधारण ब्याज होगा वो किस रेशियो में होगा और किस किस कितने कितने वर्ष पे? चार वर्ष और आठ वर्ष। ध्यान दीजिएगा, जो ध्यान दीजिए, जो मूलधन है, जो प्रिंसिपल है वो समान है, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो भी समान है। देखिएगा यहाँ कह रहे हैं एक निश्चित दर पर रेट ऑफ इंटरेस्ट समान है और विशेष राशि भी समान है, बस अंतर किसका हो रहा है? वर्ष का, ठीक है, हाँ टाइम का। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए आप लोग। एसआई बराबर होता क्या है? एसआई बराबर होता क्या है? P R T upon hundred, इन्हीं का दोस्तों रेशियो पूछ रहा है। तो पहले के लिए जो एसआई होगा वो होगा पी आर, ध्यान दीजिएगा, हाँ ध्यान दीजिए, पी आर इंटू टी, ध्यान दीजिए, पी गुने आर गुने टी, टाइम क्या है? चार वर्ष है और अपान हंड्रेड, ठीक है। हाँ, दूसरे के लिए जो एसआई होगा, दो दूसरा का दूसरे का जो एसआई होगा वो क्या होगा दोस्तों? पी बराबर है, ये जो पी अमाउंट है वो बराबर है दोनों के लिए, ठीक है, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बराबर है, इसके लिए भी आर बराबर है, लेकिन टाइम क्या है इसके लिए? आठ वर्ष है और बटा क्या हो जाएगा? हंड्रेड। इसी का रेशियो पूछ रहा है। हाँ, जो टाइम का रेशियो होगा ना वही क्या होगा, उनके ब्याजों का भी रेशियो होगा, कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिए सौ से सौ कैंसिल होगा, पी से पी कैंसिल हो जाएगा, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, जो इनका रेशियो आएगा वो होगा four is to eight. Four is to eight का मतलब चार एकम चार और चार दुना के आठ, यानी रेशियो जो होगा वो होगा, बताएं आप सब student, one is to two का। हाँ, जो ब्याजों का उनका रेशियो होगा, जो ब्याजों का जो अनुपात होगा वो होगा one is to two. Very good, बहुत अच्छे। देखिए अगर प्रिंसिपल समान है दोनों के लिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट समान है दोनों के लिए, और समय में जो रेशियो है वही हो जाएगा।
वही रेशियो होगा। इसमें कुछ भी पूछे आप बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे। देखिए कुछ नहीं करना है, एसआई बराबर पीआरटी अपन हंड्रेड, प्रिंसिपल यहां बोल रहा है दोस्तों निश्चित दर पर रेट ऑफ इंटरेस्ट समान है किसी विशेष राशि के लिए चार वर्ष और आठ वर्ष के लिए साधारण ब्याजों का अनुपात ज्ञात कीजिए वन इज टू टू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन समझते चलिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका आंसर आप सभी स्टूडेंट देंगे। कह रहा है दो अलग अलग योजनाओं में क्रमशः छह वर्ष और दस वर्ष के लिए समान दर पर निवेश की गई समान राशि से प्राप्त साधारण ब्याजों का अनुपात ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन वही है जो पिछला क्वेश्चन है, क्वेश्चन वही है, इसका आंसर आप लोग दीजिए। तो छह वर्ष और दस वर्ष यहाँ पे है, क्या बोल रहा है? साधारण ब्याज का अनुपात। तो साधारण ब्याज यानी Simple Interest बराबर होता क्या है? Simple Interest साधारण ब्याज एसआई बराबर होता क्या है? हाँ, principal into rate of interest into time upon hundred, यही तो होता है एसआई बराबर पीआरटी अपन हंड्रेड। तो ध्यान दीजिए, एक छह वर्ष है, एक दस वर्ष है, तो बताए वेरी गुड, कुछ नहीं करना है। देखिए आपको पता है पी से पी कट जाएगा, आर से आर कट जाएगा, सौ से सौ कट जाएगा, बचेगा क्या? टाइम का ही रेशियो। यानी आप डायरेक्ट बोल सकते हैं सिक्स इज टू एट, यानी कि दो तिहाई छह और दो, सॉरी सिक्स इज टू क्या है, टेन है ना, दो तिहाई छह और दो पच्चे दस, यानी थ्री इज टू फाइव का रेशियो हो जाएगा, डायरेक्ट बोल सकते हैं। या आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों एसआई क्या होगा, एसआई बराबर P into R into T की जगह तीन वर्ष अपान हंड्रेड, ठीक है। हाँ, इसी का अनुपात पूछ रहा है। दस वर्ष वाले के लिए क्या होगा, जो दस वर्ष वाला है तो P समान है, रेट ऑफ इंटरेस्ट समान है, टाइम क्या है दस वर्ष है और बटा का क्या होगा सौ, तो सौ से सौ कैंसिल, प्रिंसिपल समान है कैंसिल, are से आर कैंसिल, बचा क्या दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे छह वर्ष है, ये छह वर्ष है, सिक्स इज टू टेन, बचा क्या six is to six is to ten, यानी कि दो तिहाई छह और दो पच्चे दस, आंसर होगा थ्री इज टू फाइव का। आंसर होगा क्या, जो इनके ब्याजों का अनुपात होगा, जो साधारण ब्याज का अनुपात होगा होगा थ्री इज टू फाइव, ठीक है। हाँ, तो इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना है। उम्मीद करते हैं ऐसे प्रश्नों को आप सॉल्व कर लेंगे, इसके लिए आपको पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप यहीं पे देखते हैं दो तिहाई छह और दो पच्चे दस, यानी फाइव इज टू टेन का रेशियो हो जाता है, ठीक है। हाँ, उम्मीद करते हैं समझ चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, आगे देखिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे question number nine. Question number nine हम आप लोगों को बता दें ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। किसी धनराशि का चार वर्ष का साधारण ब्याज उस राशि का एक बटा पांच भाग है, ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। क्या बोल रहे हैं, ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए।
देखिए एक बार देखिए, इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना है। किसी धनराशि का चार वर्ष का साधारण ब्याज उस राशि का एक बटा पांच भाग है, ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, प्रिंसिपल पहले मान लीजिए, प्रिंसिपल मान लीजिए सौ रुपए, माना प्रिंसिपल क्या है, सौ रुपए है, ठीक है। अब देखिए टाइम क्या है, हाँ टाइम क्या है, चार वर्ष है। टाइम क्या है, चार वर्ष है, ध्यान दीजिएगा टाइम क्या है, चार वर्ष है। और कह रहा है साधारण ब्याज उस राशि का एक बटा पांच भाग है। एसआई क्या है, ध्यान दीजिए, एसआई क्या है, इस राशि का, यानी जो माने हैं सौ रुपए, इसका एक बटा पांच भाग है, मतलब एक बटा का पांच, एक बटा का पांच क्या होगा, बीस, यानी जो एसआई है वो बीस रुपए है, ठीक है। ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात करना है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है, कुछ नहीं करना है। आप सभी स्टूडेंट को पता होगा एसआई बराबर होता क्या है, P R T upon hundred होता है। अब देखिए एसआई बीस रुपए, क्योंकि राशि का एक बटा पांच भाग है, मतलब सौ का एक बटा पांच क्या होगा, बीस रुपए वो है। और प्रिंसिपल हम माने थे सौ रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है, और टाइम दिया हुआ है कितना, टाइम दिया हुआ है चार वर्ष, और बटा का क्या करेंगे आप सभी स्टूडेंट, सौ, बटा का क्या करेंगे सौ, कुछ नहीं करना है, सौ से सौ डायरेक्ट कैंसिल होगा, चार से कटेगा ये बीस, चार पच्चे बीस, आर बराबर क्या होगा पांच परसेंट, आर बराबर क्या होगा फाइव परसेंट। इसमें आप राशि कुछ भी मान सकते हैं, ठीक है, सौ मानिए सिंपल हो जाएगा, ठीक है, हाँ सौ मानिए एकदम आसान हो जाएगा। तो आर बराबर मिला क्या, फाइव परसेंट। चलिए एकदम सही, एकदम सही। यहाँ पे देखिए कह रहे हैं साधारण ब्याज उस राशि का एक बटा पांच भाग है, यानी जो simple interest है सौ का एक बटा पांच भाग बीस रुपए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए तो question number ten, question number ten देखिएगा, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोई धन साधारण ब्याज पर उधार दिया गया, दस वर्ष में उसका साधारण ब्याज मूलधन का दो बटा पांच हो गया। ध्यान दीजिए, मूलधन का दो बटा पांच हो गया, ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। सिंपल क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है। प्रिंसिपल कोई धन, धन मान लेते हैं सौ रुपए, सौ रुपए आप क्या कर लेंगे, मान लेंगे सौ रुपए, ठीक है। अब कह रहा है टाइम दिया हुआ है कितना वर्ष दोस्तों, दस वर्ष, ध्यान दीजिए दस वर्ष। और साधारण ब्याज मूलधन का क्या हो जाता है, जो simple interest है, जो एसआई है, और मूलधन का क्या हो जाता है दो बटा पांच। मूलधन क्या है सौ रुपए माने थे, इसका क्या दो बटा पांच, दो बटा पांच, दो बटा पांच का मतलब पांच दूना के दस, बीस दूना के चालीस, जो एसआई हो गया वो चालीस रुपए हो गया। पूछ रहा है ब्याज की वार्षिक दर यानी कि रेट ऑफ इंटरेस्ट आर कितना है ये बताना है। तो एसआई बराबर होता क्या है, एसआई बराबर होता है P R T upon hundred, यही होता है ना, यानी मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। समझ रहे होंगे आप सब स्टूडेंट। अब इसी पे आपको रख लेना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। एसआई क्या है, चालीस रुपए है, ध्यान दीजिए एसआई चालीस रुपए है, मूलधन क्या है दोस्तों, प्रिंसिपल क्या है सौ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है, टाइम देखिए दस वर्ष है, और बटा का क्या करना है आप सब स्टूडेंट बोलेंगे सौ, ठीक है।
हाँ तो बता सकते हैं आप सभी स्टूडेंट 100 से 100 डायरेक्ट कैंसिल होगा 10 गुने में है भाग में आएगा तो 10 चौको 40, आप डायरेक्ट कटा सकते हैं 10 चौको 40, आर बराबर क्या हो गया 4, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा वो होगा 4%। हाँ बताएं, हाँ उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे आप सब स्टूडेंट। चलिए एकदम सही, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। हाँ फोर परसेंट, फोर परसेंट, जितने स्टूडेंट का चार परसेंट आंसर आ रहे हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। हाँ आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा आप सभी student, question number eleven, question number ग्यारह देखिएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से आप सब स्टूडेंट देखेंगे। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन देखिएगा। एक धनराशि साधारण ब्याज पर उधार दी गई, वह पांच वर्षों में स्वयं का पांच बटा चार गुना हो गई, ब्याज की वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। अब यहां पे देखना है, यहां पे आप लोगों को थोड़ा सा समझना है, यहां पे थोड़ा सा आप लोगों को समझना है, समझना है क्या है, देखिएगा। पांच वर्ष में स्वयं का पांच बटा चार गुना हो गई, मतलब जो अमाउंट हुआ वो पांच बटा चार गुना हुआ, समझ रहे हैं। यहां simple interest पांच बटा चार नहीं हो रहा है। देखिएगा, एक धनराशि साधारण ब्याज पर दी गई, एक धनराशि साधारण ब्याज पर उधार दी गई, वह पांच वर्ष में स्वयं का पांच बटा चार गुना हो गई। पूछ रहा है वार्षिक ब्याज। मान लेंगे दोस्तों प्रिंसिपल मूलधन मान लीजिए आप सभी स्टूडेंट, या धनराशि मान लीजिए सौ रुपए, ठीक है, सौ रुपए है। अब देखिएगा सौ रुपए है, ये क्या कर रहे हैं, ये मान रहे हैं, माना, ठीक है, हाँ ये माने। अब देखिए टाइम दिया हुआ है कितना, टाइम दिया हुआ है पांच वर्ष, टाइम दिया हुआ है पांच वर्ष, और वो धनराशि स्वयं का क्या हो गई, पांच बटा चार गुना। जो अमाउंट हुआ है वो क्या हो गया है, स्वयं का पांच बटा चार गुना, मतलब ये स्वयं क्या है, सौ है, इसका पांच बटा चार गुना, पांच बटा चार का मतलब कटाएंगे चार से, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, क्या हो गया है, अमाउंट हुआ है एक सौ पच्चीस। ध्यान दीजिएगा, अमाउंट क्या हो गया है, एक सौ पच्चीस, अमाउंट कितना हुआ है, एक सौ पच्चीस हुआ है। अब देखना है तो यहां पे जो simple interest होगा, जो एसआई होगा वो कितना होगा बताइएगा। Simple interest क्या होता है, अमाउंट में से प्रिंसिपल को घटा देंगे। हाँ देखिएगा अमाउंट में क्या होता है, प्रिंसिपल और simple interest दोनों मिला है। अगर इसमें से प्रिंसिपल घटा दे तो एसआई आ जाएगा, जो एसआई होगा वो होगा 25, यानी कि 125 में से 100 माइनस करेंगे तो क्या आएगा ये। और हम लोगों से पूछ क्या रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ रहा है। देखिएगा तो आप बता सकते हैं, सिंपल तरीका है, पांच वर्ष में कितना रुपए बढ़ा है, पच्चीस रुपए बढ़ा है। एक वर्ष में कितना बढ़ेगा, पांच रुपए बढ़ेगा। तो बोल सकते हैं सौ पे पांच बढ़ रहा है मतलब पांच परसेंट। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, एस आई बराबर P into R into T upon hundred, ये कर सकते हैं। अब देखिए एस आई क्या है, पच्चीस है, प्रिंसिपल क्या है, सौ है, रेट ऑफ इंटरेस्ट हम लोगों को बताना है और टाइम दिया हुआ है कितना, पांच वर्ष, टाइम दिया हुआ है पांच वर्ष और बटा का क्या होगा सौ, तो सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा, पांच से कटेगा पच्चीस, पांच, पांच पच्चीस पच्चीस, आर बराबर क्या होगा, आर बराबर होगा फाइव परसेंट।
हाँ यहाँ पे आप लोग समझेंगे थोड़ा सा फाइव परसेंट, वेरी गुड, क्योंकि ये जो हो रहा है पांच बटा चार गुना हो रहा है, अमाउंट हो रहा है, ना कि ना कि simple interest हो रहा है। समझ में आया फाइव परसेंट? या आप चाहे तो यहीं पे देख सकते हैं, पांच बटा चार गुना का मतलब 125 हो गया, ध्यान दीजिएगा 125 हो गया, 100 से 125 हुआ। यहां पे देखिएगा दूसरा तरीका आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, मेथड टू, 100 से 125 हुआ, 125 हुआ, कितने वर्ष में हुआ? पांच वर्ष में। कितना रुपए बढ़ा? 25 रुपए बढ़ा। पांच पांच वर्ष में 25 रुपए बढ़ रहा है तो एक वर्ष में कितना बढ़ा? पांच रुपए बढ़ा। और किस पे बढ़ रहा है? 100 पे बढ़ रहा है। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आप डायरेक्ट बोल सकते हैं क्या हो जाएगा, पांच बढ़ा, किससे बढ़ा? 100 से बढ़ा गुने 100, तो 100 से 100 कैंसिल हो जाएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होगा वो फाइव परसेंट हो जाएगा। आप डायरेक्ट बोल सकते हैं एक वर्ष में पांच रुपए बढ़ रहा है, 100 पे बढ़ रहा है, तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं फाइव परसेंट। इसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, इतना सब करने की कोई जरूरत नहीं है, बस हम आप लोगों को समझाने के लिए लिखे हैं। बस आप यहीं पे देखते हैं पांच वर्ष में स्वयं का पांच बटा चार, तो आप इसको सिंपल कैसे करते, देखिएगा सिंपल आपको करना है। देखिए मान लीजिए जो प्रिंसिपल है सौ रुपए है, जो अमाउंट क्या हो गया दोस्तों, सौ का पांच बटा चार गुना, पांच बटा चार का मतलब चार से कटेगा, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, सौ से ध्यान दीजिए क्या हो गया, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, सौ से एक सौ पच्चीस हुआ, बढ़ा कितना, पांच वर्ष में पच्चीस रुपए बढ़ा है, तो एक वर्ष में कितना बढ़ेगा, पांच रुपए। किस पे बढ़ रहा है, इसी पे तो बढ़ रहा है, इसी पे तो बढ़ रहा है। देखिएगा याद रखिएगा, जो simple interest होता है, जो साधारण ब्याज होता है, प्रतिवर्ष समान रूप से बढ़ता है। पांच रुपए इधर बढ़ा पहले साल, दूसरे वर्ष भी पांच रुपए, तीसरे वर्ष भी पांच रुपए, चौथे वर्ष भी पांच रुपए, पांचवें वर्ष भी पांच रुपए, पांच वर्ष में पच्चीस रुपए बढ़ा तो एक वर्ष में कितना बढ़ रहा है, पांच रुपए बढ़ रहा है। किस पे बढ़ रहा है, सौ पे बढ़ रहा है, तो सौ का पांच क्या होता है, फाइव परसेंट। आप डायरेक्ट आंसर देंगे, कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस हम आप लोगों को समझाने के लिए ये सब लिख रहे हैं ताकि आप सब स्टूडेंट समझ सके। चलिए बताए समझ में आया कि नहीं? चलिए हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे आप सब student, question number twelve. Question number twelve देखिएगा, question number twelve, question number twelve काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व यानी बारह, हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है, अमित ने सुमित को कुछ धन साधारण ब्याज पर दो वर्ष के लिए उधार दिया। अवधि की अंत में सुमित ने पांच बटा चार गुना धन वापिस किया, ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। इसका आंसर आप लोग दे सकते हैं, बताएं। कुछ नहीं करना है। देखिए दो लोग हैं, कौन है, अमित है, सुमित है। अमित ने सुमित को कुछ धन साधारण ब्याज पर दो वर्ष के लिए उधार दिया। अवधि के अंत में सुमित ने हाँ सुमित ने पांच बटा चार गुना धन वापस किया। देखिएगा यहाँ पे कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। आप सभी मान लीजिए प्रिंसिपल सौ रुपए था, यानी सौ रुपए। देखिए अमित ने क्या किया, सुमित को सौ रुपए दिया। सुमित ने क्या किया, अमाउंट, यानी कि इसमें क्या किया, हाँ अमाउंट जो वापस किया वो इसका क्या किया, पांच बटा चार गुना धन वापस किया। मतलब कहने का मतलब है जो अमाउंट है, हाँ बहुत अच्छे कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, जो अमाउंट दिया मतलब उसमें ब्याज भी जोड़ के दिया है दो वर्ष के लिए। अवधि के अंत में यहां पे कह रहा है पांच बटा चार गुना धन वापस किया, ब्याज की दर ज्ञात कीजिए। कुछ नहीं करना है, वो अमाउंट जो दिया वो क्या किया, इसका पांच बटा चार गुना, मतलब पांच बटा चार गुना क्या होगा, चार से कटेगा पच्चीस बार में, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस रुपए वापस किया। ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट। देखिए अमित ने सुमित को कुछ धन दिया, मतलब मान लीजिए सौ रुपए दिया और दो वर्ष में क्या किया, एक सौ पच्चीस रुपए वापस किया। तो कितना ज्यादा दिया, यहां से आप निकाल सकते हैं simple interest. Simple interest क्या है दोस्तों, देखिए अमाउंट में से प्रिंसिपल घटा देंगे simple interest, 125 में से 100 घटा देंगे 25, 25 रुपए ही तो ज्यादा दे रहा है, तो 25 रुपए simple interest हो गया। टाइम दोस्तों दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है कितना, टाइम दिया हुआ है यहां पे देखिए दो वर्ष, और रेट ऑफ इंटरेस्ट आर पूछ रहा है। हाँ तो आप ऐसे बोल सकते हैं दो वर्ष में 25 रुपए, तो एक वर्ष में कितना, एक वर्ष में कितना, साढ़े बारह रुपए, और सौ पे साढ़े बारह मिल रहा है, साढ़े बारह परसेंट डायरेक्ट बोल सकते हैं। लेकिन आपको ज्यादा नहीं समझ में आ रहा है तो आप एसआई बराबर लिख सकते हैं पी आर टी अपान हंड्रेड, ये लिख सकते हैं। एसआई क्या है, एसआई simple interest क्या है, 25 है, प्रिंसिपल क्या है, 100 है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है, टाइम दो वर्ष है और बटा 100, तो 100 से 100 कैंसिल, दो से ये कटेगा 25, साढ़े बारह बार में, हाँ यानी कि 25 बटा दो मतलब 12.5। आर बराबर क्या होगा, आर बराबर होगा बारह दशमलव पांच परसेंट। अब इसको आपको इतना नहीं करना है, आप यहीं पे कर सकते थे। देखिए मेथड टू अगर आप करते एकदम शॉर्ट में, सौ रुपए है, सौ रुपए दिया, अमित ने सुमित को सौ रुपए दिया और ये इसको वापस कितना किया, ये इसको वापस कितना किया, इसका पांच बटा चार, यानी सौ का पांच बटा चार क्या होगा, चार से कटेगा पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस रुपए इसको वापस कर दिया। ठीक है, तो कितना ज्यादा दिया है, पच्चीस रुपए दिया है। कितने वर्ष में, दो वर्ष में, दो वर्ष में पच्चीस रुपए, तो एक वर्ष में क्या होगा, पच्चीस बटा का दो यानी कि twelve point five percent, twelve point five, हाँ या बोल सकते हैं साढ़े बारह रुपए। और किस पे ये दिया है, सौ पे, सौ पे जो ब्याज हुआ आप डायरेक्ट बोलेंगे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा 12.5% होगा।
बताए, समझ में आया कि नहीं? समझ में आया कि नहीं? बताइए एक बार आप सभी स्टूडेंट, प्रश्न में कुछ भी नहीं है। हाँ, सौ का पांच बटा चार गुना निकाल लेना, एक सौ पच्चीस आ रहा है, सौ का एक सौ पच्चीस हो गया। कितने वर्ष में हुआ है सौ का एक सौ पच्चीस? दो वर्ष में। कितना बढ़ा है ब्याज, कितना बढ़ा है? पच्चीस रुपए बढ़ा है, दो वर्ष में बढ़ा है, तो एक वर्ष में कितना बढ़ेगा? साढ़े बारह बढ़ेगा। कितने पे बढ़ा है? सौ रुपए पे बढ़ा है, तो डायरेक्ट बोलेंगे साढ़े बारह परसेंट। समझ में आया कि नहीं? एक बार बताया आप सभी स्टूडेंट, समझ में आया कि नहीं? अच्छा, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे। ये जो क्वेश्चन है हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन है, आठ सौ रुपए की राशि तीन वर्षों में साधारण ब्याज पर नौ सौ बीस रुपए हो जाती है। यदि दर तीन परसेंट प्रतिवर्ष बढ़ा दी जाती है तो समान अवधि में वह धनराशि कितनी हो जाएगी? ध्यान दीजिएगा, इसमें ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिएगा, आठ सौ रुपए की धनराशि नौ सौ बीस रुपए हो गई। ध्यान दीजिए, आठ सौ रुपए की, ध्यान दीजिए, यहां पे मान लेते हैं जो प्रिंसिपल है वो आठ सौ रुपए है, ठीक है। हाँ, टाइम क्या है? टाइम दिया हुआ है तीन वर्ष। टाइम कितना है? तीन वर्ष। अमाउंट कितना हो गया? अमाउंट कितना हो गया? नौ सौ बीस। ध्यान दीजिएगा, अमाउंट कितना हो गया? नौ सौ बीस। ध्यान दीजिए कितने में, साधारण ब्याज के दर पे नौ सौ बीस हो गया। नौ सौ बीस हो गया। कितने वर्ष में हुआ है? तीन वर्ष में हुआ है। तो एसआई निकाल सकते हैं। एसआई बराबर क्या होता है? अमाउंट माइनस प्रिंसिपल। नौ सौ बीस में से आठ सौ घटाएंगे, यानी कि नौ सौ बीस माइनस आठ सौ, तो ये क्या होगा? एक सौ बीस रुपए, ठीक है। एक सौ बीस रुपए एसआई है। हम लोगों से पूछ क्या रहा है? रेट ऑफ इंटरेस्ट। हाँ, रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है और उतने ही अवधि के लिए तीन परसेंट बढ़ा के बताना है कि राशि कितनी हो जाएगी। ये बोल रहा है कुछ नहीं करना है। देखिएगा सिंपल तरीका है, अभी हम आप लोगों को बहुत आसान तरीका बताएंगे, पेन उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, थोड़ा सा समझना है। एसआई बराबर क्या होता है? P R T upon hundred, ठीक है। एसआई कितना है? एक सौ बीस रुपए है, एक सौ बीस रुपए है। हाँ, प्रिंसिपल कितना है? आठ सौ रुपए है। रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है। टाइम क्या है? तीन वर्ष है, बटा का सौ, ठीक है, बटा का सौ। देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा। हाँ, अब देखिएगा आप सभी, आठ तरीके चौबीस, हाँ आठ तरीके चौबीस, हाँ चौबीस पच्चे एक सौ बीस, आप डायरेक्ट कटा सकते हैं, चौबीस पच्चे एक सौ बीस। जो रेट ऑफ इंटरेस्ट आर बराबर क्या होगा? आर बराबर क्या होगा? फाइव परसेंट। आर बराबर क्या होगा? फाइव परसेंट। आर बराबर क्या होगा? फाइव परसेंट। अगर ये पांच परसेंट की जगह पे कह रहे हैं यदि दर तीन परसेंट प्रतिवर्ष बढ़ा दी जाए, पांच से ये क्या कर दिया जाए, अगर प्लस तीन कर दिया जाए, प्लस तीन परसेंट मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर हम कर दे आठ परसेंट तो क्या होगा?
आठ परसेंट कर दे तो क्या होगा, कितने के लिए, तीन वर्ष के लिए, तो आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं। देखिए कुछ नहीं करना है, यहां पे अगर हम एसआई निकाले, ठीक है, यहां पे तो राशि कितनी हो जाएगी पूछ रहे हैं, तो ज्यादा कुछ नहीं, इसका आठ परसेंट निकाल सकते हैं। क्या, आठ सौ का, आठ सौ का आठ परसेंट। आप देखिए समान अवधि, अवधि तीन वर्ष ही है, हाँ आठ का आठ सौ का आठ परसेंट और तीन साल के लिए निकालेंगे तो क्या होगा, चौबीस परसेंट। तो एक वर्ष में आप निकाल सकते हैं आठ परसेंट। ध्यान दीजिएगा आठ परसेंट क्या होगा, चौसठ रुपए होगा एक वर्ष के, और तीन वर्ष के लिए क्या होगा, तीन चौक को बारह, ध्यान दीजिएगा तीन चौक को बारह और तीन छह के अठारह, एक सौ, हाँ तीन चौक, ध्यान दीजिए सॉरी तीन चौक को, हाँ, यहां पे देखिएगा सॉरी तीन चौक को बारह और तीन छह के अठारह, एक उन्नीस, एक सौ बानवे रुपए, एक सौ बानवे रुपए बढ़ेगा, एक सौ बानवे बढ़ जाएगा तो यहां राशि कितनी हो जाएगी, पहले आठ सौ थी और प्लस एक सौ बानवे जुड़ जाएगा ये ब्याज, तो कितना हो जाएगा, नौ सौ बानवे रुपए। हाँ नौ सौ बानवे। अभी सिंपल तरीका बता रहे हैं, ये सब बेसिक तरीका है, समझाने के लिए लिख रहे हैं, ये सब आपको नोट नहीं करना है, ये सब आपको नोट नहीं करना है, अभी हम आप लोगों को समझा रहे हैं। ये गुने तीन क्यों किए, क्योंकि यहां कह रहा है तीन वर्ष के लिए, तीन वर्ष के लिए, तो तीन वर्ष के लिए आप simple interest निकाल सकते हैं और इसमें जोड़ देंगे किसमें, आठ सौ में, तो क्या होगा, एक सौ बानवे आएगा, एक सौ बानवे आ रहा है तो एक सौ बानवे जुड़ेगा आठ सौ में तो नौ सौ बानवे होगा, ठीक है। हाँ ये तो आप समझ रहे हैं, लेकिन आपको क्या इतना करना है, एग्जाम में इतना करना है, नहीं करना है, एग्जाम में आपको इतना नहीं करना है। इसको मिटाते हैं, सिंपल तरीका भी हम आपको बताते हैं, ठीक है, इसे आप लोग समझने के लिए बस लिख लीजिएगा, ठीक है। हाँ चलिए मिटाते हैं और सिंपल तरीका हम आप लोगों को बताते हैं। इतना नहीं करना है आप लोगों को, छोटा सा क्वेश्चन के लिए इतना नहीं करना है। करना क्या है हम आप लोगों को बता रहे हैं, अभी देखिएगा आप सब स्टूडेंट, करना आप लोगों को क्या है, देखिए आठ सौ रुपए की राशि है, ध्यान दीजिएगा, आठ सौ रुपए की राशि है, कितना हो गया, नौ सौ बीस हुआ, नौ सौ बीस हो गया, कितने वर्ष में, तीन वर्ष में कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। अब आपको यह नहीं पता करना है कितने परसेंट पे हुआ, कुछ नहीं पता करना है। देखिएगा कह रहा है दर तीन परसेंट बढ़ा दी जाए प्रतिवर्ष। देखिए साधारण ब्याज में क्या होता है, साधारण ब्याज में क्या होता है आप सब स्टूडेंट बताएं, साधारण ब्याज में क्या होता है। हाँ देखिएगा साधारण ब्याज में क्या होता है, जो राशि होती है, हाँ वो जो simple interest होता है, जो साधारण प्रतिवर्ष उतना ही बढ़ता है। अगर तीन प्रतिवर्ष तीन परसेंट बढ़ा दे और तीन साल के लिए बढ़ाए तो कितना परसेंट बढ़ेगा, कितना परसेंट बढ़ेगा, नौ परसेंट बढ़ जाएगा।
नौ परसेंट बढ़ जाएगा, यानी ये जो राशि है इसमें क्या होगा, नौ परसेंट बढ़ जाएगा। ध्यान दीजिएगा, तीन परसेंट है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, टाइम क्या है, टाइम क्या है, ध्यान दीजिएगा, टाइम तीन वर्ष है और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आर बढ़ाने की बात कर रहा है प्लस तीन परसेंट कह रहा है, तो ये क्या होगा, तीन तरीके नौ परसेंट हो जाएगा। क्या बढ़ेगा, नौ परसेंट इसमें और इंक्लूड हो जाएगा, होगा कि नहीं? तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, आठ सौ का नौ परसेंट निकालना है। आठ सौ का नौ परसेंट निकालेंगे तो आठ नवा बहत्तर या नौ अट्ठे बहत्तर, बहत्तर रुपए और बढ़ जाएगा, यानी प्लस कर लीजिए कितना, बहत्तर रुपए, तो आंसर हो जाएगा नौ सौ बानवे रुपए। यही आंसर हो जाएगा, कुछ नहीं करना है। हाँ देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है क्वेश्चन में, बस इतना ही करना है, क्योंकि तीन परसेंट प्रतिवर्ष बढ़ा दी जाती है, प्रतिवर्ष तीन परसेंट बढ़ाई जा रही है और कह रहा है देखिएगा यहां पे समान अवधि में, समान अवधि मतलब तीन वर्ष में ही, तो तीन वर्ष में कितना बढ़ जाएगा, नौ परसेंट बढ़ जाएगा। हाँ क्या होगा, नौ परसेंट बढ़ जाएगा, समझ में आया ना? तो आठ सौ का नौ परसेंट निकाल के जोड़ दीजिए, बहत्तर रुपए इसमें और ऐड कर देंगे, नौ सौ बीस में बहत्तर, नौ सौ बानवे हो जाएगा। डायरेक्ट आंसर, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, पेन उठाने की जरूरत ही नहीं है। चलिए समझ में आ गया है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा आप सब स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह भी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिएगा, सिंपल तरीका इसके लिए भी बताएंगे। नौ सौ रुपए की राशि चार वर्षों में साधारण ब्याज पर बारह सौ साठ रुपए हो जाती है। यदि दर दो परसेंट प्रति वर्ष घटा दिया जाए तो समान अवधि में यह राशि कितनी हो जाएगी? अवधि क्या है, समान है, चार वर्ष में ही अगर दर दो परसेंट घटा दे तो क्या हो जाएगा, राशि कितनी हो जाएगी? देखिएगा सिंपल तरीका, पहले वाला जो अगर आप तरीका लगा रहे हैं तो नौ सौ रुपए कितना हो गया, बारह सौ, बारह सौ साठ, ध्यान दीजिए बारह सौ साठ हुआ, यानी नौ सौ बारह सौ साठ हुआ कितने वर्ष में, चार वर्ष में हुआ, चार वर्ष में हुआ है, ध्यान दीजिएगा बारह सौ साठ रुपए में कितना बढ़ा है, नौ सौ से बारह सौ साठ हुआ यानी तीन सौ साठ, चार वर्ष में कितना बढ़ा है, तीन सौ साठ, तो एक वर्ष में नब्बे रुपए बढ़ा, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाल सकते हैं, नब्बे रुपए बढ़ा, किस पे बढ़ा है, नौ सौ पे बढ़ा है, और गुने सौ करेंगे, ठीक है, हाँ गुने सौ करेंगे तो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, नौ दहा में नब्बे, समझ रहे हैं, यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है दस परसेंट है। अभी क्या कितना परसेंट बढ़ा है, दस परसेंट, कह रहे हैं दो परसेंट कम कर दी जाए, मतलब आठ परसेंट पे ये राशि कितनी हो जाएगी, तो क्या हो जाएगी, आठ परसेंट पे क्या हो जाएगी, इसका आठ परसेंट ध्यान दीजिएगा, हाँ आठ परसेंट एक वर्ष का निकालेंगे, चार और चार बार निकालेंगे क्योंकि चार वर्षों में बढ़ेगा ना, हाँ तो चार वर्षों में कितनी होगी अगर दो परसेंट गिरा दे तो, क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का? देखिए ज्यादा कुछ करने की इसमें जरूरत ही नहीं है, सिंपल तरीका अभी हम आप लोगों को बताए वही करना है। आठ परसेंट हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट की दर से, ध्यान दीजिएगा। तो इसमें नौ सौ का, नौ सौ का आप सभी स्टूडेंट क्या कर सकते हैं, हाँ नौ सौ का क्या कर सकते हैं, आठ परसेंट निकालेंगे, नौ सौ का आठ परसेंट निकालेंगे तो नौ अठे बहत्तर, क्या होगा, बहत्तर रुपए। किसने के लिए, एक वर्ष के लिए। और यहां चार वर्ष के लिए क्या होगा, गुने चार कर लेंगे तो चार दुना के आठ और चार सत्ते अट्ठाईस, चार सत्ते अट्ठाईस यानी दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी नौ दो ग्यारह सौ अट्ठासी। हाँ तो आप जोड़ सकते हैं 900 और दो सौ अट्ठासी, ग्यारह सौ अट्ठासी हो जाएगा। ग्यारह सौ अट्ठासी आ रहा है, बहुत अच्छे। अब देखिए यहां पे अभी आप लोगों को तरीका बता रहे हैं, इतना आप लोगों को नहीं सोचना है, इतना दिमाग लगाने की कोई जरूरत ही नहीं है। प्रश्न के लिए इतना दिमाग नहीं लगाना है। देखिएगा सिंपल तरीका हम आप लोगों को बता रहे हैं। नौ सौ रुपए क्या हुआ है, बारह सौ, बारह सौ साठ हुआ है, बारह सौ साठ हुआ है। कितने परसेंट पे हुआ है ये नहीं निकालना है। दो परसेंट, हाँ दो परसेंट प्रतिवर्ष क्या कर रहा है, घटा दिया जाता है, तो समान अवधि में राशि कितनी हो जाएगी। देखिएगा दो परसेंट घटाना है तो चार वर्ष के लिए घटाएंगे तो क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, दो परसेंट घटाना है, ये रेट ऑफ इंटरेस्ट टू परसेंट है, माइनस करना है, टाइम क्या है, चार वर्ष है, तो चार दुना के आठ परसेंट, आठ परसेंट आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो नौ सौ का आठ परसेंट क्या होगा, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट यहां पे नौ सौ का आठ परसेंट, ध्यान दीजिएगा, नौ सौ का, नौ सौ का ध्यान दीजिएगा, हाँ दो सेकेंड समझने का प्रयास करिए, पिछला क्वेश्चन गलत हुआ था क्या, एक बार देख लीजिएगा। नौ सौ का आठ परसेंट, नौ सौ का आठ परसेंट, सॉरी आठ परसेंट मतलब आठ बटा का सौ, हाँ गलत नहीं हुआ था, नौ अठे बहत्तर, बहत्तर रुपए माइनस करेंगे, किसमें से, इसमें से, इसी में से तो माइनस होगा, इसी में से माइनस होगा। देखिएगा कुछ भी आया इसी में से तो आपको दो परसेंट माइनस करना है। तो बात पिछले वाले में क्या किए थे, पिछला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा थोड़ा सा, पिछले क्वेश्चन में क्या कर रहा था, बढ़ाने की बात कर रहा था, तीन परसेंट दर से बढ़ाने की तो प्लस किए थे इसमें, और इस वाले में क्या कर रहा है, दो परसेंट घटाने की बात कर रहा है, तो बहत्तर रुपए माइनस करेंगे तो देखिए दस में से दो जा आठ, और यहां पे आपका क्या होगा पंद्रह, पंद्रह में से सॉरी हाँ पंद्रह में से सात जा आठ सात पंद्रह होता है आठ, और यहां पे हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह सौ अट्ठासी हो जाएगा। वो धनराशि कितनी हो जाएगी, वह राशि कितनी हो जाएगी, ग्यारह सौ अट्ठासी। आंसर आप लोगों का क्या रहा है बताएं आप लोग, एकदम सिंपल है, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे आप लोग। यहां पे बस आप लोगों को देखना क्या है, समझना क्या है, यदि दर दो परसेंट प्रतिवर्ष घटा दिया जाए, दो परसेंट प्रतिवर्ष घटा दिया जाए, चार वर्ष अगर घटेगा तो कितना परसेंट घटेगा? दो परसेंट गुने चार यानी आठ परसेंट घटेगा। किस पे घटेगा? किसका आठ परसेंट? नौ सौ का ही तो आठ परसेंट, तो नौ सौ का आठ परसेंट होगा क्या? बहत्तर। बारह सौ साठ में से बस बहत्तर घटा लीजिए, ग्यारह सौ अट्ठासी आंसर आएगा। बताइए समझ में आया कि नहीं? एक बार कमेंट करके आप लोग बताएँ, समझ में आ गया है तो यस सर कमेंट करिए। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन अगले क्लास में देखेंगे। ये बताइए समझ में आया कि नहीं? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे तो आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के यूट्यूब चैनल में। हाँ, SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, ऐप पे आप सभी स्टूडेंट का स्वागत है। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट, एक बार कमेंट करके बताइए तो आप सभी स्टूडेंट कैसे हैं? वॉइस क्लियर है, आवाज स्पष्ट है कि नहीं? आप सभी को गुड इवनिंग। जल्दी से आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए और आप सभी स्टूडेंट कॉपी पेन लेके बैठेंगे और आप सभी स्टूडेंट नोट भी करेंगे, ठीक है। हाँ, simple interest का ये क्लास थ्री है, इसके पहले क्लास वन और क्लास टू हम करा चुके हैं। उम्मीद करते हैं पीछे वाली क्लास का आप लोग रिवीजन और प्रैक्टिस बहुत ही अच्छे तरीके से किए होंगे और सारे क्वेश्चन आप लोग पढ़ के आए होंगे। ध्यान दीजिए, simple interest यानी साधारण ब्याज का दोस्तों ये क्लास थ्री है। हम आप लोगों को बताना चाहेंगे simple interest यानी साधारण ब्याज में हम दो क्लास पहले करा चुके हैं, क्लास वन और क्लास टू। क्लास वन में बेसिक कॉन्सेप्ट बताए हैं, क्लास टू में क्वेश्चन कराए हैं, क्लास थ्री में भी क्वेश्चन कराएंगे। और यहाँ पे जो भी आप लोगों की क्लासें चल रही हैं वो एकदम बेसिक से चल रही हैं, जीरो लेवल से चल रही हैं और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही हैं, तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर आप डेली क्लास को ज्वाइन कर रहे हैं, अच्छे से पढ़ रहे हैं, तो आपको सारी चीजें एकदम अच्छे से समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो डेली क्लास को ज्वाइन करिए, मन लगा के पढ़िए, ठीक है, क्योंकि एकदम बेसिक से आपको कोई पढ़ाएगा नहीं और यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है तो आप लोग सीखिए, समझिए, नोट करिए, प्रैक्टिस करिए, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को आगे हम कंटिन्यू करते हैं, आगे हम क्वेश्चन देखेंगे। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट आगे क्वेश्चन देखेंगे, आप सभी स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर पंद्रह। इससे पहले हम आप लोगों को बता दें एक से लेके चौदह तक क्लास वन और क्लास टू में, क्लास वन और क्लास टू में क्वेश्चन करा चुके हैं, तो पीछे वाला क्वेश्चन भी आप लोग जरूर देखिएगा और जो भी नया चैप्टर स्टार्ट होता है तो उसे आप लोग अच्छे से समझने का प्रयास करिए। हाँ ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन देखिए आप सभी स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह काफी इंपॉर्टेंट है और देखिएगा समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है, एक राशि साधारण ब्याज की किसी दर पर चार वर्षों के लिए रखी गई, यदि उसे तीन परसेंट अधिक दर पर रखा जाता तो इस पर चौदह सौ चालीस रुपए अधिक मिलते, राशि कितनी है, वो राशि कितनी है ये आप लोगों को बताना है। तो क्वेश्चन को एक बार समझिए तो देखिए बोल रहा है एक राशि साधारण ब्याज की किसी दर पर चार वर्षों के लिए रखी गई, यदि उसे तीन परसेंट अधिक दर पे रखा गया होता, यानी तीन परसेंट क्या कर दिया होता, बढ़ा के रखा गया होता, तो इस पे चौदह सौ चालीस रुपए क्या होता, अधिक मिलता। क्या होता, चौदह सौ चालीस रुपए, तीन परसेंट अधिक दर पे रखा गया होता, कितने वर्ष के लिए, चार वर्षों के लिए, ठीक है, चार वर्षों के लिए, ध्यान दीजिएगा। तो 1440 रुपए अधिक मिलता, राशि कितनी है, ज्यादा कुछ करने की इसमें जरूरत नहीं है। कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं बहुत अच्छे। देखिए तीन परसेंट अधिक और चार वर्ष के लिए, यानी कि चार गुने तीन परसेंट मिलके ये क्या हो जाएगा, बारह परसेंट, यानी बारह परसेंट हमें क्या होता, अधिक मिलता। क्या होता, बारह परसेंट अधिक मिलता। परसेंटेज में बात करें तो तीन परसेंट अधिक और चार वर्ष के लिए कितना परसेंट अधिक होता, बारह परसेंट। तो और रुपए में कितना अधिक मिल रहा है दोस्तों, चौदह सौ चालीस, यानी एक हजार चार सौ चालीस। तो कह सकते हैं दोस्तों बारह परसेंट बराबर बारह परसेंट बराबर एक हजार चार सौ चालीस यानी चौदह सौ चालीस। तो हंड्रेड परसेंट वो राशि आप बता सकते हैं, राशि क्या होगा, हंड्रेड परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, चौदह सौ चालीस बटा का बारह और गुने क्या होगा, सौ, यही होगा। बस इसको कटाइए, आंसर आ जाएगा। बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, तो ये बारह बार में जाएगा और ये जीरो, एक सौ बीस गुने सौ करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ बीस और ये दो जीरो, यानी आंसर होगा बारह हजार रुपए। वो राशि क्या होगा, वो राशि होगी दोस्तों बारह हजार। हाँ, कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, बस आपको ये देखना है तीन परसेंट अधिक होता तो कितना होता बताइए, तीन परसेंट अधिक होता और चार वर्ष के लिए तो तीन चौको बारह परसेंट, यानी टोटल बारह परसेंट अधिक मिलेगा। और राशि जो है रुपए में कितना अधिक हो रहा है, चौदह सौ चालीस। तो राशि यानी हंड्रेड परसेंट का मान बताना है, तो बारह हजार आंसर होगा। और बारह हजार आप सभी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, कुछ स्टूडेंट का बारह सौ भी आ रहा है। हाँ, थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे, बारह सौ होगा कि बारह हजार होगा। कुछ स्टूडेंट बारह सौ कमेंट कर रहे हैं, तो आप लोग थोड़ा सा समझिए, ऑप्शन में बारह सौ भी रहता है, तो ऐसी गलती करेंगे तो गलती कर बैठेंगे, ठीक है। हाँ, आंसर होगा बारह हजार, आंसर होगा क्या, बारह। देखिए बारह से बारह बार में कटा एक जीरो, अब ये एक सौ बीस में दो जीरो से क्या करना है, सौ से गुना करेंगे तो दो जीरो हो जाएगा, बारह हजार होगा, बारह सौ नहीं होगा। बारह सौ जितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं सुधार करें आप लोग, अभी से सुधार करना सीखेंगे तभी आगे चल के क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे और सही आंसर देंगे, क्योंकि अभी से गलतियां करने लगेंगे तो आगे चल के दिक्कत होंगी। क्वेश्चन ऑप्शन में क्या रहता है, बारह सौ भी रहता है, बारह हजार भी रहता है, बारह सौ बारह भी रहेगा, तो क्या बारह सौ आंसर देंगे? नहीं। उम्मीद करते हैं समझ रहे हैं, ठीक है। चलिए हाँ, अब आप लोगों का आंसर सही आ रहा है बारह हजार, बारह हजार, ठीक है, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं इस क्वेश्चन को आप लोग समझ गए होंगे बहुत अच्छे तरीके से। ऐसे क्वेश्चन आए तो कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है, डायरेक्ट गुना करना है, देखना है, कंपेयर करना है, आंसर देना है, ठीक है।
एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 16, क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा। 16 क्वेश्चन क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कितने वर्षों में एक धनराशि 5% प्रति वर्ष के साधारण ब्याज की दर पर स्वयं की तिगुनी हो जाएगी। स्वयं की क्या हो जाएगी, तिगुनी हो जाएगी, मतलब तीन गुनी होगी। देखिए कह रहा है कितने वर्षों में, यहां हम लोगों से पूछा क्या है, टाइम पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, टाइम। और रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है एक धनराशि 5% प्रति वर्ष। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, 5% है। ध्यान दीजिएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, 5% है। हाँ ध्यान दीजिएगा, आर क्या है, आर 5%। देखिए, और कह रहे हैं साधारण ब्याज की दर से स्वयं की तीन गुनी होगी। प्रिंसिपल नहीं दिया है तो प्रिंसिपल मान लीजिए 100 रुपए, 100 रुपए क्या किए मान लिए, 100 रुपए प्रिंसिपल। और ये अमाउंट क्या हो जाएगा, कितने वर्षों में, 5% की दर से स्वयं की तीन गुनी, मतलब 100 रुपए प्रिंसिपल है तो क्या हो जाएगा, 300 हो जाएगा। ठीक है, तो एसआई क्या होगा, simple interest क्या होगा, प्रिंसिपल। देखिएगा प्रिंसिपल को अमाउंट में से घटाएंगे, देखिएगा अमाउंट में क्या होता है, मूलधन और ब्याज। तो इसमें से अगर हम मूलधन घटा दे तो ब्याज आएगा। एसआई क्या होगा बताइएगा, एसआई क्या होगा, अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, 300 में से 100 घटाएंगे 200। तो यहां पे आप टी निकाल सकते हैं। देखिए टी, देखिए कुछ नहीं करना है, सिंपल फार्मूला है। देखिएगा क्या फार्मूला है, एसआई बराबर पी आर टी अपान हंड्रेड, ये है। देखिएगा simple interest कितना मिल रहा है, 200 रुपए, क्योंकि तीन गुना हो रहा है। देखिएगा 100 300 हो जा रहा है तो ब्याज कितना बढ़ा, 200 रुपए। देखिए 200 रुपए, प्रिंसिपल क्या है, 100 रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, अच्छा रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया हुआ है 5%, टाइम निकालना है और बटा का 100, यही तो है, यहां से टाइम निकाल सकते हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड, कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। 100 से 100 कैंसिल, 5 चौक को 20 और ये 0 40। तो टी बराबर क्या होगा, टी बराबर क्या होगा, 40 वर्ष। कितने वर्ष में होगी दोस्तों, हाँ 5% की प्रतिवर्ष की दर से कितने वर्ष में होगी, 40 वर्ष में। समझिएगा, वर्ष टाइम बताना है, 40 वर्ष आंसर होगा। ठीक है, हाँ 40 वर्ष आंसर होगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। ठीक है, हाँ अब देखिए ये रहा दोस्तों क्या, बेसिक मेथड, यानी कि मेथड वन, ये रहा मेथड वन। अब मेथड टू देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, मेथड टू देखिए, मेथड टू, मेथड टू में क्या करेंगे, ज्यादा कुछ नहीं करना है। कह रहा है कितने वर्षों में एक धनराशि 5% प्रति वर्ष के साधारण ब्याज की दर से स्वयं की तीन गुनी होगी। मतलब 100 रुपए क्या हो जाए, 300 रुपए हो जाए, 100 रुपए क्या हो जाए, 300 रुपए हो जाए। तो इस पे ब्याज कितना बढ़ा, ब्याज कितना बढ़ा, 200 रुपए, ब्याज कितना बढ़ा, 200 रुपए। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? पांच परसेंट, मतलब एक वर्ष में सौ रुपए का पांच परसेंट क्या होगा? सौ रुपए का पांच परसेंट क्या होगा? पांच रुपए। यानी एक वर्ष में अगर पांच रुपए बढ़ रहा है, एक वर्ष में पांच रुपए बढ़ रहा है, तो ये कितने वर्ष में दो सौ रुपए बढ़ेगा? यही तो कहना है, यही तो कहना है। तो आप देखेंगे पांच चौको बीस, इधर कितना हो रहा है? गुने चालीस, यानी चालीस वर्ष में, ध्यान दीजिएगा चालीस वर्ष में, तो इधर भी गुने क्या करेंगे? चालीस, तो आंसर क्या होगा? चालीस वर्ष, यही आंसर हो जाएगा। हाँ देखिए आप ऐसे भी कर सकते हैं, हाँ बहुत अच्छे, एक वर्ष में निकाल सकते हैं, बहुत अच्छे, एकदम सही। देखिए पांच परसेंट प्रति वर्ष मतलब एक वर्ष में पांच परसेंट, तो सौ का पांच परसेंट क्या होगा? पांच रुपए, यानी एक वर्ष में पांच रुपए बढ़ा और यहां पे ब्याज कितना बढ़ा है? दो सौ, तो दो सौ रुपए कितने वर्ष में बढ़ेगा? चालीस वर्ष में। हाँ पांच से भाग करके देख सकते हैं, चालीस वर्ष में बढ़ा है। हाँ देखिए चालीस गुना है तो इधर होगा गुने चालीस, यानी चालीस वर्ष में, ठीक है। हाँ पांच का चालीस गुना दो सौ होता है, तो इधर भी एक का चालीस गुना चालीस वर्ष होगा। देखिएगा आप यहां पे क्या बोला है, स्वयं का तिगुनी, यहां कह रहे हैं कितने दर पर स्वयं का तिगुनी, यहां स्वयं का है, स्वयं तिगुनी हो, ठीक है, स्वयं का तिगुनी मतलब सौ का तीन सौ बोल रहा है, तीन गुना करना है, ठीक है। हाँ यहां पे देखिएगा माने थे सौ रुपए तो अमाउंट क्या हो जाए तीन सौ, तो ऐसा ही क्या होगा दो सौ। Simple interest कितना बढ़ा दो सौ, सौ रुपए तीन गुना होगा तो क्या होगा तीन सौ होगा, तो ब्याज कितना बढ़ा दो ही सौ तो बढ़ा। तो एक वर्ष में पांच परसेंट, प्रति वर्ष पांच परसेंट है, तो दो सौ रुपए कितने वर्ष में बढ़ेगा, यानी पांच का चालीस गुना दो सौ है तो एक वर्ष का चालीस गुना होगा चालीस, समझ रहे हैं? इधर भी गुने चालीस, इधर भी गुने चालीस, समझ में आ रहा है कि नहीं बताए एक बार कमेंट करके। हाँ बेसिक तरीका भी हम आप लोगों को बताए हैं। चलिए उम्मीद करते हैं समझ गए। हाँ ऐसा नहीं है कि आपको एक ही करना है, दोनों समझना है। ये आसान है, ये वाला मेथड टू पे थोड़ा सा फोकस करेंगे, ये भी सिंपल है लेकिन इस पे थोड़ा सा फोकस करिए। इसमें क्या होता है, ज्यादा कुछ करना नहीं होता है, डायरेक्ट आंसर होता है, आता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, क्वेश्चन नंबर अठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह आप लोग देखेंगे, ध्यान से देखेंगे और समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिएगा क्वेश्चन है, साधारण ब्याज की दर से कोई राशि सात वर्षों में दो गुनी हो जाती है, उतनी ही राशि उसी ब्याज दर पर कितने वर्षों में चार गुनी हो जाएगी? क्या बोल रहा है देखिए, साधारण ब्याज की दर से कोई राशि सात वर्ष में दो गुनी हो गई, उतनी ही राशि, राशि उतनी ही है, और कह रहा है उसी ब्याज दर पे राशि जो प्रिंसिपल है समान है, रेट ऑफ इंटरेस्ट भी समान रहे, तो कितने वर्ष में चार गुनी होगी बताइए। तो इसका आंसर दीजिए तो। और सभी स्टूडेंट गलत आंसर देंगे, मुझे पता है, एक दो परसेंट स्टूडेंट सही आंसर देते हैं। देखिए सात वर्ष में क्या हो गया है, दो गुना हुआ है, दो गुना हुआ है, तो कितने वर्ष में चार गुना होगा? देखिए सिंपल तरीका, अब आप लोगों को समझना है। अगर आप ऐसे करते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे करते हैं, सात वर्ष में दो गुना हो गया तो कितने वर्ष में चार गुना होगा, तो बोल देते हैं चौदह वर्ष, ठीक है। तो ऐसे नहीं करना है आप लोगों को, अगर ऐसे आंसर दे रहे होंगे हाँ तो गलत है। बहुत अच्छे आंसर आ रहा है, यानी समझ रहे हैं। देखिएगा हाँ करना कैसे, तरीका मेथड वन, मेथड वन इसके लिए सिंपल है। देखिए सौ रुपए क्या हो गया, ध्यान दीजिएगा, सौ रुपए क्या हुआ, दो गुना हुआ मतलब दो सौ रुपए हुआ। सौ रुपए क्या हुआ, दो सौ। कुछ स्टूडेंट चौदह वर्ष दे रहे हैं, देखिए समझिएगा, दो सौ हुआ, ब्याज कितना बढ़ा, सौ रुपए बढ़ा। कितने वर्ष में बढ़ा, ये कितने वर्ष में हुआ है, सात वर्ष में। सात वर्ष में क्या हुआ है, सात वर्ष में कितना बढ़ा, सौ रुपए। तो बोल रहा है उसी राशि ब्याज दर पर कितने वर्षों में चार गुनी होगी। चार गुनी होने का मतलब सौ रुपए, ध्यान दीजिएगा कितने वर्षों में चार सौ होगा, मतलब ब्याज कितना बढ़ेगा यहां पे, तीन सौ बढ़ेगा। कितने वर्ष में, देखिए सात वर्ष में क्या हुआ, सात वर्ष में सौ रुपए बढ़ा, तो कितने वर्ष में तीन सौ बढ़ेगा, ये बताना है आप लोगों को। मैक्सिमम स्टूडेंट सही जा रहे हैं, हम सोचे आप लोग गलत देंगे, लेकिन सही आंसर आप लोग दे रहे हैं, बहुत अच्छे, एकदम सही। हाँ कुछ स्टूडेंट गलत आंसर दे रहे हैं, चौदह बता रहे हैं। देखिए सात वर्ष में हुआ क्या है, देखिएगा सात वर्ष में सौ ही रुपए बढ़ा है ना, और चार गुना होने का मतलब तीन सौ रुपए ब्याज बढ़ेगा, तो कितने वर्ष में तीन सौ, तो सौ का क्या है गुने तीन है, तो सात का क्या होगा गुने तीन, यानी आंसर क्या होगा, आंसर क्या होगा यहां पे, यहां पे आंसर क्या होगा, गुने तीन करेंगे तो इक्कीस, आंसर होगा इक्कीस वर्ष। आंसर क्या होगा, इक्कीस वर्ष, यही आंसर हो जाएगा। हाँ देखिए आप समझ सकते हैं, सात वर्ष में सौ रुपए, तो कितने वर्ष में तीन सौ, तो सौ तिहाई तीन सौ, तो सात त्रिक इक्कीस, आंसर देंगे इक्कीस वर्ष। कुछ भी नहीं करना है, पेन उठाने की कोई जरूरत नहीं है। उम्मीद करते हैं आप सब स्टूडेंट समझ गए हैं बहुत अच्छे तरीके से, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है, ठीक है। हाँ बस आप ऐसे करेंगे तुरंत आपको आंसर दिखेगा, ठीक है, एकदम सही है। आप सभी स्टूडेंट, जितने स्टूडेंट इक्कीस वर्ष दे रहे हैं, बताइए समझ में आया कि नहीं? हाँ चलिए एकदम सही। देखिए अब इसमें बेसिक तरीका आपको नहीं लगाना है, बेसिक लगाएंगे कंफ्यूजन ज्यादा होगा, ठीक है। हाँ बेसिक तरीका नहीं लगाना है, बस आपको ये देखना है सौ रुपए दो सौ हुआ मतलब दो गुना हुआ, कितने वर्ष में, सात वर्ष में, बढ़ा कितना सौ रुपए, तो तीन तीन सौ बढ़ेगा ब्याज, यानी कि चार गुना होगा कितने वर्ष में, ब्याज क्या बढ़ेगा, तीन सौ ही तो बढ़ेगा। तो अगर सात वर्ष में सौ रुपए बढ़ रहा है तो तीन सौ कितने वर्ष में बढ़ेगा, देखिएगा सौ गुने तीन तीन सौ, सात गुने तीन इक्कीस वर्ष, आंसर होगा इक्कीस वर्ष। बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं समझ गए।
हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 देखिए तो क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19 हम आप लोगों को बता दें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, अच्छे से देखेंगे और समझेंगे। देखिए, एक निश्चित राशि साधारण ब्याज की दर से पांच वर्षों में स्वयं की दोगुनी हो, हो जाती है। समान साधारण ब्याज दर से वह कितने वर्षों में स्वयं की सोलह गुना हो जाएगी? आंसर दीजिए तो इसका, इसका आंसर आप लोग देंगे। हाँ, इस क्वेश्चन देखिए, एक निश्चित राशि देखिएगा, एक निश्चित राशि साधारण ब्याज की दर से पांच वर्षों में स्वयं की दोगुनी हो जाती है। समान साधारण ब्याज दर से वह कितने वर्षों में, यानी राशि वही है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी वही है, और कितने वर्ष में सोलह गुना होगा ये बताना है। तो इस क्वेश्चन के लिए बताए तो आप लोग कमेंट करके क्या आंसर होगा इसका। बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ देखिए, पांच वर्ष में दो गुना, कुछ नहीं करना है। पांच वर्ष में स्वयं का क्या हुआ है? स्वयं का, स्वयं का दो गुना हुआ है, मतलब सौ रुपए क्या हो गया? दो सौ रुपए हो गया। देखिएगा आप सब स्टूडेंट समझिएगा, सौ रुपए क्या हो गया? दो सौ रुपए हो गया। तो ब्याज इस पे बढ़ा कितना? सौ से दो सौ हुआ, बढ़ा कितना? सौ रुपए बढ़ा। कितने वर्ष में बढ़ा है ये? कितने वर्ष में? पांच वर्ष में। कितने वर्ष में? पांच वर्ष में क्या हुआ है? सौ रुपए बढ़ा है। समझ में आ रहा है? पांच वर्ष में क्या हुआ है? सौ रुपए बढ़ा है। पांच वर्ष में सौ रुपए बढ़ा है। कह रहे समान साधारण ब्याज दर से वह कितने वर्षों में स्वयं की सोलह गुना होगा, यानी सौ रुपए क्या हो जाए? सोलह गुना मतलब सोलह सौ हो जाए। तो ब्याज कितना बढ़ेगा यहां पे आप लोग बताइए। देखिए सौ अगर सोलह सौ हो रहा है तो ब्याज कितना बढ़ेगा? पंद्रह सौ बढ़ेगा, पंद्रह सौ। तो पांच वर्ष में सौ रुपए हुआ तो कितने वर्ष में ये पंद्रह सौ होगा बताइए। सौ का कितना गुना है पंद्रह सौ? पंद्रह गुना, तो पांच का पंद्रह गुना करेंगे। ऐसे देख सकते हैं, ये गुने क्या है? गुने क्या है? पंद्रह। तो इधर भी क्या होगा? गुने होगा पंद्रह, तो पंद्रह पचे क्या होगा? पचहत्तर वर्ष। ये क्या होगा? पचहत्तर वर्ष। आंसर होगा पचहत्तर वर्ष, यही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, question number twenty. Question number twenty देखिए आप सब स्टूडेंट, इसके पहले कौन सा क्वेश्चन था? हाँ क्वेश्चन नंबर उन्नीस हो गया, क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस भी देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से समझेंगे आप सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन है, कोई धनराशि साधारण ब्याज पर तीन वर्षों में आठ सौ चालीस रुपए तथा सात वर्षों में बारह सौ रुपए हो जाती है, मूलधन का मान रुपए में क्या है? मूलधन बताना है, यानी प्रिंसिपल बताना है। देखिएगा, कोई धनराशि साधारण ब्याज पे तीन वर्ष में 840, मतलब 840 तीन वर्ष में हुआ है, इसमें मूलधन भी है और ब्याज भी, दोनों मिल के तीन वर्ष में क्या हुआ है 840, और सात वर्ष में क्या हो जा रहा है 1200 रुपए हो जा रहा है। मूलधन पूछ रहा है, मूलधन का मतलब अगर हम इसमें से तीन वर्ष का ब्याज घटा देंगे तो मूलधन आएगा, यही तो कह रहा है।
हाँ देखिए लेवल जो चल रहा है आप लोगों का जीरो लेवल से चल रहा है, लेवल वन लेवल टू, ऐसे हम क्वेश्चन को सेट करके लाए हैं ताकि पूरा हम आप लोगों को मैथ पढ़ा दे एकदम बेसिक से और आपको कहीं पे भी दिक्कत ना आए। कोई भी चैप्टर स्टार्ट करते हैं, छोटे क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना आए, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे से समझ रहे होंगे। देखिए तीन वर्ष में क्या हुआ है, तीन वर्ष में क्या हुआ है, आठ सौ चालीस रुपए। सात वर्ष में क्या हुआ है, सात वर्ष में क्या हुआ है, बारह सौ रुपए हुआ है, ठीक है। हाँ देखिएगा, अब देखिए इधर तीन से सात हुआ मतलब बढ़ा कितना, चार वर्ष। 840 से 1200 हुआ, बढ़ा कितना, 840 8 जोड़ेंगे 900, 900, 300, 1200, यानी कि 360 रुपए। ध्यान दीजिएगा यहां पे समझना है, चार वर्ष में कितना बढ़ा है, चार वर्ष में ब्याज साधारण ब्याज है, प्रतिवर्ष एक समान बढ़ता है। तो देखिएगा चार वर्ष में बढ़ा कितना है, 360 रुपए, तो एक वर्ष में बढ़ेगा कितना, नब्बे रुपए। कैसे पता, 360 को चार से भाग करेंगे तो चार नौ छत्तीस, नब्बे रुपए। एक वर्ष में कितना, नब्बे रुपए। तो देखिएगा तीन वर्ष में 840 क्या हुआ है, रुपए हो गया है, जो अमाउंट है मिश्रधन है 840 हुआ है। तो तीन वर्ष का इसमें अगर हम ब्याज सिर्फ निकाले तो एक वर्ष का अगर नब्बे रुपए है तो तीन वर्ष का नौ त्रि सत्ताईस यानी दो सौ सत्तर क्या होगा, तीन वर्ष का 270 होगा। हम लोगों को बताना क्या है, अमाउंट, सॉरी प्रिंसिपल बताना है। तो प्रिंसिपल में क्या होता है, ध्यान दीजिएगा। हाँ अमाउंट देखिए प्रिंसिपल आपको बताना है और ये अमाउंट है। अमाउंट में क्या होता है, यहां पे देखिए अमाउंट में क्या होता है, अमाउंट दिया हुआ है 840 और देखिए अमाउंट में होता क्या है, प्रिंसिपल होता है और एसआई होता है, यही तो होता है। और प्रिंसिपल में से ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट, अगर अमाउंट में से अमाउंट में से एसआई घटा देंगे तो क्या होगा, प्रिंसिपल आएगा। कहने का मतलब है अगर हम लोगों को प्रिंसिपल बताना है तो 840 में से 270 को माइनस करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, हाँ 840 में से 270 को माइनस करना पड़ेगा तो आएगा क्या बताइएगा, ये प्रिंसिपल आएगा। तो ये आएगा कितना, 570। क्या आएगा, 570। देखिए आप जोड़ के भी देख सकते हैं, घटा के भी। जीरो में से जीरो जा जीरो, चौदह में से सात जा सात, यहां पे बचा सात, सात में से दो जा पांच, पांच सौ सत्तर रुपए। यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी करना क्या है, ये तीन वर्ष के इसमें ब्याज भी है और प्रिंसिपल भी है, तो तीन वर्ष का ब्याज घटा दीजिए वो राशि आ जाएगी। 840 में से तीन वर्ष का क्या किए, ब्याज घटा दिए। आप सभी स्टूडेंट सही है, जितने स्टूडेंट 570 आंसर दे रहे हैं। बताइए एक बार समझ में आया कि नहीं। यहां पे कुछ नहीं करना है। तीन वर्ष में क्या हुआ, 840 लिख दिए, तीन वर्ष में 800। सात वर्ष में क्या हुआ, 1200, सात वर्ष में 1200। तो चार वर्ष में ब्याज ही तो बढ़ा है। चार वर्ष में ब्याज कितना बढ़ा है, 360। चार वर्ष में 360, एक वर्ष में 90, तो तीन वर्ष में कितना, 270। तीन वर्ष का इसमें से घटा दीजिए या सात वर्ष का इसमें से घटा दीजिए। हाँ।
हाँ आप ये भी कर सकते हैं। ये देखिए सात वर्ष में इतना हुआ है ना, तो सात वर्ष का क्या होगा, सात वर्ष, एक वर्ष का अगर नब्बे रुपए, सात वर्ष का कितना, तो सात गुने नब्बे, नौ सौ तिरसठ, छह सौ तीस, छह सौ तीस अगर इसमें से घटा देंगे, हाँ 630 अगर इसमें से घटा देंगे तो बचेगा क्या, 570। आप इससे भी निकाल सकते हैं, इससे भी निकाल सकते हैं, जो भी आपको आसान लगे निकाल सकते हैं। चलिए समझ में आप लोगों को आ गया है, बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ गए हैं। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन समझ गए तो चलिए इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर दीजिए। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी स्टूडेंट देंगे। Question number 21, question number 21 most important है, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए। कोई धनराशि साधारण ब्याज पर पांच वर्षों में एक हजार बीस रुपए तथा आठ वर्षों में बारह सौ रुपए हो जाती है, मूलधन का मान क्या है? मूलधन बताना है क्या होगा, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। हाँ सर शॉर्ट में बताइए, शॉर्ट में ही बता रहे, सिंपल तरीका, बेसिक नहीं है, बहुत ही आसान तरीका है। देखिए इसको भी समझाते हैं, थोड़ा सा समझा देते हैं, उसके बाद आप लोग सॉल्व कर लेंगे। देखिए पांच वर्ष में क्या हो रहा है, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट देखिए यहां पे कर रहे हैं, पांच वर्ष में कितना रुपए हो रहा जा रहा है, एक हजार बीस रुपए। आठ वर्ष में कितना हो जा रहा है, आठ वर्ष में कितना हो गया, बारह सौ रुपए। तो इधर देखेंगे तीन वर्ष में कितना बढ़ा, ध्यान दीजिए तीन वर्ष, इधर वर्ष में तीन बढ़ रहा है, इधर कितना बढ़ रहा है एक सौ बीस में, सॉरी एक हजार बीस में अस्सी जोड़ेंगे ग्यारह सौ, सौ, बारह सौ, यानी कि कितना बढ़ा, एक सौ अस्सी रुपए बढ़ा। एक सौ अस्सी रुपए बढ़ा कितने वर्ष में, तीन वर्ष में। समझ में आ रहा है? देखिएगा यहां पे देखिएगा तीन वर्ष में कितना रुपए बढ़ा है ब्याज, एक सौ अस्सी रुपए। तो एक वर्ष में कितना बढ़ेगा, एक सौ अस्सी को तीन से भाग करेंगे, एक वर्ष में बढ़ेगा कितना, साठ रुपए। तो यहां पे देखिए पांच वर्ष का इसमें ब्याज भी है और मूलधन भी है, तो ब्याज इसमें घटा सकते हैं या इसमें से आठ वर्ष का घटा सकते हैं। तो आप पांच वर्ष का घटाएंगे, एक वर्ष में अगर साठ रुपए तो पांच वर्ष में पांच गुने साठ यानी कि छह पच्चे तीन सौ, या साठ गुने पांच करेंगे तीन सौ रुपए। तीन सौ रुपए आप क्या करेंगे, माइनस करेंगे, जो प्रिंसिपल होगा वो क्या होगा, एक हजार बीस माइनस तीन सौ, तो घटाएंगे तो क्या होगा, सात सौ बीस रुपए। यही क्या हो जाएगा, हाँ आंसर हो जाएगा सात सौ बीस। या आप चाहे या आप चाहे तो इसमें से आठ वर्ष का, एक वर्ष में साठ रुपए तो छह अट्ठे अड़तालीस, चार सौ अस्सी इसमें से घटा लीजिए, हाँ चार सौ अस्सी घटा लीजिए तो भी आपका आ जाएगा। ठीक है, तो सिंपल होता है, छोटे वाले से घटाए, हाँ छोटा वाले को, ठीक है, ऊपर वाले को सात सौ बीस आंसर आ रहे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत सिंपल तरीका, बहुत आसान तरीका है, कुछ नहीं करना है, यही तो कंपेयर करना है कि इधर वर्ष में तीन बढ़ रहा है, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। पांच से आठ हुआ, तीन वर्ष बढ़ा, एक हजार बीस से दोस्तों बारह सौ हुआ, एक सौ अस्सी बढ़ा। क्या देखिएगा इधर कितना हो गया, एक सौ अस्सी बढ़ा, तीन वर्ष में एक सौ अस्सी, एक वर्ष में साठ, तो पांच वर्ष में छह पच्चीस तीस, तीन सौ घटा देंगे, एक हजार बीस में तीन सौ घटाएंगे सात सौ बीस, यही पे आंसर। ये तो बस हम आप लोगों को समझाने के लिए लिख रहे हैं, नोट्स करने के लिए लिख रहे हैं ताकि आप लोग नोट कर सके, नहीं तो प्रश्न का आंसर तो यहीं पे है।
बताइए, पेन उठाने की जरूरत है? बिल्कुल भी नहीं है, बस हम आप लोगों को समझाने के लिए लिख रहे हैं ताकि आप लोग समझ सके और ऐसे क्वेश्चन आए तो आप लोग आंसर दे सके, हाँ कभी गलत ना हो, ठीक है। हाँ कोई फॉर्मूला नहीं लगाना है, समझ में आ गया आप सब स्टूडेंट को। चले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, आगे देखिएगा question number 22, question number 22, question number 22 हम आप लोगों को बता दें, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे तरीके से समझना है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ने एक बैंक में एक समान साधारण ब्याज दर पर 500 रुपए चार वर्षों के लिए और 600 रुपए तीन वर्षों के लिए जमा किए, उसे कुल 190 रुपए की राशि ब्याज के रूप में मिली। तदनुसार साधारण ब्याज की वार्षिक दर कितनी है? रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना है। देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझाएंगे, हाँ थोड़ा सा समझाएंगे आप लोग समझ जाएंगे। एक व्यक्ति ने एक बैंक में एक समान साधारण ब्याज, हाँ एक समान साधारण ब्याज दर मतलब जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो समान है, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है? समान है, और 500 रुपए, ध्यान दीजिएगा, हाँ एक बैंक में 500 रुपए चार वर्ष के लिए और ध्यान दीजिएगा और 600 रुपए तीन वर्ष के लिए जमा किया है, और ब्याज के रूप में टोटल जो दोनों रुपए जो जमा किया है अलग अलग, उसमें 190 रुपए उसे क्या हुआ है, ब्याज के रूप में मिला है। तो पूछ रहे हैं जो साधारण ब्याज की दर है वो कितना परसेंट है कि एक को जमा किया ये चार वर्ष के लिए और दूसरे को तीन वर्ष के लिए, और ब्याज इसे सिर्फ मिला कितना, 190। जो 190 रुपए ब्याज मिला है ये दोनों रुपए पे मिला है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है। देखिए कुछ नहीं करना है, आप सबको पता होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा, आप सबको पता होना चाहिए एसआई बराबर क्या होता है, पीआरटी अपॉन हंड्रेड, ठीक है। तो ये दो प्रकार के, ध्यान दीजिएगा, यहां पे देखिएगा आप सब स्टूडेंट, एक बार एक जगह देखिएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट समान है, एक बार पांच सौ रुपए चार वर्ष के लिए जमा किया है और एक बार दोस्तों छह सौ रुपए तीन वर्ष के लिए जमा किया है। तो यहां पे पीआरटी अपन हंड्रेड दो बार है, तो ये भी होगा पीआरटी अपन हंड्रेड, दो बार करेंगे, ठीक है। अब देखिए जो simple interest एसआई है वो कितना है, एक सौ नब्बे रुपए है, कितना है, एक सौ नब्बे रुपए है। देखिएगा प्रिंसिपल, समझिएगा इसका प्रिंसिपल क्या है, पांच सौ रुपए है पहले का, तो पांच सौ गुने रेट ऑफ इंटरेस्ट, देखिएगा एक समान साधारण ब्याज, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर समान है और इसके लिए टाइम क्या है, पांच सौ रुपए के चार वर्ष, बटा का क्या होगा, सौ होगा, फिर प्लस करेंगे, ये देखिएगा इसके लिए प्रिंसिपल कितना है, छह सौ रुपए है और रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, एक समान है, आर जो परसेंट है वही आर इधर भी है, लेकिन टाइम इसके लिए क्या है, तीन वर्ष है, तो गुने क्या करेंगे, तीन और बटा क्या होगा, सौ। अब आप आर की वैल्यू बता सकते हैं, देखिए दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अब देखिएगा इधर हो रहा है एक सौ नब्बे और इधर हो रहा है पांच चौक को बीस और ये आर, यानी कि बीस आर प्लस छह त्री अठारह आर, यानी कि ये हो गया अठारह आर, ठीक है। बीस आर और अठारह आर मिलके क्या होगा, थर्टी एट आर, ठीक है, हाँ ध्यान दीजिएगा, अड़तीस आर, बीस और अठारह, और इधर क्या एक सौ नब्बे, तो अड़तीस आर बराबर एक सौ नब्बे, तो यहाँ पे कर देते हैं थर्टी एट आर, अड़तीस आर बराबर एक सौ नब्बे, तो आर बराबर क्या होगा एक सौ नब्बे बटा का अड़तीस, तो उन्नीस दहा में एक सौ नब्बे, उन्नीस दुना के अड़तीस, दो पच्चीस दस, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो आर होगा वो होगा फाइव परसेंट, और यही क्या होगा आंसर होगा। देखिए यहां पे क्या है, एसआई मिल के आ रहा है, दो प्रकार के धन है, एक पांच सौ रुपए है चार वर्ष के लिए, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर दोनों के लिए समान है, ठीक है, और एक छह सौ रुपए है तीन वर्ष के लिए, और दोनों का जो simple interest एसआई है कुल एक सौ नब्बे रुपए की राशि है। यही तो कह रहा है, बस ऐसे ही करना है। अगर तीन प्रकार के हो तो और जोड़ दीजिए, चार बोले तो चार बार कर दीजिए, कर सकते हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। एक बार कमेंट करके बताएं समझ में आए कि नहीं। हाँ देखिए थर्टी एट आर, ये तो समझ में आया, बीस आर और अठारह आर, बीस अठारह अड़तीस, अड़तीस आर बराबर एक सौ नब्बे। हाँ कहीं पे कोई कंफ्यूजन, किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। तो अड़तीस आर बराबर एक सौ नब्बे, तो आर बराबर फाइव परसेंट आएगा, ठीक है, एकदम सही। हाँ जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा फाइव परसेंट होगा। हाँ आप चाहे तो निकाल भी सकते हैं, पांच चौको बीस परसेंट, और इधर क्या कर सकते हैं पांच सी आई पंद्रह परसेंट, बीस पच्चीस सौ, पंद्रह छक्के नब्बे, एक सौ नब्बे हो जाएगा। आप चाहे तो देखिएगा, देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर फाइव परसेंट है, पांच परसेंट की दर से चार वर्षों के लिए क्या होगा बीस परसेंट। एसआई क्या होता है आरटी परसेंट, ठीक है। तो एसआई जब आरटी परसेंट होता है तो आर समझ रहे हैं आप सब स्टूडेंट फाइव है, तो टी पांच, पांचों को बीस परसेंट इसका निकालेंगे तो बीस पच्चीस सौ, सौ रुपए होगा। इसका दोस्तों क्या करेंगे, तीन वर्ष के लिए पांच परसेंट यानी पंद्रह परसेंट, और पंद्रह परसेंट छह का निकालेंगे छह सौ का, तो पंद्रह छह के नब्बे, नब्बे रुपए, सौ रुपए और नब्बे रुपए मिलके क्या होंगे एक सौ नब्बे रुपए। आप चेक भी कर सकते हैं, हाँ आप चेक भी कर सकते हैं ऐसे, तो भी आपका आंसर आ रहा है, समझ में आ रहा है, बहुत अच्छी, एकदम सही, सभी स्टूडेंट खुश हैं, समझ में आप लोगों को आ रहा है, सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। आप लोग बस क्या करिए, मन लगा के पढ़िए, खूब अच्छे से पढ़िए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए, कहीं पे दिक्कत आ रही है तो बताइए आप लोग, ठीक है। हाँ अगर आपको किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं इन्स्‍टाग्राम पे। इन्स्‍टाग्राम से अगर अभी तक आप लोग नहीं जुड़े तो इन्स्‍टाग्राम पे SSC maker सर्च करिए और फॉलो कर लीजिए, जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे SSC maker सर्च करिए, फॉलो करिए, जुड़ जाइए। हाँ टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि डेली जो क्लास चल रही है उसकी आपको टाइमिंग पता चल सके, ठीक है। हाँ टेलीग्राम इन्स्‍टाग्राम से जुड़े रहिए। और एक बात और हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, जितने भी आप लोग स्टूडेंट हैं, आप सभी स्टूडेंट SSC maker को फाइव स्टार की रेटिंग और बेहतरीन रिव्यू जरूर दीजिए, ठीक। हाँ ठीक है, ठीक है, चलिए। हाँ प्ले स्टोर पे जाएंगे, SSC maker टाइप करेंगे, ऐप का अपडेट का ऑप्शन होगा, अपडेट कर लीजिए, नहीं ऑप्शन है तो फाइव स्टार की रेटिंग और बेहतरीन रिव्यू जरूर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन रखते हैं, टेस्ट के तौर पे आप सभी स्टूडेंट आंसर इसका देंगे, ठीक है। हाँ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, चार वर्ष के लिए पांच हजार रुपए तथा पांच वर्ष के लिए चार हजार रुपए की जमा राशियों पर साधारण ब्याज की एक समान वार्षिक दर होने पर, रेट ऑफ इंटरेस्ट समान होने पर कुल 2400 रुपए की ब्याज राशि प्राप्त होती है। वार्षिक ब्याज दर ज्ञात कीजिए, वार्षिक ब्याज दर ज्ञात कीजिए। सर आप इंस्टाग्राम पे रिप्लाई नहीं करते हैं। हाँ चलिए रिप्लाई करेंगे, आज मैसेज करिएगा, ठीक है। चलिए रिप्लाई करेंगे आप लोगों की, ठीक है। चलिए देखिए, चार वर्ष के लिए पांच हजार रुपए तथा पांच वर्ष के लिए चार हजार रुपए की जमा राशियों पर साधारण ब्याज की एक समान वार्षिक दर होने पर चौबीस सौ रुपए, चौबीस सौ रुपए की ब्याज राशि प्राप्त होती है। वार्षिक ब्याज दर ज्ञात कीजिए। चलिए देखिएगा, एस आई, ध्यान दीजिएगा, एस आई मतलब simple interest बराबर P into R into T यानी P R T upon hundred plus, ध्यान दीजिएगा फिर होगा P into R into T upon hundred, क्योंकि दो अलग अलग राशि हैं, दो अलग अलग टाइम है और रेट ऑफ इंटरेस्ट समान है, ठीक है। हाँ, और जो कुल ब्याज मिला है चौबीस सौ, यानी जो एस आई है simple interest है वो कितना है, चौबीस सौ है। पहला जो प्रिंसिपल है पांच हजार रुपए है, ये पांच हजार रुपए है। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, ध्यान दीजिएगा, ये पांच हजार रुपए है, रेट ऑफ इंटरेस्ट समान है आर, यही बताना है। और टाइम क्या है, चार वर्ष है, गुने चार, बटा का क्या होगा सौ, फिर प्लस करेंगे। दूसरा जो रुपए है वो कितना है, चार हजार रुपए है, कितना है प्रिंसिपल चार हजार रुपए है, रेट ऑफ इंटरेस्ट आर बताना है जो समान है, इधर भी आर इधर भी आर। टाइम क्या है, इधर टाइम क्या है, पांच वर्ष है, और बटा का क्या होगा सौ, बटा का क्या होगा सौ। अब आप सभी स्टूडेंट आंसर दे सकते हैं, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ये वाला दो जीरो से ये वाला दो जीरो कैंसिल। अब देखिए पचास चौक को दो सौ, ध्यान दीजिएगा पचास चौक को दो सौ और ये आर यानी दो सौ आर प्लस चालीस पच्चे दो सौ, दो सौ और ये वाला आर यानी कि दो सौ आर, और इधर क्या है चौबीस सौ है यानी चौबीस सौ, दो सौ आर दो सौ आर मिलके क्या होगा चार सौ आर, ध्यान दीजिएगा चार सौ आर बराबर क्या हो जाएगा चौबीस सौ। यहां पे कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं सर इधर का इधर क्यों लिख देते हैं, हाँ सिंपल है, पढ़ने के लिए आसान है। तो आप देखिए चार सौ आर बराबर क्या है चौबीस सौ, ध्यान दीजिए चार सौ आर बराबर चौबीस सौ, तो आर बराबर यहीं पे बता सकते हैं या यहां पे कह सकते हैं, आर बराबर क्या हो जाएगा चौबीस सौ बटा का चार सौ, तो ये डायरेक्ट कटेगा चार छह के चौबीस, आर बराबर क्या हो जाएगा, आर बराबर क्या होगा सिक्स परसेंट। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे कि ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। हाँ उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे कि ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए जब कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए आप करेंगे ऐसे, ठीक है। हाँ फॉर्मूला आप लोगों को एसआई बराबर पीआरटी अपन हंड्रेड ही लगाना है, ठीक है। हाँ दो प्रकार की राशियां हैं, दो प्रकार के वर्ष हैं, समझ रहे हैं। अगर तीन प्रकार की होंगी तो तीन कर लीजिए, चार होंगी चार कर लेंगे। उम्मीद करते हैं समझ रहे हैं, ठीक है। हाँ एकदम सही। तो 400 आर बराबर क्या है, ध्यान दीजिएगा, 400 आर बराबर क्या है, सॉरी 400 आर बराबर क्या है 2400। अच्छा यहाँ चौबीस हजार हो गए, कोई नहीं।
चार सौ आर बराबर क्या है? चौबीस सौ है, ठीक है, कोई नहीं। चार सौ आर बराबर क्या है? चौबीस सौ। हाँ तो आर बराबर क्या होगा? चौबीस सौ बटा चार, ठीक है, छह परसेंट, एकदम सही।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC MAKER के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? एक बार कमेंट करके आप लोग बताइए तो वॉइस क्लियर है, आवाज स्पष्ट है कि नहीं? आप सभी को गुड इवनिंग। जल्दी से आप सभी स्टूडेंट जुड़ जाइए, कॉपी पेन लेके बैठेंगे और आप सभी स्टूडेंट नोट भी करेंगे, ठीक है। आज आप लोगों का simple interest का लास्ट क्लास है, इसमें simple interest के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम कवर करेंगे, ठीक है। हाँ, ये क्लास फोर है simple interest का, ये क्लास फोर है। इससे पहले हम आप लोगों को बता दें simple interest में तीन क्लास चल चुका है। अगर पीछे वाली क्लास अगर अभी तक आप लोग नहीं देखे हैं तो उसे आप लोग जरूर देख लीजिएगा। उम्मीद करते हैं जो पीछे वाली आप लोगों की क्लास चली है simple interest में तीन क्लासेस, उन क्लासेस को आप बहुत ही अच्छे तरीके से देखे होंगे और आप सभी स्टूडेंट रिवीजन और प्रैक्टिस करके आए होंगे। चलिए देखिए, जो भी क्लासेस चलती हैं उन सब क्लासेस का आप लोगों को क्या करना है, जो भी क्लास चल रहा है उसका रिविजन करना है, प्रैक्टिस करना है और इसकी PDF आप लोगों को प्रॉपर मिल रहा होगा। PDF से अपने आप से भी प्रश्नों को क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। हाँ, और मन लगा के खूब अच्छे से पढ़ना है और डेली क्लास को ज्वाइन करना है। चलिए, हाँ एकदम सही है, तबीयत भी मेरी बहुत अच्छी है। उम्मीद करते हैं आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे और तैयारी भी आप लोगों की बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। देखिए, जो भी क्लासेस चल रही है सभी क्लासेस का रिवीजन प्रैक्टिस जरूर करिए। इसलिए मैं डेली ये बोलता हूं, जब आप रिवीजन करेंगे, प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आप पीछे वाली चीजें भूलेंगे नहीं, और भूलेंगे नहीं तो सारी चीजें क्या हो रहेंगी, आपको याद रहेंगी। पेपर देंगे तो आप बहुत ही अच्छे नंबर से पास करेंगे, ठीक है। चलिए आज की क्लास को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। आप सभी स्टूडेंट देखेंगे, हाँ आप सभी स्टूडेंट पहले देखिए क्वेश्चन नंबर 24। देखिए हम आप लोगों को बताना चाहेंगे, हाँ हम आप लोगों को बताना चाहेंगे क्वेश्चन नंबर वन से लेके वन से लेके 23 तक पिछले पार्ट में हम आप लोगों को करा चुके हैं क्वेश्चन। उम्मीद करते हैं आप लोग पीछे वाली जो क्लास चली उसका सभी लोग अच्छे तरीके से रिवीजन किए होंगे, सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस किए होंगे। और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर क्या, 24। क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेंगे, हम आप लोगों को बता दें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से समझने की जरूरत है। क्वेश्चन है, सीमा ने समान धनराशि दो अलग अलग बैंकों में जमा की जो क्रमशः 10% और 12% की दर से साधारण ब्याज देते हैं। तीन वर्ष के बाद उसे कुल 3300 रुपए ब्याज मिला। उसने कुल कितनी राशि जमा की थी?
देखिएगा पीछे वाले, हाँ पीछे वाली क्लास में हम आप लोगों को बताए थे, उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना था, समान दर था। इसमें क्या है, समान धनराशि है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी दिया है, ध्यान दीजिएगा, एक है दस परसेंट, दूसरा है बारह परसेंट और समय दोनों के लिए क्या है, तीन वर्ष है। ब्याज कितना मिल रहा है, तैंतीस सौ मिल रहा है। देखिए समझिएगा आप सभी स्टूडेंट क्या होता है, एस आई बराबर, देखिएगा सॉल्व कर रहे हैं, simple interest बराबर क्या होता है, P R T, P R T upon hundred. दो प्रकार की राशि है, दो अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट है और जो राशि है ध्यान दीजिएगा समान है। देखिए सीमा ने समान धनराशि, समान धनराशि है लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, अलग अलग है। एक आर वन है, एक are to है, ठीक है। पी समान है, प्रिंसिपल जो है समान है, समान धनराशि है। इधर क्या होगा, are to और ये टाइम समान है बटा हंड्रेड, यही होगा ना, बताइए। अब देखिए simple interest क्या मिला है, तीन वर्ष के बाद तैंतीस सौ मिला है, तो ये एसआई की जगह पे क्या हो जाएगा, तैंतीस सौ बराबर, प्रिंसिपल समान है और यही हम लोगों को क्या करना है, बताना है, पी ही बताना है। देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट एक है दोस्तों दस परसेंट और टाइम क्या है दोनों के लिए तीन वर्ष ही है, तो इसके लिए तीन वर्ष बटा का क्या होगा सौ, फिर प्लस प्रिंसिपल बताना है, समान धनराशि है, पी बताना है, ठीक है। देखिएगा ये पी हो गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट R two जो है वो बारह परसेंट है, ठीक है, गुने टाइम क्या है इसके लिए भी तीन वर्ष है, बटा क्या होगा सौ। अब तो आप सॉल्व कर सकते हैं। आगे देखिएगा आप सभी स्टूडेंट समझेंगे, ज्यादा कुछ नहीं करना है। तीन गुने दस तीस हो जाएगा, दस तिहाई तीस, तीस गुने पी करेंगे तो तीस पी, ध्यान दीजिएगा ये क्या होगा थर्टी पी बाई हंड्रेड, यानी तीस पी बटा सौ और प्लस बारह तिहाई छत्तीस, छत्तीस गुने पी क्या हो जाएगा छत्तीस पी बटा का सौ। इतना तो आप लोग उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे, ठीक है। और यहाँ क्या है, ये तैंतीस सौ है, ये एस आई तैंतीस सौ है। अगर हम सौ का एलसीएम ले तो क्या होगा, दोनों तरफ सौ सौ है तो एलसीएम सौ होगा, सौ से सौ कटेगा तो ये हो जाएगा तीस पी और प्लस सौ से सौ कट जाएगा, ये हो जाएगा छत्तीस पी। तो अब देखिए, और ये ध्यान दीजिएगा इधर बराबर आपका तैंतीस सौ है, ध्यान दीजिएगा समझिएगा। अब ये तीस पी और छत्तीस पी मिल के क्या हो जाएंगे छाछठ पी बटा सौ, यानी कि तैंतीस सौ, ध्यान दीजिए simple interest. अब ये देखिएगा तीस पी और छत्तीस पी मिलके क्या हो जाएगा छाछठ पी, छाछठ पी और बटा का क्या होगा सौ। ध्यान दीजिए, समझ रहे होंगे उम्मीद कर रहे हैं। अब आप इसको कटा सकते हैं, देखिएगा डायरेक्ट चाहे तो कटा लीजिए या आप चाहे तो पक्षांतर कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, पक्षांतर कर लीजिए, पी की वैल्यू आ जाएगी, या आप ऐसे कटा सकते हैं। देखिएगा तैंतीस एकम तैंतीस यानी सौ बार में, और तैंतीस दूना के क्या होगा छाछठ, दो से ये सौ कटेगा कितनी बार में? पचास। और पचास गुने सौ करेंगे तो क्या हो जाएगा? P बराबर क्या होगा? ये भाग में इधर आएगा, गुना में हो जाएगा। तो P बराबर क्या होगा? पचास गुने सौ। पचास गुने सौ का मतलब क्या होगा? P बराबर पांच हजार। जो प्रिंसिपल होगा यानी जो धनराशि होगी, ध्यान दीजिएगा, वो होगा पांच हजार। क्या होगा? पांच हजार। बहुत अच्छे, जितने स्टूडेंट पांच हजार आंसर दे रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है। एक बार आप लोग बताइए तो समझ में आया कि नहीं? समझ में आ गया तो यस सर कमेंट करिए। उसके बाद से हम आप लोगों को एक और तरीका बता रहे हैं। ये रहा बेसिक तरीका यानी मेथड वन, ये रहा मेथड वन। अभी हम आप लोगों को मेथड टू भी बताएंगे। पहले ये बताइए समझ में आया कि नहीं? ये बेसिक तरीका है, एस आई बराबर P R T upon hundred वाला, ठीक है। हाँ, मूलधन गुने दर गुने समय बटा सौ। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन चलने से पहले इसके लिए एक सिंपल तरीका भी बता देते हैं। आपको इतना नहीं करना एग्जाम में, ये हम आप लोगों को समझाने के लिए लिखे हैं, ठीक है। देखिए आप लोगों के लिए एक और आसान तरीका बता रहे हैं, मेथड टू। मेथड टू देखिए, देखिए दस परसेंट की दर से है, कितना वर्ष है ध्यान दीजिएगा, दस परसेंट की दर से है तीन वर्ष, ठीक है। फिर प्लस ध्यान दीजिएगा बारह परसेंट की दर से है, ध्यान दीजिए कितना परसेंट, बारह परसेंट की दर से है, कितने वर्ष के लिए, तीन वर्ष। और इसमें क्या होता है ध्यान दीजिए, ये गुने गुने तीन, ठीक है। हाँ, क्या ब्याज मिलता है ध्यान दीजिएगा, तैतीस सौ मिलता है ना, तो ये देखिएगा बराबर क्या हो जाएगा, तैतीस सौ। समझ रहे होंगे? हाँ, आसान तरीका बताएं, या बारह दस बाईस तिहाई छाछठ, छाछठ परसेंट है, छाछठ परसेंट simple interest है, डायरेक्ट जोड़ देंगे, छाछठ परसेंट बराबर क्या है, तैतीस सौ है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, देखिएगा दस तिहाई तीस और बारह तिहाई छत्तीस, तो ये क्या हो जाएगा सिक्सटी सिक्स परसेंट, छाछठ परसेंट बराबर क्या है, तैतीस सौ है, तो हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा, प्रिंसिपल हो जाएगा, मूलधन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा तैतीस सौ बटा का छाछठ और गुने क्या होगा सौ। आप कटा सकते हैं, तैतीस से कम तैतीस और तैतीस गुना के छाछठ, दो से ये कटेगा पचास और पचास गुने दो करेंगे तो क्या होगा पांच हजार। क्या होगा पांच हजार हो जाएगा। इतने में ही इसका आंसर आ गया, आपको इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है। हाँ, एलसीएम वगैरह निकालने की कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट बताइए तो कितने स्टूडेंट ऐसे किए, ऐसे किए तो भी अच्छी बात है। और तरीका आपको यही लगाना है, simple interest है। अगर दस परसेंट की दर से तीन परसेंट तीन वर्ष चले तो क्या होगा, तीस परसेंट होगा। बारह परसेंट की दर से तीन वर्ष चले तो क्या होगा, बारह तीन छत्तीस परसेंट हो जाएगा। छत्तीस और तीस जोड़ेंगे तो क्या होगा, छाछठ परसेंट होगा। और इनको कुल जो ब्याज मिला है वो क्या है, तैंतीस सौ, तो छाछठ परसेंट बराबर तैंतीस सौ, तो हंड्रेड परसेंट बराबर क्या होगा, पांच हजार होगा। बताइए समझ में आया कि नहीं क्वेश्चन, एक बार जल्दी से आप लोग। बहुत अच्छे, वेरी गुड, समझ में आ गया है। तो ये जो मेथड टू है आपको ये वाला एग्जाम में लगाना है, ये आप लोगों को समझाने के लिए लिखे ताकि आप लोग समझ सके, ठीक है।
चलिए, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट समझ गए हैं। हाँ, कुछ स्टूडेंट ऐसे भी किए हैं, बहुत अच्छे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाँ एकदम सही, तीस परसेंट प्लस छत्तीस परसेंट बराबर छाछठ परसेंट, ठीक है। हाँ दस परसेंट की दर है, बारह परसेंट की दर है, तीन वर्ष के लिए है, तो आप दस बारह बाईस, बाईस तिहाई छाछठ, छाछठ परसेंट बराबर ब्याज क्या मिला है तैंतीस सौ, तो छाछठ परसेंट बराबर तैंतीस सौ, तो हंड्रेड परसेंट बराबर पांच हजार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे question number twenty five. Question number twenty five देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। Question number twenty five most important question है, अच्छे से देखेंगे और समझने का आप लोग प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है, एक आदमी के पास दस हजार रुपया है, उसने इसका एक हिस्सा पंद्रह परसेंट साधारण ब्याज पर और शेष दस परसेंट साधारण ब्याज पर उधार दिया। पांच वर्षों के बाद, ध्यान दीजिएगा, पांच वर्षों के बाद उसे ब्याज के रूप में छह हजार पांच सौ यानी पैंसठ सौ रुपए की प्राप्ति हुई। उसके द्वारा उधार दी गई धनराशियों के बीच अंतर क्या है? पहले तो उधार दी गई आप धनराशि निकालेंगे, हाँ कितना कितना दिया है, अलग अलग दो धनराशि, फिर उसका अंतर करेंगे, ठीक है। हाँ सिंपल तरीका भी बताएंगे। पहले आप लोग देखिए मेथड वन लिखिए, ठीक है। क्या मेथड वन लिखेंगे? दस हजार रुपए है, हाँ ध्यान दीजिए, एक आदमी के पास दस हजार है, उसने इसका एक हिस्सा, अब ये नहीं बताया है कि पांच हजार, सात हजार, आठ हजार, ऐसा कुछ नहीं बताया, एक हिस्सा पंद्रह परसेंट और शेष दस परसेंट पे उधार दिया, कितने वर्षों के लिए? पांच वर्ष के लिए। और पैंसठ सौ रुपए का क्या मिला है? पैंसठ सौ रुपए का क्या मिला है? हाँ ब्याज मिला है। तो पूछ रहा है उसके द्वारा उधार दी गई धनराशियों के बीच अंतर क्या है। देखिएगा आप सभी स्टूडेंट समझिएगा, अभी हम आप लोगों को बताए हैं एसआई बराबर क्या होता है, P R T upon hundred. मान लेंगे एक धनराशि एक्स रुपए है, ठीक है, हाँ एक्स रुपए दिया, कितने परसेंट, पी आर की जगह पे देखिएगा पी प्रिंसिपल एक एक्स मान लिए, पंद्रह परसेंट की दर से कितने वर्ष के लिए, पांच वर्ष के लिए दिया, ठीक है। बटा का क्या होगा, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट समझिएगा, हाँ पंद्रह परसेंट की दर से दिया है तो ध्यान दीजिएगा यहां पे बटा क्या हो जाएगा बताइएगा, सौ, फिर प्लस दूसरा क्या होगा, दस हजार में से एक्स घटेगा, देखिएगा समझिएगा आप लोग, दस हजार, दस हजार माइनस एक्स, हाँ कितना होगा, दस हजार, दस हजार माइनस एक्स, ये कितने परसेंट की दर से दिया है, दस परसेंट की, ध्यान दीजिएगा ये क्या है, दस परसेंट की दर से कितने वर्ष के लिए है, कितने वर्ष के लिए है, ये पांच वर्ष के लिए है, ठीक है, पांच वर्ष के लिए है। बटा क्या होगा, सौ, बटा क्या होगा, सौ। अभी आसान तरीका बताएंगे समझिएगा। इसके बाद इसे ब्याज कितना मिला है, एसआई simple interest क्या मिला है, छह हजार पांच सौ, क्या मिला है, पैंसठ सौ मिला है, पैंसठ सौ। बस अब आप इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, इसको आप सभी स्टूडेंट सॉल्व कर सकते हैं। हाँ देखिएगा समझिए, नहीं समझ में आ रहा है तो देखिए पंद्रह पचे पचहत्तर, ये होगा क्या, पचहत्तर एक्स बटा का सौ, और ये प्लस दस पच्चे पचास और पचास गुने दस हजार करेंगे, पचास गुने दस हजार करेंगे तो पांच लाख लिख दीजिए, या पचास गुने दस हजार भी लिख सकते हैं, ठीक है। देखिएगा आप लोगों को बता रहे हैं, तो इधर गुना करेंगे तो पचास एकम क्या हो जाएगा पचास, उसके बाद चार जीरो लगा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा पांच लाख। फिर माइनस क्या होगा, दस पच्चे पचास, पचास में एक्स से गुना करेंगे तो पचास एक्स होगा। देखिए एकदम जो भी क्लासेस चल रही है बेसिक से समझा रहे हैं, एक एक चीज समझा रहे हैं, कितना हो वीक होंगे तो उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे, ठीक है। हाँ, जितने भी कमजोर छात्र हैं, वीक स्टूडेंट हैं, समझने का प्रयास करिए, क्योंकि ऐसे आप लोगों को कोई सिखाएगा नहीं। कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं और सही आंसर दे रहे हैं, तो बटा क्या हो जाएगा सौ। तो एलसीएम लेंगे, ध्यान दीजिए, बराबर क्या है पैंसठ सौ है। अगर आप एलसीएम लेंगे दोनों का तो ये क्या होगा सौ, सौ और सौ का एलसीएम लेंगे सौ, सौ से सौ कैंसिल होगा, ये पचहत्तर एक्स माइनस पचास एक्स। देखिएगा लिख देते हैं, एक लाइन और बढ़ा देते हैं, देखिएगा पचहत्तर एक्स प्लस, देखिए सौ से सौ कटेगा तो क्या होगा, यहाँ पे सौ से सौ जब कटेगा तो ये आपका पांच लाख हो जाएगा, पांच लाख क्या हो जाएगा पांच लाख। फिर सौ से सौ कटेगा, माइनस क्या होगा, हाँ माइनस क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, सौ से तो सौ कट गया, क्या होगा देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, फिर पचास एक्स क्या हो जाएगा पचास एक्स, पूरा लिख दिए हैं, अब इससे आसान भाषा कुछ नहीं हो सकता। बराबर क्या होगा पैंसठ सौ, सिंपल तरीका भी बताएंगे, देखिएगा। अब ये देखिए पचहत्तर एक्स है, पचास एक्स है, माइनस का है तो पचहत्तर एक्स में से पचास एक्स जाएगा तो क्या होगा पच्चीस एक्स, तो यहां पे और लिख देते हैं, देखिएगा पच्चीस एक्स प्लस क्या है पांच लाख, ध्यान दीजिए पच्चीस एक्स प्लस क्या है पांच लाख बराबर, ये सौ भाग में है उधर जाएगा तो गुना में हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा पैंसठ सौ के बाद दो जीरो आप लगा देंगे, यानी छह लाख पचास हजार। पच्चीस एक्स प्लस पांच लाख बराबर छह लाख पचास हजार, तो पच्चीस एक्स बराबर क्या होगा पांच लाख उधर जाएगा तो क्या होगा छह लाख पचास हजार में से पांच लाख घट जाएगा। तो यहां पे हम लिख देते हैं, देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, पच्चीस एक्स बराबर क्या हो जाएगा छह लाख पचास हजार में से ये प्लस का है उधर जाएगा माइनस में होगा, समझिएगा आप सब स्टूडेंट। तो पांच लाख जब घटाएंगे तो क्या होगा छह लाख साढ़े छह में से पांच घटाएंगे तो एक लाख पचास हजार, क्या होगा एक लाख पचास हजार। तो x बराबर क्या हो जाएगा बताइएगा एक लाख पचास हजार और बटा का पच्चीस, तो पच्चीस छक्के क्या होता है डेढ़ सौ, ये हो जाएगा छह हजार। तो x बराबर क्या होगा, x बराबर आया छह हजार। हम लोगों से पूछा क्या है, हम लोगों से पूछा क्या है बताइएगा आप सभी स्टूडेंट। अभी आसान तरीका हम आप लोगों को बताएंगे। हम लोगों से इस प्रश्न में पूछ क्या रहा है, हम लोगों से पूछ रहा है उसके द्वारा दी गई धनराशियों के बीच अंतर। ध्यान दीजिए, ये देखिए x बराबर छह हज़ार आया, अगर ये छह हज़ार है, या अगर ये छह हज़ार है, ध्यान दीजिएगा, तो ये दस हज़ार माइनस छह हज़ार तो क्या हो जाएगा? चार हज़ार। ध्यान दीजिए, तो जो दोनों धनराशि है, पहली जो धनराशि है वो क्या है दोस्तों? छह हज़ार है, ठीक है। हाँ, एक धनराशि छह हज़ार है और सेकंड जो है वो क्या होगी? चार हज़ार, क्योंकि दस हज़ार ही दोनों है और इन्हीं का क्या पूछ रहा है? अंतर पूछ रहा है। तो छह हज़ार में से चार हज़ार घटाएँगे, अंतर कह रहा है तो, तो क्या हो जाएगा? दो हज़ार। यही आंसर होगा। आंसर इसका क्या होगा? आंसर होगा दो हज़ार। अभी एक और तरीका, आसान तरीका बता रहे हैं आप लोग। इसे क्या करिएगा, एक बार हम आप लोगों से कह रहे हैं स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि इसको अभी हम मिटाएँगे, ठीक है। इसको क्या करेंगे, अभी हम मिटाएँगे, उसके बाद हम आसान तरीका बताएँगे। तो साइड में हो जाते हैं, आप सभी स्टूडेंट स्क्रीनशॉट लेके इसे एक बार सेव कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद हम एक आसान तरीका भी हम आप लोगों को बता रहे हैं। चलिए, उम्मीद करते हैं आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे और इसे आप लोग सेव कर लिए होंगे, ठीक है। हाँ देखिए, ये तो आप लोग समझ गए, ये तो आप समझ गए। देखिए, हाँ फिर से बताएँ, देखिए फिर से क्या बताना है, वही तो है, एस आई बराबर पी आर टी अपन हंड्रेड। ये दस हजार रुपए है ना, तो इसको दो पार्ट में किए, एक एक्स हो जाएगा, दूसरा क्या होगा, दस हजार, दस हजार माइनस एक्स। यही तो किए हैं, प्रिंसिपल की जगह पे एक जगह एक्स रखे हैं, एक जगह दस हजार माइनस एक्स रखे हैं। तो एक्स की वैल्यू आ गई, एक्स की जब वैल्यू आ गई तो दोनों जगह रख सकते हैं, एक छह हजार हो जाएगा, एक दस हजार में से छह हजार घटेगा, चार हजार हो जाएगा। बस यही किए। पीछे वाला जो क्वेश्चन है सेम टाइप का है। देखिए एस आई बराबर P R T upon hundred, एक पहला प्रिंसिपल वन, प्रिंसिपल टू, ठीक है, बस यही है। हाँ समझ में आया, आएगा, सब समझ में आएगा। अभी आसान तरीका भी हम आप लोगों को बता रहे हैं। हाँ उम्मीद करते हैं आप इसको सेव कर लिए होंगे। देखिए अब हम आप लोगों को इसके इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मिटा रहे हैं, स्क्रीनशॉट आप लोग ले लिए होंगे उम्मीद करते हैं, एक बार और हट जाते हैं, ले लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब बताते हैं हम आप लोगों को एक सिंपल तरीका। ये रहा क्या बेसिक तरीका, क्या रहा बेसिक तरीका भी हम आप लोगों को ये बताए हैं। अभी हम शॉर्ट ट्रिक बता रहे हैं, आसान तरीका क्या होगा इसको सॉल्व करने के लिए। ऐसे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आसान तरीका क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, आसान तरीका क्या होगा। हाँ आसान तरीका अब आप लोग देखेंगे, आसान तरीका पांच वर्ष में, ध्यान दीजिएगा, पांच वर्ष में ब्याज के रूप में कितना मिला है, पैंसठ सौ। पांच वर्ष में ब्याज के रूप में मिला कितना है, पैंसठ सौ। किस राशि पे, दस हजार रुपए पे। इतना तो समझ में आ रहा है। पांच वर्ष में क्या मिला है, पांच वर्ष में पैंसठ सौ, पांच वर्ष में क्या मिला है, पैंसठ सौ। तो एक वर्ष में क्या होगा, पैंसठ सौ बटा पांच यानी तेरह सौ। एक वर्ष में क्या होगा, तेरह सौ मिलेगा। समझिएगा आप सब स्टूडेंट, एक वर्ष में क्या होगा, तेरह सौ मिलेगा। किस पे मिलेगा तेरह सौ, दस हज़ार पे। तो तेरह सौ दस हज़ार का कितना परसेंट है? तो तेरह सौ बटा का दस हज़ार और गुने सौ आप निकालेंगे तो दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल, तो ये कितना परसेंट है? तेरह परसेंट है। कितना परसेंट है? तेरह परसेंट। जो ब्याज दर है, ध्यान दीजिए, वो तेरह परसेंट है ओवरऑल, ठीक है। अब देखिए पहली जो है वो कितना परसेंट पे है? पंद्रह परसेंट पे। सेकंड वाली जो धनराशि है, दूसरा जो भाग है, यानी कि जो दूसरा हिस्सा है, वो क्या है? दस परसेंट पे है, दस परसेंट पे है। हाँ, परसेंट नहीं लिखते, दस। और ओवरऑल जो है वो तेरह है, ओवरऑल जो है वो तेरह है। तो एलिगेशन रूल आप लोगों को आगे अभी हम पढ़ाएंगे, अभी यहां पे आप लोग सीखेंगे, ठीक है। तो पंद्रह दस तेरह लिख दिए, इन तीनों में बड़ा कौन है? पंद्रह। पंद्रह में से तेरह को घटा के सामने इसके लिखेंगे, ठीक है। पंद्रह में से तेरह जा दो, पंद्रह में से तेरह जा दो। अब देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, अब तेरह में से बीच वाले में से इसको घटा के इधर सामने लिखेंगे, किधर लिखेंगे? इस साइड लिखेंगे। तेरह में से दस घटाएंगे तो क्या होगा? तेरह में से दस जा तीन। तो जो पहला और दूसरा जो धनराशि है आप लोग देखेंगे, अगर हम कहें फर्स्ट इज टू सेकेंड, जो धनराशि है वो किस रेशियो में दी गई है? थ्री इज टू टू के रेशियो में दी गई है। किस रेशियो में दी गई है? थ्री इज टू टू के रेशियो में दी गई है। तो अगर हम रेशियो जोड़े तीन दो, तीन दो रेशियो जोड़े तो क्या होगा? पांच, और पांच रेशियो बराबर रुपए कितना है टोटल? दस हजार है। कितना है? दस हजार है। तो एक रेशियो बराबर क्या होगा? एक रेशियो बराबर होगा दो हजार। एक रेशियो बराबर क्या होगा? दो हजार। अब देखिए हम लोगों से पूछ रहे हैं उसके द्वारा उधार दी गई धनराशियों के बीच अंतर। अंतर के लिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, रेशियो का अंतर करिए। तीन और दो का अंतर क्या है? तीन और दो का अंतर एक, तो एक रेशियो बराबर दो हजार, आंसर दो हजार हो जाएगा। हाँ, आंसर दो हजार हो जाएगा। या आप चाहे तो तीन रेशियो की वैल्यू निकालेंगे तो तीन रेशियो बराबर क्या होगा? छह हजार, और दो रेशियो बराबर क्या होगा? अगर एक रेशियो बराबर दो हजार तो दो रेशियो बराबर चार हजार। आप चाहे तो पैसा भी निकाल सकते, एक छह हजार दिया गया है, एक चार हजार दिया गया है, ठीक है। तो चार हजार और दो सॉरी छह हजार और चार हजार का अंतर क्या होगा? धनराशियों का अंतर आप बता सकते हैं, या एक रेशियो तो ऐसे ही बोल दिए, आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो छह हजार चार हजार का अंतर आप करेंगे, अगर माइनस करेंगे तो दो हजार आएगा। ऐसे भी आप आंसर दे सकते हैं, ठीक है। बताइए समझ में आया कि नहीं? एलिगेशन रूल है, उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। ये क्या है? ये देखिएगा आप सभी स्टूडेंट, ये मेथड टू है। क्या है? ये मेथड टू है। हाँ, प्रश्न को आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। छह पांच रेशियो बराबर पांच रेशियो बराबर दस हजार, एक रेशियो बराबर दो हजार। अंतर आप देखेंगे तीन दो का अंतर एक है, आप ऐसे कर सकते हैं।
हाँ एकदम सही, उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चले, फटाफट समझते चलिए और मन लगा के पढ़िए, डेली क्लास को ज्वाइन करिए, सीखेंगे आप लोग तो सब कुछ समझ में आएगा। ये मेथड टू है और मेथड वन भी हम आप लोगों को बताए हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 हम आप लोगों को बता दें, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन है 3100 यानी कि 3100 रुपए की एक धनराशि दो भागों में साधारण ब्याज पर उधार दी जाती है। एक भाग 8% की दर से तथा अन्य भाग 6% की दर से दिया जाएगा। यदि कुल वार्षिक ब्याज, कुल वार्षिक ब्याज मतलब एक वर्ष में ब्याज कितना मिला है 212 रुपए है, तो 8% की दर पर दी गई धनराशि रुपए में क्या है? देखिएगा कुछ नहीं करना है, इकतीस सौ रुपए है, एक एक्स हो जाएगा और दूसरा जो होगा वो पार्ट हो जाएगा इकतीस सौ, हाँ इकतीस सौ माइनस क्या होगा, इकतीस सौ माइनस एक्स, ठीक है, हाँ इकतीस सौ माइनस एक्स। अब देखिएगा कुछ ज्यादा नहीं करना है, देखिएगा एस आई बराबर क्या होता है, पी आर टी अपान हंड्रेड। तो एक प्रिंसिपल एक्स है, रेट ऑफ इंटरेस्ट एक का क्या है आठ परसेंट है और टाइम क्या है एक वर्ष है, बटा क्या होगा सौ, ठीक है। एस आई बराबर क्या होता है पी आर टी अपान हंड्रेड, ठीक है, हाँ चलिए ठीक है। यहां पे देखिए अभी कुछ बात नहीं करना है, अभी देखना है। फिर प्लस दूसरी क्या है इकतीस सौ, इकतीस सौ माइनस एक्स, ये धनराशि है कितने परसेंट पे छह परसेंट, तो गुने छह परसेंट, रेट ऑफ इंटरेस्ट छह परसेंट है, बस क्या है एक वर्ष। और देखिए बटा क्या होगा सौ, ब्याज कितना मिला है दो सौ बारह रुपए, ब्याज कितना मिला है दो सौ बारह। स्क्रीनशॉट लेना है। चलिए इसकी PDF हम आप लोगों को प्रोवाइड तो कर ही रहे हैं, लिखा लिखा या PDF मिलेगा, स्क्रीनशॉट के चक्कर में भी नहीं पड़ना। अभी समझ लीजिए, ऐसा समझिए कि दिमाग में स्क्रीनशॉट की तरह रह जाए ताकि बाद में आपको जरूरत ना पड़े, क्वेश्चन आए तो सॉल्व करेंगे। देखिए आठ गुने एक, आठ एक्स गुने एक्स मतलब क्या होगा आठ एक्स, एट एक्स बटा हंड्रेड प्लस, अब देखिएगा छह कम छह, अब देखिएगा यहां पे गुना करेंगे तो छह त्रि अठारह, छह कम छह, आप ऐसे भी कर सकते हैं छह जीरो जीरो, छह जीरो जीरो, छह कम छह और छह त्रि अठारह, अठारह हजार छह सौ, हाँ माइनस छह गुने एक छह और एक्स से गुना करेंगे तो सिक्स एक्स, क्या होगा ये सिक्स एक्स है, सिक्स एक्स, समझ रहे हैं। और बटा क्या होगा सौ, बराबर क्या होगा टू वन टू, दो सौ बारह, ठीक है। अब देखिए, देखिएगा तो आठ एक्स बटा सौ, अब नीचे अगर एलसीएम लेंगे सौ सौ का एलसीएम तो क्या हो जाएगा सौ होगा, एलसीएम लेंगे तो क्या होगा सौ हुआ, सौ से सौ कटा, ये क्या हो गया एट एक्स, हाँ या बोलिए तो हम direct eight x minus six x two x लिख दे, ये भी कर सकते हैं।
देखिएगा, ये भी हम कर सकते हैं यहाँ पे। देखिए ये दोनों तो दोनों बराबर है तो कुछ नहीं करना है, आठ एक्स में से छह एक्स घटाएंगे तो ये होगा टू एक्स और प्लस क्या होगा अठारह हजार छह सौ। पीछे वाले क्वेश्चन में पूरा स्टेप लिखे, उम्मीद करते हैं थोड़ा सा समझ रहे होंगे। स्टेप अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो बोलिएगा, लिख देंगे, क्योंकि 100 से 100 कटेगा, ये 18,600 ही बचेगा, फिर माइनस सिक्स एक्स, तो एट एक्स में से सिक्स एक्स घटेगा तो टू एक्स हो जाएगा, बराबर क्या होगा, हाँ टू वन टू, देखिएगा टू वन टू, ये तो समझ रहे हैं। अब देखिए टू एक्स यहां पे लिख रहे हैं, टू एक्स प्लस अठारह हजार छह सौ, टू एक्स प्लस अठारह हजार छह सौ बराबर सौ, ये भाग में उधर जाएगा गुना में, यानी कि 212 और दो जीरो, यानी कि 21,200। तो टू एक्स बराबर क्या होगा, 21,200 माइनस, यहां पे लिख देते हैं टू एक्स बराबर इक्कीस हजार, ध्यान दीजिएगा इक्कीस हजार दो सौ माइनस अठारह हजार कितना है, अठारह हजार छह सौ, हाँ अठारह हजार छह सौ। अब इसको घटा सकते हैं तो टू एक्स बराबर क्या होगा, अठारह छह आप करेंगे तो छह चार उन्नीस हजार हो जाएगा, चार सौ जोड़ेंगे तो उन्नीस दो इक्कीस, दो हजार दो सौ, चार सौ छब्बीस सौ, क्या होगा टू एक्स बराबर होगा छब्बीस सौ। तो एक्स बराबर क्या होगा, दो से भाग करेंगे तेरह सौ, एक्स बराबर क्या होगा तेरह सौ। हम लोगों से पूछ क्या रहा है, हम लोगों से पूछ क्या रहा है प्रश्न में, आठ परसेंट की दर, आठ परसेंट की दर वाली ये है, छह परसेंट की दर वाली ये है। देखिएगा तो आठ परसेंट वाली ये है, तो एक्स की वैल्यू क्या आई है, एक्स की वैल्यू तेरह सौ। आठ परसेंट वाला क्या होगा, जो आठ परसेंट वाला होगा वो तेरह सौ हो जाएगा, और जो छह परसेंट वाला होगा वो क्या होगा, इकतीस सौ माइनस तेरह सौ, इकतीस सौ ध्यान दीजिएगा, इकतीस सौ माइनस तेरह सौ, तो इकतीस सौ में से तेरह सौ घटा के लिख लेंगे, ठीक है, यही आंसर होगा। हाँ आठ परसेंट वाला पूछा है। हाँ दूसरा क्या कर सकते हैं, इकतीस सौ में से तेरह सौ घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, अठारह सौ। हाँ दूसरा क्या होगा, अठारह सौ। छह परसेंट वाली पूछता तो अठारह सौ देते, लेकिन हम लोगों से पूछा क्या है, आठ परसेंट वाली, ठीक है। तो ये रहा देखिए एस आई, एस आई इधर लिख दिए हैं P R T upon hundred, P R T upon hundred. अब इसको बता रहे, ये तो बेसिक तरीका रहा, ये आप अप्लाई कर सकते हैं, इसमें दूसरा वाला तरीका नहीं लगाएंगे। देखिएगा, समझ गए। देखिए इसमें दूसरा वाला अगर हम तरीका लगाएंगे, देखिएगा आप सब स्टूडेंट, अगर इसमें हम दूसरा वाला तरीका लगाएंगे कि आप इसको दो सौ बारह, दो सौ बारह इकतीस सौ का कितना परसेंट है, तो ये पॉइंट में आने लगेगा, इसलिए दूसरा वाला इस पे नहीं लगाएंगे। देखिएगा दो सौ बारह बटा का क्या होगा इकतीस सौ और गुने सौ, तो ये दो जीरो से दो जीरो कटेगा, दो सौ बारह बटा का इकतीस हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या आएगा, पॉइंट में आने लगेगा, क्या होगा, पॉइंट में आने लगेगा, दशमलव में आएगा। तो इसलिए क्या करेंगे, ये वाला जो सेकंड मेथड बताए हैं इस पे आप नहीं लगाएंगे, हाँ ठीक है, इस पे क्या करेंगे, वो वाली तरीका नहीं लगाएंगे, इस पे आप क्या करेंगे, जो मेथड वन है वही लगाएंगे। ये तो आप समझ रहे हैं, इसी को एक्सप्लेन आगे किए हैं, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अच्छे से समझिए, एकदम बेसिक से क्लासेस चल रही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 देखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत अच्छे से देखेंगे। क्वेश्चन है, मनीष बीस हजार रुपए को दो भागों में उधार पर देता है, दो भागों में उधार पर देता है। देखिएगा, बीस हजार रुपए को दो भागों में उधार पर देता है, वह पहले भाग को छह परसेंट तथा दूसरे भाग को आठ परसेंट ब्याज पर उधार देता है। यदि देखिएगा, बोल रहा है उसे वार्षिक औसतन ब्याज 6.4% प्राप्त होता है, होता है तो क्रमशः पूछ रहा है छह परसेंट तथा आठ परसेंट पर उधार दी गई राशि या रुपए में क्या है। हाँ, शॉर्ट में समझाएंगे, देखिएगा आप लोग, देखिएगा शॉर्ट में समझाएंगे, कोई नहीं, यहां पे देखिएगा सभी स्टूडेंट देखिएगा आप लोग एक बार इस क्वेश्चन को समझिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। मनीष बीस हजार रुपए दो भागों में उधार पर देता है, वह पहले भाग को छह परसेंट तथा दूसरे भाग को आठ परसेंट ब्याज पर उधार देता है, उसे वार्षिक औसतन ब्याज 6.4% प्राप्त होता है। देखिएगा इसमें क्या करेंगे, डायरेक्ट एलिगेशन रूल लगाएंगे। क्या करेंगे, डायरेक्ट एलिगेशन रूल। देखिए दो भाग में दिया है, ध्यान दीजिएगा, दो भाग में दिया है, समझिएगा आप सब स्टूडेंट, दो भाग में दिया है, पहला भाग और यहां पे लिखते हैं सेकंड, दूसरा भाग। एक दिया है छह परसेंट, दूसरा दिया है, दूसरा दिया है आठ परसेंट। देखिएगा एक छह है, दूसरा आठ, और औसतन इसे जो ब्याज मिलता है ओवरऑल वो है 6.4%। बस इसी का एलिगेशन, एलिगेशन रूल अभी समझाएं। देखिएगा बड़ा क्या है, हाँ देखिए बड़ा क्या है, आठ में से 6.4 घटाएंगे, देखिएगा आठ में से 6.4 घटाएंगे तो क्या आएगा 1.6। अब देखिएगा 6 में से क्या करेंगे, देखिए तीनों में जो बड़ा है पहले उससे बीच वाला घटाएंगे, बीच वाले में से इसको घटा के सामने लिखेंगे, ठीक है। 6.4 में से 6 घटा देंगे तो क्या आ जाएगा 0.4। अगर दोनों में 10 से गुना कर दे तो ये 16 हो जाएगा, 4 हो जाएगा। आप डायरेक्ट कर सकते हैं चार एकम चार और चार चौको सोलह, ऐसे भी कर सकते हैं। तो जो पहला और दूसरा भाग है यानी कि first is to second, first is to second जो है वो क्या है, फोर इज टू वन के रेशियो में है। किस किस रेशियो में, फोर इज टू वन के रेशियो में है, ठीक है। अब आप यहां पे देख सकते हैं अगर चार और एक जोड़ दे तो क्या हो जाएगा पांच, पांच रेशियो ओवरऑल जो रेशियो होगा, टोटल रेशियो होगा वो होगा पांच, और रुपए कितना है बीस हजार है, तो पांच रेशियो बराबर क्या होगा बीस हजार, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा चार हजार। एक रेशियो बराबर क्या होगा चार हजार। हम लोगों से पूछ क्या रहा है, क्रमशः छह परसेंट तथा आठ परसेंट पर दी गई राशि या रुपए में क्या है। तो देखिए छह परसेंट पे कौन दी गई है, हाँ चार के रेशियो में एक है, एक के रेशियो में, ठीक है, यही तो है। तो आप क्या कर सकते हैं, चार और एक की वैल्यू ला सकते हैं, एक वाले की आ गई है आप चार वाले की ला सकते हैं, या आप ऐसे कर सकते हैं एक रेशियो बराबर क्या है, एक रेशियो बराबर चार हजार है, तो चार रेशियो बराबर क्या होगा चार चौको सोलह हजार। तो दोनों जो रुपए होगा वो होगा सोलह हजार और एक होगा चार हजार, यही क्या होगा आंसर होगा, ठीक है।
आंसर क्या होगा? सोलह हजार, चार हजार। सिक्स परसेंट वाला क्या होगा? सोलह हजार। एट परसेंट वाला क्या होगा? चार हजार। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। कुछ नहीं करना है, बहुत आसान है। ये वाला तरीका आप लोग लगाएंगे, ठीक है। यहां से बताइए कहीं पे कोई दिक्कत तो, तो ये वाला तरीका क्या है? आसान है। ये वाला तरीका आसान है, आप ऐसे कर सकते हैं। एक की रेशियो आ गई, आप चाहे तो चार की भी वैल्यू ला सकते हैं, ठीक है। हाँ, एक की आ गई है, आप चार की भी ला दीजिए और बता सकते हैं सोलह हजार, चार हजार। वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट समझ गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 हम आप लोगों को बता दें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छे तरीके से इसे समझने की आप लोगों को जरूरत है। क्वेश्चन है, रमन ने 9 वर्ष के बाद साधारण ब्याज के रूप में तेरह हजार तीन सौ रुपए का भुगतान किया। उन्होंने पहले दो वर्षों के लिए छह परसेंट की दर से, अगले तीन वर्षों के लिए नौ परसेंट, नौ परसेंट और बाकी की अवधि के लिए चौदह परसेंट पर कुल रकम उधार ली। उसने कितनी रकम रुपए में, पूछ रहा है, उधार ली थी। क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और बहुत ही सिंपल तरीका हम आपको बताएंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, बहुत ही आसान तरीका। एक बार इस क्वेश्चन को आप लोग देखिए। रमन क्या करता है, टोटल जो वर्ष है नौ वर्ष के बाद साधारण ब्याज के रूप में कितना, तेरह हजार तीन सौ रुपए का भुगतान किया। उन्होंने पहले दो वर्ष के लिए, देखिएगा यहां कह रहे हैं पहले दो वर्ष के लिए छह परसेंट की दर से, ध्यान दीजिए दो वर्ष के लिए छह परसेंट की दर से, यानी कि दो वर्ष में क्या हो जाएगा बारह परसेंट डायरेक्ट बोले तो, फिर प्लस ध्यान दीजिएगा अगले तीन वर्ष के लिए, अगले तीन वर्ष के लिए नौ परसेंट की दर से, तो तीन गुने क्या होगा नौ परसेंट, फिर प्लस बाकी, बाकी अवधि, बाकी अवधि मतलब नौ वर्ष में दो तीन पांच वर्ष घटा देंगे। देखिएगा नाइन माइनस क्या करेंगे, दो तीन पांच घटाएंगे तो बाकी अवधि क्या होगी, चार होगा, यही तो होगा, दो तीन दो वर्ष हो गया, तीन वर्ष हो गया, बाकी क्या होगा चार वर्ष। देखिएगा नौ वर्ष टोटल है तो बाकी क्या होगा चार वर्ष के लिए कितना, यहां पे लिखा है चौदह परसेंट, ठीक है। बाकी का मतलब क्या है, चार वर्ष है, ठीक है, चार गुने चौदह परसेंट, ठीक है। अब देखिएगा टोटल ये परसेंट कितना है और ये जो बराबर होगा तेरह हजार तीन सौ। देखिएगा दो छके बारह परसेंट प्लस तीन नवा सत्ताईस परसेंट प्लस चौदह चौको छप्पन परसेंट, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट, बराबर ये बराबर कितना है तेरह हजार तीन सौ के, कितना है तेरह हजार तीन सौ। ये जो ब्याज है देखिएगा टोटल कितना परसेंट हो रहा है आप सभी स्टूडेंट समझेंगे, छप्पन और सत्ताईस, सात छह तेरह, तिरासी, तिरासी और बारह, तिरासी दो पचासी दस पंचानवे। हाँ पंचानवे परसेंट बराबर क्या होगा, ध्यान दीजिए, जोड़ेंगे टोटल तो 95 परसेंट, नाइन्टी फाइव परसेंट ये ब्याज दिया है और 95 परसेंट किसके बराबर है, तेरह हजार तीन सौ के। तो आपको बताना है क्या है, उसने कितनी रकम उधार ली थी, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट यानी कि मूलधन होगा, तो क्या होगा तेरह हजार तीन सौ और बटा का क्या होगा पंचानवे और गुने क्या होगा सौ, ठीक है। तो देखिएगा उन्नीस पच्चे पंचानवे, उन्नीस सत्ते, उन्नीस सत्ते एक सौ तैतीस। अब देखिए पांच से बीस पच्चीस सौ, सात दूना के चौदह। आप लोगों का क्या आंसर आ रहा है बताइए तो। हाँ पंचानवे परसेंट बराबर तेरह हजार तीन सौ, तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट मतलब रकम टोटल रुपए, आंसर आ गया चौदह हजार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे, एकदम सिंपल है। अगला क्वेश्चन आप लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे। ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन है 6600 को दो भागों में इस प्रकार विभाजित करें ताकि पहले भाग पर तीन पर पहले भाग पर तीन वर्षों के लिए प्रतिवर्ष 10 परसेंट की दर पर प्राप्त साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर चार वर्षों के लिए 9 परसेंट की दर से प्राप्त साधारण ब्याज बराबर हो। क्या हो? Simple interest बराबर हो। क्या पूछ रहा है? छाछठ सौ रुपए को दो भागों में इस प्रकार विभाजित करें। देखिएगा इसके लिए दो तरीका है। हाँ ये बोल क्या रहा है समझ लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको समझा देते हैं। देखिए छाछठ सौ रुपए है तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं, ये बोल रहा है simple interest वन बराबर हो simple interest टू के। ये वाला इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट टाइप का। अब आप लोगों को थोड़ा सा समझना है simple interest, तो एक मान सकते हैं एक्स, एक मान सकते हैं छाछठ सौ माइनस एक्स बराबर करके कर सकते हैं, लेकिन जो आसान तरीका है वो हम आप लोगों को बता रहे हैं। छाछठ सौ कितना है, छाछठ सौ को आप क्या करिए दो पार्ट में ऐसे डिवाइड करेंगे, एक मान लीजिए एक्स, दूसरा मान लेंगे वाई। हाँ एक्स और वाई के रेशियो में मान लेंगे, आ जाएगा। देखिएगा जो सिंपल तरीका है, आप क्या मान सकते हैं एक्स और छाछठ सौ माइनस एक्स भी मान के कर सकते हैं, जो बेसिक तरीका बताए। दूसरा क्या मान सकते हैं, दो पार्ट में एक्स और वाई, यानी एक्स जो है वो कितने, ध्यान दीजिएगा, तीन वर्षों के लिए दस परसेंट, दस परसेंट की दर से तीन वर्षों के लिए, बटा क्या होगा सौ। एस आई बराबर क्या होता है P R T upon hundred, S I one. दूसरा क्या है, ध्यान दीजिएगा, वाई रुपए है, इसका देखिएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है नौ परसेंट है और टाइम क्या है चार वर्ष है, बटा क्या होगा सौ, ठीक है। अब देखिए सिंपल जो तरीका, सौ से सौ कैंसिल, देखिएगा दस तिहाई तीस, तीस एक्स बराबर नौ चौको छत्तीस, ध्यान दीजिएगा, नौ चौको आप इसको कटा सकते हैं, इसको भी कटा सकते हैं, सिंपल है। तीन तिरी के नौ और दो दूना के चार और दो पच्चे दस, ठीक है। अब देखिएगा फाइव एक्स बराबर तीन दूना के छह वाई, ठीक है। तो एक्स बाई वाई बराबर क्या होगा, सिक्स बाई फाइव, या इसको आप बोल सकते हैं एक्स इस टू वाई बराबर सिक्स इस टू फाइव, ये बोल सकते हैं। अब देखिए कुछ नहीं करना है, छह पांच रेशियो अगर जोड़े तो छह प्लस पांच जोड़ेंगे तो क्या होगा, ग्यारह, यानी ग्यारह रेशियो बराबर क्या है, छियासठ सौ रुपए है। ग्यारह रेशियो बराबर क्या है, छियासठ सौ रुपए है। तो एक रेशियो बराबर क्या होगा, छह सौ होगा। एक रेशियो बराबर क्या होगा, छह सौ होगा। तो पूछ रहा है क्या हम लोगों से, हम लोगों से पूछ रहा है यहां पे दो भागों में इस प्रकार विभाजित करें कि पहले भाग, ध्यान दीजिएगा, पहले भाग पर समझिएगा तीन तीन वर्षों के लिए दस परसेंट की दर से साधारण ब्याज और दूसरे दूसरे भाग पर चार परसेंट की दर से साधारण ब्याज बराबर हो, ठीक है। ये देखिए अब आप कुछ भी यहां पे निकाल सकते हैं। देखिएगा पहले भाग, यहां पे आप लोग थोड़ा सा समझेंगे, देखिए दो भाग में विभाजित करना था तो आप यहां पे पैसा निकाल सकते हैं, एक्स और वाई। एक रेशियो बराबर क्या आया है, छह सौ, तो छह रेशियो बराबर क्या होगा, छत्तीस सौ। छह रेशियो बराबर क्या होगा, छह रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, छत्तीस सौ, और पांच रेशियो बराबर क्या होगा, तीन हजार। जो दोनों रुपए होंगे वो क्या होंगे, छत्तीस सौ और तीन हजार। सिंपल तरीका है। यहां पे आप x मान लेते या छाछठ सौ माइनस एक्स मानते, जो छाछठ सौ एक्स मानते ना तो नौ चौको छत्तीस, छत्तीस गुने छाछठ सौ करना पड़ता, कैलकुलेशन क्या हो जाता, बड़ा हो जाता, इसलिए आप y मान लिए, ठीक है। इसलिए क्या मान लिए, हम y मान लिए। हाँ, तरीका क्या है, आसान है। simple interest वन बराबर simple interest टू। बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। चलिए करना क्या है, ये वाला तरीका आपको अप्लाई करना है, ये वाला तरीका। एक और क्वेश्चन देख ले, बताए। चलिए एक और लास्ट में क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा इसी से रिलेटेड, ताकि ये पूरा कंप्लीट हो जाए, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए सात हजार पांच सौ रुपए की एक राशि को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग पर बारह परसेंट की वार्षिक दर से साधारण ब्याज, दूसरे भाग पर अठारह परसेंट की वार्षिक दर से साधारण ब्याज बराबर है। प्रत्येक भाग पर एक वर्ष के लिए ब्याज रुपए में क्या है, यानी कि simple interest, ध्यान दीजिएगा, वन बराबर है simple interest टू के, यही तो है। अब देखिएगा यहां पे पचहत्तर सौ रुपए है, क्या है, पचहत्तर सौ। तरीका आप सब स्टूडेंट देखेंगे, पचहत्तर सौ को एक मान लेंगे, एक्स है और वाई, एक्स और वाई में तोड़ लेंगे। जो एक्स है दोस्तों वो कितने परसेंट, बारह परसेंट की दर से, ध्यान दीजिएगा यहां पे क्या कह रहा है, बारह परसेंट की दर से वार्षिक दर, वार्षिक मतलब एक वर्ष के लिए है, बटा सौ।
और ये भी क्या है, अठारह परसेंट की वार्षिक दर है, ये वाई रुपए है, क्या है, वाई रुपए है, और ये कितने परसेंट की दर से है, अठारह परसेंट की दर से एक वर्ष के लिए, बटा सौ। एस आई बराबर क्या होता है, P R T upon hundred, P R T upon hundred. उम्मीद कर रहे हैं समझ रहे होंगे। इसका आंसर आप लोग दे सकते हैं, सौ से सौ कट जाएगा, छह दूना के, ध्यान दीजिएगा, हाँ दो छह के बारह नहीं, छह दूना के बारह, इसे दो से काट दिए, छह दूना के बारह और छह त्री के अठारह, यानी कि टू एक्स बराबर थ्री वाई, तो एक्स बाई वाई बराबर क्या होगा, three by two, three by two, ठीक है। या आप इसको आगे ऐसे भी लिख सकते हैं, एक्स इज टू वाई बराबर थ्री इज टू टू कर सकते हैं। अब देखिए रेशियो अगर हम तीन प्लस दो जोड़े तो क्या होगा, पांच, पांच रेशियो बराबर क्या है, पांच रेशियो बराबर है पचहत्तर सौ। देखिएगा क्या है, पांच रेशियो बराबर पचहत्तर सौ, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा, पंद्रह सौ, एक रेशियो बराबर क्या होगा, पंद्रह सौ। तीन और दो के रेशियो में है तो तीन रेशियो बराबर क्या होगा, पंद्रह तिया, पंद्रह तिया पैंतालीस सौ, तो दो रेशियो बराबर क्या होगा, पंद्रह दुना के तीन हजार। हाँ पूछ क्या रहा है देखिएगा, हाँ प्रत्येक भाग पर एक वर्ष के लिए ब्याज, प्रत्येक भाग पे एक वर्ष के लिए ब्याज, देखिएगा यानी कि पैंतालीस सौ का, ध्यान दीजिएगा, प्रत्येक भाग के लिए ध्यान दीजिएगा एक वर्ष का ब्याज क्या होगा। आप लोगों से ये पैसे नहीं पूछा है, पैसा तो हम निकाल लिए हैं, एक वर्ष का ब्याज, तो यहां पे हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिएगा, हाँ यहां पे सॉल्व कर लेते हैं या यहां पे कर लेते हैं। यहां पे देखिएगा पैंतालीस सौ का आप क्या करिएगा, पैंतालीस सौ का, पैंतालीस सौ का, हाँ जो पहला भाग है वो क्या है, पैंतालीस सौ, बारह परसेंट निकालेंगे। पैंतालीस सौ का बारह परसेंट कितना होगा, देखिएगा दोनों से निकल जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कटेगा, बारह पच्चीस साठ का जीरो और छह हासिल, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस छह चौवन, क्या होगा चौवन। ध्यान दीजिएगा कितना है, हाँ चौवन, पांच सौ चालीस रुपए। क्या आंसर आ रहा है, पांच सौ चालीस रुपए। देखिएगा यहां पूछ रहा है प्रत्येक भाग पर एक वर्ष के लिए ब्याज रुपए में होगा और दोनों बराबर है। आप चाहे तो तीन हजार का, तीन हजार का क्या, तीन हजार जो दूसरा है वो अठारह परसेंट है, तो तीन हजार का अठारह परसेंट निकाल सकते हैं। तीन हजार का अठारह परसेंट, तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, अठारह तिहाई चौवन, पांच सौ चालीस रुपए। किसी से भी आप निकालेंगे तो आंसर आएगा पांच सौ चालीस। देखिए रुपए नहीं पूछ रहा है, देखिएगा रुपए नहीं पूछ रहा है, यहां पे क्वेश्चन में पूछा है प्रत्येक भाग पर एक वर्ष के लिए ब्याज रुपए में क्या है, तो वो है पांच सौ चालीस रुपए। ये आपका आंसर होगा, क्या होगा, पांच सौ चालीस रुपए। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे और इस टाइप की हाँ क्वेश्चन आपके एग्जाम में कभी भी आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे। हाँ इस टाइप के क्वेश्चन कभी भी आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए।
हाँ आज की हाँ उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को समझ में आई होगी और यहाँ पे आप लोगों का जो simple interest है कंप्लीट होता है। आगे हम अगली क्लास में कंपाउंड इंटरेस्ट यानी चक्रवृद्धि ब्याज स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट इन्स्टाग्राम से जरूर जुड़ जाइए, कोई भी डाउट है, क्वेरी है, आप हमें पूछ सकते हैं। इन्स्टाग्राम पे SSC maker सर्च करके फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम से भी जुड़ जाइएगा, टेलीग्राम को पे SSC maker सर्च करके ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो आज की क्लास को यहीं रोकते हैं, अगली क्लास में आगे वाली चैप्टर हम कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।